जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार rankers gurukul यूट्यूब चैनल पे। मैं आदित्य रंजन आप सभी का तहे दिल से यहाँ पे स्वागत करता हूँ। तो कैसे हैं आप लोग बताइए भाई? मस्त हैं, स्वस्थ हैं, तंदुरुस्त हैं? ऑडियो वीडियो क्लियर है, सब बहुत बढ़िया है, क्या बात है। सेशन स्टार्ट होने के पहले ही 4000 लाइक आप लोगों ने कर दिया है। बहुत शानदार मेरे भाई, बहुत शानदार, बहुत शानदार। सभी लोग लाइव हैं, बहुत अच्छा। तो आज आप मेरे पीछे तस्वीर देख रहे होंगे नेताजी सुभाष चंद्र बोस का और उनके द्वारा एक बहुत ही प्यारी लाइन। तो कई सारी इन्होंने लाइन कही हुई है, लेकिन आ, आज मैंने वो लाइन यहाँ पर रखा है जो आप लोगों से कनेक्ट करता है और आप लोगों की तैयारी से जो है यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा कनेक्ट करके आप लोगों को थोड़ा एक एज देगा आपके प्रिपरेशन में, जीवन में सफल बनने के लिए। ठीक है, आज है पराक्रम दिवस और आज जो पराक्रम दिवस है वो हम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के लिए मनाते हैं। ठीक है, आज के दिन में जैसे मैं हमेशा जय हिंद बोलता हूं, तो ये जय हिंद भी जो शब्द है वो भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा ही आया हुआ है। तो ये बहुत ही प्यारी लाइन है और हिंद की जय हो, आपके हिंदुस्तान की जय हो। यहाँ पर ये जो लाइन किसी ने कही थी तो वो सुभाष चंद्र बोस ने कही थी। दो तीन बातें आज हम पहले इनके बारे में बताएंगे, तब उसके बाद में आज के सेशन की शुरुआत करेंगे। ठीक है, तो नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में सबसे पहले तो ये लाइन आप पढ़ लीजिए कि इन्होंने क्या कहा है कि सफलता हमेशा असफलता के स्तंभ पर खड़ी होती है। सफलता हमेशा असफलता के स्तंभ पर खड़ी होती है, इसलिए कभी भी किसी को भी असफलता से घबराना नहीं चाहिए मेरे भाई। ठीक है, अगर आप कभी भी अगर सफल बनना चाहते हैं तो एक बार में मत घबराइए कि हम तो एक ही दिन में स्टार बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। कई सारी आपके जीवन में असफलताएं आ रही होती हैं और उसके बाद में तब जाकर एक दिन आप कहीं ना कहीं प्रयास से, अपने प्रयत्न से सफल बन जाते हैं। इनकी हमने पूरी कहानी पढ़ी हुई है और पूरी कहानी का जो सार है वो हम आपको दो तीन मिनट में समझाते हैं ताकि आपको उनके जीवन से सीखने के लिए काफ़ी कुछ मिल जाए। तो बात है नेताजी सुभाष चंद्र बोस की। नेताजी सुभाष चंद्र बोस एक आप ही लोगों की तरह एक आम आदमी वो भी थे। जिस तरीके से आप एक एस्पिरेंट है उसी तरीके से वो भी एक एस्पिरेंट रहे। उन्होंने भी अपने जीवन में तैयारी की और उस समय आईसीएस नाम की सिविल परीक्षा जो है, जो सिविल सर्विसेज होती है, जैसे आईएएस आईपीएस आपका हो गया, तो उस समय आईसीएस पेपर होता था और आईसीएस की पेपर को उन्होंने दिया और पूरे भारत में, पूरे भारत में मेरे भाई उनका ऑल इंडिया रैंक चार था, चौथी रैंक उन्होंने प्राप्त की थी और उसके बाद में तब वो सिविल सर्वेंट भी बने।
और देश की सेवा की। लेकिन कहते हैं ना कि इंसान की जो सोच होती है वो उसको जीवन में काफ़ी ज़्यादा मदद करने पर प्रेरित करती है। कस, कई बार क्या होता है कि हम जो है कुएं की मेढक बनना जो है वो पसंद करते हैं, हम अपने कंफर्ट जोन में ही रहना पसंद करते हैं, लेकिन ये इंसान जस्ट उसके विपरीत थे। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर मानिए कि आपकी नौकरी एमटीएस में लग गई तो आप एमटीएस में ही रहना पसंद करोगे। कई सारे बच्चे बोलते हो नहीं बढ़िया है, सुखी जीवन है, क्या ज़रूरत है ज़िंदगी में आगे बढ़ने की, क्या ज़रूरत है कुछ और मेहनत करने की, ठीक है जितना चल रहा है उतना चलने दो। लेकिन ये ऐसे व्यक्ति नहीं थे, ठीक है। पूरे भारत में चौथी रैंक प्राप्त करने के बाद भी, सिविल सर्वेंट बनने के बाद भी इनका जो सपना था वो थोड़ा और आगे बढ़ता चला गया। उसके बाद में धीरे धीरे अपने मेहनत के दम पे और गांधी जी की विचारधारा से जुड़ते हुए, स्वामी विवेकानंद को फॉलो करते हुए ये जो है भारत की आज़ादी की तरफ बढ़े। उसके लिए इन्होंने भारत में हर वो कोशिश की, ठीक है, अलग अलग लोगों से जुड़े, कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़े रहे, उसके वो प्रेसिडेंट भी बने। लेकिन जुड़ने के बाद में बाद में कुछ अनबन हो गई जिससे वो कांग्रेस पार्टी से अलग हो गए। और हमेशा इनका विचारधारा एक था कि यार मैं सिर्फ सिविल सर्वेंट रहकर जो है यहाँ पर अंग्रेजों की गुलामी ही एक तरीके से कर सकता हूँ, उनके बनाए नियमों को जो है आम पब्लिक के ऊपर मैं थोप सकता हूँ, लेकिन जो मेरे हिंद के वासी हैं, जो मेरे हिंद के नागरिक हैं, जो मेरे हिंदुस्तान के लोग हैं, उनको मैं कभी भी इन अंग्रेजों से आज़ाद नहीं करा पाऊंगा। तो उनकी सोच धीरे धीरे बढ़ती चली गई और उस लेवल पर उन्होंने प्रयास करना शुरू कर दिया। पहले अपने भारत के सभी नेताओं से उन्होंने मीटिंग की, सबके विचारधारा से जुड़ने की कोशिश की, भारत को आगे बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन इन्हें लगा कि यहाँ पर हमारा काम नहीं बन सकता है। तब उन्होंने जो है एक उनके ऊपर मुकदमा चल रहा था कोलकाता के कोर्ट में, और वहाँ पर उनको हाउस अरेस्ट कर लिया गया था, घर में बंदी बना लिया गया था और ये कहा गया था कि आप देश छोड़ के नहीं जा सकते, आपको घर में ही रहना पड़ेगा। लेकिन एक रात चुपके से वो चकमा दे के पुलिस को जो है वो निकल जाते हैं और वो सीधा जर्मनी पहुंचते हैं हिटलर के पास में। सोचिए, मतलब आज के समय में आप कल्पना करिए कि हम कंफर्ट जोन में रहने की कोशिश करते हैं, हम कभी भी अपने कंफर्ट जोन से बाहर नहीं जाते हैं, हम कभी भी एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं डालते हैं, लेकिन एक इंसान जो ऑल इंडिया रैंक चार भी लाया, सिविल सर्वेंट भी बना, कांग्रेस का प्रेसिडेंट भी बना, भारत में उसको अच्छी प्रसिद्धि मिली, लेकिन उसके बाद में ये इंसान बेचैन है, ये पूरे भारत में हर किसी की आज़ादी चाहता है। और तब वहां से वो निकलते हैं जर्मनी, ठीक है, हिटलर के पास जाते हैं, हिटलर से संभव मदद मांगते हैं कि हमें भारत को आज़ाद कराना है, लेकिन वहां पर साफ जो है वो हिटलर मना कर देता है। तब ये जापान में जाके वहां पर आज़ाद हिंद फौज की जो है वो स्थापना करते हैं और लगभग कुछ ही समय के अंदर में अस्सी हज़ार सैनिक इनके साथ में जुड़ जाते हैं, जिनको आईएनए के नाम से भी जाना जाता है। और वो भारत की एक सबसे पहली जो सेना है वो वहाँ पर निर्माण हुई होती है। उस सेना में जापान के जो कैदी थे वो आ जाते हैं, आपको बर्मा के जो एक तरीके से जो कैदी थे उनको वो शामिल करते हैं और धीरे धीरे ना सिर्फ पुरुषों की बल्कि महिलाओं की भी सेना वो बनाते हैं और वो बाहर से धीरे धीरे अंग्रेजों के साथ में लड़ रही होती है। एक ऐसा विजन कि जब तक यहाँ पर जो है आज़ादी हम लेके नहीं रहेंगे तब तक हम धन नहीं धरेंगे। इनकी जो फेमस लाइन भी थी कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यानी कहने का मतलब अगर तुम्हें भी जीवन में आगे बढ़ना है तो मेरे भाई तुम्हें तो स्ट्रगल करना पड़ेगा, तुम्हें भी जो है कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। इसी विचारधारा के साथ धीरे धीरे लड़ते चले गए और एक आज़ादी में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई।
तो जब पूरी जीवनी इनकी पढ़ी ना हमने, तो मुझे एक बात समझ में आया कि ये इंसान जो है ना, ये इंसान नहीं थे, ये एक, एक तरीके से आप कह सकते हैं बेचैन आत्मा की तरह थे, जिनके मन में हमेशा एक बेचैनी होती थी, हमेशा कुछ करने की होती थी कि कैसे हम आगे बढ़े, कैसे हम और बेस्ट करें। आज अगर हम मेरा कोई भी वर्जन है तो उसका नेक्स्ट वर्जन मेरा और बेहतर कैसे हो, कैसे लोगों के अंदर में हम अलग जलागा पाएँ, मेरे लिए आराम हराम है, ऐसी वाली स्थिति थी। तो आज इनके बातों से मैं आप लोगों से एक ही बात कहूँगा मेरे भाई कि जब ये एक इंसान इस लेवल तक की विचारधारा रख सकता है, उस लेवल तक की मेहनत कर सकता है, तो फिर आप लोग क्यों रुकते हैं? जीवन में सफलता आप लोगों को ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में मिल जाती है, लेकिन निरंतर प्रयास करते रहेंगे ना तो एक दिन जरूर आएगा जिस दिन आपको सफलता मिलेगी। ठीक है, तो कहते हैं ना कि सफलता एक दिन में नहीं मिलती, लेकिन हाँ मेहनत करते चलो तो एक दिन जरूर मिलेगी, ये मेरा दावा है आपसे। तो इनकी जीवन से आज प्रेरणा लीजिए और मेहनत करने को ठानिए, आप जीवन में यकीन मानिए आप भी सफल हो पाएंगे। और कभी भी जीवन के जिस मुकाम पे आप रहे ना, तो हमेशा उस मुकाम को आखिरी छोर मत मानिएगा। वो आपका लास्ट मेरे भाई जर्नी नहीं है, वो आपका लास्ट पड़ाव नहीं है। ये हमेशा मान के चलिएगा ये तो अभी शुरुआत है, अभी तो मुझे और बड़ा काम करना है। इन्हीं विचारधारा के साथ मैं भी फॉलो करते चलता हूँ हमेशा। मुझे लगता है कि आज मैं जो हूँ शायद ये मेरे लिए कुछ भी नहीं है, ये तो मेरा एक फाउंडेशन है, मुझे तो अगला कदम और बड़ा रखना है और बड़ा काम करना है। आज अगर मैं एक एजुकेटर हूँ और यहाँ से मैं 500 बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, कल मुझे 5000 बच्चों को पढ़ाना है, फिर 5 लाख बच्चों को पढ़ाना है, और एक वक्त आएगा कि पूरे भारत को भी पढ़ाना है। हर घर में यहाँ सरकारी नौकरी प्राप्त करवानी है, और जरूरी नहीं सरकारी नौकरी हो, हर घर के बच्चों को कहीं ना कहीं किसी ना किसी दिशा से कामयाब बनाना है। तो मेरी कोशिश ये रहती है, मेरी मेहनत ये रहती है, आप भी इन्हीं विचारधाराओं के साथ जुड़कर अपनी मेहनत को डबल करो और मेरे भाई जीवन में आगे बढ़ो। सिर्फ जहां तक आप हो, आप अपने आप को वहां तक सीमित मत रखो। यकीन मानो आपकी जो ताकतें हैं वो असीमित हैं, उसकी कोई सीमा नहीं है। बस आप अपने आप को जंजीर से, बेड़ियों से रोके हुए हो। अगर आप इस बेड़ियों से अपने आप को मुक्त करते हो, और वो बेड़ी कौन सी है पता है? वो मन की बेड़ियां हैं। वो वो बेड़ी है, वो वो एक तरीके से जंजीर है आपके पाँव में, आपके मन में, आपके हाथ में, जो आपने जंजाल बना रखा है। जिस कंफर्ट जोन में आप जी रहे हो, यही वो आपके लिए बेड़ी का काम करती है। अगर इन बेड़ियों को तोड़ के इन विचारधारा से थोड़े आज़ाद होकर अच्छी विचारधारा फॉलो करते हैं, अच्छी किताबें पढ़ते हैं, अच्छी संगत में रहते हैं, अच्छी सोच लगाते हैं ना, तो यकीन मानो जीवन में एक पल आएगा कि आपसे बड़ा इंसान कोई नहीं होगा। तो मेहनत करिए और जीवन में आगे बढ़िए। इन्हीं शब्दों के साथ आज के सेशन को वापस से जय हिंद कहते हुए मैं शुरू करता हूं। आज स्वागत है आप सभी का आठवें दिन में 21 दिन 21 मैराथन के, जहां पर हम करने वाले हैं एचसीएफ और LCM संपूर्ण हमारा, ठीक है, महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक। तो क्या आप सभी हमेशा की तरह एक बात पूछूंगा कि हाउस द जोश, क्या आप सभी एक्साइटेड हैं? जल्दी से बताइए, फटाफट बताइए।
चलिए भाई मेरे, जल्दी से आ जाओ भाई, जल्दी से। तो प्रण ले रहे हो, एकदम मेहनत करोगे ना, आगे बढ़ोगे ना। चलो बहुत बढ़िया, फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और आज के सेशन की जबरदस्त शुरुआत करते हैं मेरे भाई, ठीक है। 21 दिन 21 मैराथन के आठवें दिन में, और आज HCF LCM के धज्जियां उड़ा के अपन रखेंगे एक ही क्लास के अंदर में, संपूर्ण कंसेप्ट को सीखेंगे और सभी सवालों को लगाएंगे बेहतरीन तरीके से, ठीक है भाई। चलो फुल है सर, फुल है, फुल है, फुल है। तो देखो भाई, अंग्रेजी में दो शब्द हैं यहाँ पे, एक तो तुम बोलोगे यहाँ पर HCF और दूसरा यहाँ पर क्या बोलोगे भाई, तो दूसरा बोलोगे यहाँ पर LCM। और HCF और LCM यहाँ पर क्या होता है, इंग्लिश में तो HCF और LCM होता है, लेकिन हिंदी में क्या बोलेंगे, तो हिंदी में मेरे भाई यहाँ बोलेंगे महत्तम समावर्तक। तो महत्तम को ऐसे लिख देते, समावर्तक आपका ये हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो LCM को हम बोलेंगे सर लघुत्तम समावर्तक। क्या हो जाएगा, तो लघुत्तम समावर्तक। अब बात यहाँ पर आती है यार, ये HCF LCM होता क्या है, कैसे हम निकालते हैं, कैसे उनके ऊपर के सवाल बनाते हैं। तो देखो सवालों के लिए तो मैंने पूरी पीपीटी यहाँ पर आप सभी के लिए देखो खतरनाक लेवल पे तैयार कर रखी है। काफ़ी सारे क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल से लेकर UP Police constable तक सभी सवालों को सिर्फ आपको पढ़ना है अच्छे तरीके से और मेरे बताए गए कंसेप्ट को ध्यान रखना है। हम लोग तेजी में बिल्कुल नहीं भागेंगे, मैं अपने आप को पढ़ाने नहीं आया हूं, आपको पढ़ाने आया हूं। तो एकदम जो है मेरे भाई यहाँ पर तरीके से सभी बातों को हम यहाँ पर फॉलो करने वाले हैं। बाकी जो बच्चे हमारे साथ नए जुड़े हुए हैं तो उनको हम एक छोटी सी बात बता दें भाई, हम लोग सात क्लास कर चुके हैं और ये हमारा वो सातों क्लास का लिस्ट है। आज हमारा डे नंबर आठ है जिसमें हम ये HCF LCM करने वाले हैं। जैसे जैसे जो जो टॉपिक होता होता जाएगा ना भाई, वैसे वैसे मैं यहाँ पर मेंशन करते चला जाऊंगा। तो चलिए एकदम शुरुआत करते हैं आज के प्यारे से सेशन की, HCF की और LCM की। आइए छोटी सी बात हम आपको समझाते हैं, वो समझिएगा। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास दो संख्या है, एक मेरे पास यहाँ पर बारह है और दूसरा मेरे भाई यहाँ पर क्या है तो अठारह है, ठीक है। एक हमारे पास क्या है तो बारह है और दूसरा हमारे पास क्या है तो अठारह है। या पहले यहाँ पर देख लीजिए, पहले हम यहाँ पर हेडिंग डालें <clears throat> तो पहले एक काम करिए, हेडिंग डालिए LCM के बारे में। पहले हेडिंग किसके बारे में डालते हैं तो LCM के बारे में, यानी लघुत्तम समावर्तक के बारे में, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्या हो जाएगा तो बारह हो गया हमारे पास में और अगला हमारे पास में क्या हो गया तो अठारह हो गया। अब बारह है तो बारह के अपने मल्टीपल कौन कौन से होंगे तो बारह एकम बारह, बारह दूना चौबीस, बारह दिए के छत्तीस, बारह चौके अड़तालीस, ठीक है, बारह पच्चीस साठ, बारह छक बहत्तर, ऐसे कर करके बारह के तो काफ़ी सारे गुणनखंड होंगे, मल्टीपल होंगे, ठीक है। अठारह की बात करें तो अठारह एकम अठारह, अठारह दूना छत्तीस, अठारह तिरके चौवन, अठारह चौके बहत्तर, ऐसे करके मेरे भाई इसके काफ़ी सारे गुणनखंड होंगे, ठीक है। तो आप जब यहाँ LCM शब्द लिखते हो ना तो LCM का थोड़ा फुल फॉर्म हम आपको समझाते हैं।
यहाँ पर क्या होता है मेरे भाई, तो बोलते हैं इसको लीस्ट बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर सी का मतलब क्या होता है, तो कॉमन हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या हो जाता है, तो मल्टीपल हो जाता है, गुणनखंड हो गया एक तरीके से। तो कोई भी संख्या का मल्टीपल क्या होता है, उसका पहाड़ा, ठीक है। जैसे ये सारे क्या हैं, तो किसके मल्टीपल हैं, तो 12 के। ये सारे किसके मल्टीपल है, तो 18 के। अब ये दोनों संख्याओं के जो मल्टीपल हैं, आप इनमें देखो क्या कुछ कॉमन है, तो बोलोगे हाँ गुरुजी कॉमन है। 12 के मल्टीपल में भी 36 आता है, 18 के मल्टीपल में भी 36 है, तो सर एक हमारा क्या मिल गया, तो 36 मिल गया। 12 के मल्टीपल में भी 72 आता है, 18 के मल्टीपल में भी 72 आता है, यानी ये 72 हो गया। यानी जब भी आप दो संख्याओं को लिखते हैं तो इनमें कई सारे कॉमन मल्टीपल आते हैं। एक होता है ये 12 का मल्टीपल, एक होता है ये 18 का मल्टीपल, और एक होता है कॉमन मल्टीपल जो दोनों में कॉमन हो। तो यहाँ पर ये भी दोनों में कॉमन है और ये भी दोनों में कॉमन है, तो ऐसे तो अनंतों संख्याएं आएंगी जो कॉमन होगा। अब उन अनंतों संख्याओं में जो यहाँ पर आखिरी स्थान पर होगा उसका हम पता लगा ही नहीं सकते। अब यार ये सीरीज कहाँ जाएगी पता है आपको? बताइए मिश्रा जी, पता है? नहीं पता ना, मतलब ससुराल जाएगा कि मायके जाएगा, नहीं पता ना यहाँ पे। तो वही बात है कि ये सीरीज का अंत हमें नहीं पता, लेकिन ये शुरू सीरीज में जो पहली संख्या जो दोनों में कॉमन आई थी वो हमें पता है। और वो पहली कौन सी कॉमन आई थी, तो बोलेंगे सर 36 आई थी, ठीक है। तो ये 36 कैसी संख्या है, तो बोलोगे सर ये कौन सी संख्या है, तो लीस्ट संख्या है। कौन सी संख्या है, तो लीस्ट संख्या है, सबसे छोटी। इसीलिए हम यहाँ पर LCM का मतलब क्या होता है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। यानी कहने का मतलब कि जैसे मान लीजिए अगर आप दो संख्याओं को लिखते हैं, ठीक है, अगर आप मान लीजिए कि दो संख्याओं का लिखते हैं तो यहां पर ये भी कॉमन मल्टीपल है, ये भी कॉमन मल्टीपल है, ये भी कॉमन मल्टीपल है, लेकिन जो उसमें सबसे छोटी वाली होती है ना, तो उसी को हम लीस्ट, फिर हम यहाँ पर कहते हैं कॉमन, और फिर हम यहाँ पर क्या कहते हैं मल्टीपल। यानी अगर हमें दो संख्याओं का मेरे भाई LCM पता करना है तो वो सबसे छोटी संख्या पता करनी होगी, वो सबसे छोटी संख्या पता करनी होगी जो दोनों से क्या हो जाएगी, कट जाएगी। अभी LCM क्या है हम आपको वो समझा रहे हैं, निकालना कैसे हम आपको वो नहीं बता रहे हैं, निकालना कैसे है वो हम समझाएंगे, उसके लिए आप निश्चिंत हो जाइए। अभी आप पहले उसकी परिभाषा को जो है यहाँ पे वो समझिए कि खुद के कई सारे मल्टीपल होते हैं, कॉमन भी कई सारे होते हैं, लेकिन जब से छोटू वाला जो दोनों में कॉमन होगा ना उसको क्या बोलेंगे, तो उसको हम लीस्ट कॉमन मल्टीपल कहते हैं। ये LCM यानी लघुत्तम समावर्तक की परिभाषा होती है, ठीक है। अब बात करते हैं मेरे भाई यहाँ पर LCM से आगे हटकर हम थोड़ा बढ़ते हैं एचसीएफ के बारे में। अब एचसीएफ यहाँ पर क्या हो जाता है, तो एचसीएफ जो शब्द बना है ना वो बना है एफ से, यानी इसका अगर आप फुल फॉर्म जानोगे तो क्या हो जाएगा, तो बोलोगे सर हाईएस्ट कॉमन और क्या हो जाएगा फैक्टर यहाँ पे, ठीक है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब फैक्टर का मतलब यहाँ पर क्या होता है, तो फैक्टर का मतलब यहाँ पर वो होता है कोई भी संख्या जिन जिन संख्याओं से कट जाए उसे फैक्टर बोलते हैं।
तो अगर हम बात करते हैं तो जैसे मानो यहाँ पर छः है मेरे भाई, तो छः हमारा किस किस से कट जाएगा, तो बोलोगे या छः ऐसे समझ लो <clears throat> कि सर यहाँ पर आठ हो गया और हमारा एक तरीके से बीस हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो आठ किन किन संख्याओं से कट जाएगा, आठ एक से भी कटेगा, आठ दो से भी कटेगा, आठ हमारा चार से भी कटेगा, आठ आठ से भी कटेगा। बीस की बात करें तो एक हो गया, दो हो गया, चार हो गया, पाँच हो गया, दस हो गया और बीस हो गया। अब वही बात है मेरे भाई, एक संख्या हमारी यहाँ पर ये है। अब यहाँ देखोगे तो फैक्टर का मतलब क्या होता है, तो फैक्टर का मतलब हो गया जिससे वो कटे। मल्टीपल का मतलब यहाँ पर हो गया कि मल्टीपल का मतलब कि इसको गुणा करने के बाद सारे जो प्राप्त होते हैं वो मल्टीपल कहलाते हैं, और जिन संख्याओं से ये कट जाता है उसे हम क्या कहते हैं, फैक्टर कहते हैं। कभी भी कोई भी संख्या का जो मल्टीपल है या तो उस संख्या के बराबर होता है या उस संख्या से क्या होता है, ज़्यादा होता है। और अगर हम फैक्टर की बात करते हैं तो कोई भी संख्या का फैक्टर या तो संख्या के बराबर होता है या फिर मेरे भाई क्या होता है, तो संख्या से कम होता है। यानी अगर हम मल्टीपल की बात करें तो मल्टीपल या तो मेरे भाई बराबर होगा उस संख्या के या फिर हमेशा उससे क्या होगा, ज़्यादा। और अगर हम फैक्टर की बात करें तो बराबर हो गया उस संख्या के या फिर उस संख्या से क्या होगा, तो कम होगा। ये फर्क होता है फैक्टर और मल्टीपल में। अब यहाँ पर आप देखोगे तो क्या क्या कॉमन है, तो बोलोगे गुरुजी सबसे पहले तो एक भी कॉमन है, और क्या कॉमन है तो दो भी कॉमन है, और क्या कॉमन है तो चार भी कॉमन है, और आगे कुछ कॉमन है तो नहीं। यानी इसमें कई सारी संख्याएं हमारी कॉमन है, ठीक है। तो हमें क्या लेना है, पहले फैक्टर। तो देखो मैंने इसका भी फैक्टर लिया है और इसका भी फैक्टर लिया है। फिर उसके बाद क्या लेना है, कॉमन फैक्टर। तो ये भी एक कॉमन है, ये भी कॉमन है, ये भी कॉमन है, लेकिन उसमें कौन सा वाला, तो हाईएस्ट वाला। यानी वो संख्या जो दोनों के अंदर में कॉमन मिले और साथ के साथ क्या हो तो सबसे बड़ी हो। यानी इन दोनों संख्याओं का जो एचसीएफ है वो क्या होगा, तो चार होगा। यानी कभी भी दोनों संख्याओं के बीच में वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम एचसीएफ कहते हैं, ठीक है। तो LCM एक ऐसी संख्या होती है जो संख्याओं से कट जाती है। वो बेचारी ऐसी होती है नादान सी, कमजोर सी, की संख्या आएगी उसको काट के चली जाएगी। एचसीएफ ऐसा होता है जो बोलता है शांत रहो नहीं तो आएंगे तो सबको उड़ा के फेंक देंगे। यानी एचसीएफ संख्याओं को काटता है, लेकिन LCM जो होती है वो संख्याओं से कट जाती है। इस बात का ध्यान रखना है आपको, यहाँ पे फर्क होता है। एचसीएफ कभी भी छोटी वैल्यू होती है, LCM कभी भी बड़ा वैल्यू होता है। अपने शब्दों के ये विपरीत होते हैं। कहने को हाईएस्ट है लेकिन वैल्यू में ये कम आता है, और ये कहने में मेरे भाई यहाँ पर लीस्ट है लेकिन वैल्यू इसकी क्या होती है, तो काफ़ी बड़ी होती है, ठीक है। समझिए इस बात को लेकर। अब बात करते हैं यहाँ पर HCF LCM की परिभाषा के बियॉन्ड की हम इन्हें कैलकुलेट कैसे करेंगे अगर आप एक ही कॉमन मेथड से चाहते हो। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर मेथड नंबर वन बता रहा हूँ कैलकुलेट करने का, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड आप इन्हें कह सकते हो। तो मेथड नंबर वन यहाँ पर क्या हो गया, जैसे मान लीजिए कि मुझे 12 का <clears throat> और मुझे 18 का पता करना है, तो मैं क्या करूंगा, तो पहले यहाँ पर 12 जो है यहाँ पर उसका प्राइम फैक्टराइजेशन हम लोग बना लेंगे। कैसे बनाएंगे, बचपन में जो हम करते थे वैसे।
बारह को पहले डिवाइड किया दो से कितनी बार में, छह बार में, दो से कितनी बार में, तीन बार में, और तीन से कितनी बार में, एक बार में। तो बारह को हम कैसे लिखेंगे, दो का स्क्वायर इंटू कितना हो जाएगा, तीन। तो बारह को लिखने का तरीका क्या होगा, दो का स्क्वायर इंटू तीन का पावर एक हो जाएगा मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर अठारह की बात करते हैं, तो अठारह को हम कैसे लिखेंगे, तो बोलोगे सर दो को नौ से काटिए और उसके बाद में यहाँ पर जो है तीन को तीन से काटिए, ठीक है, और यहाँ पर क्या काटेंगे तो एक बार में, यानी ये हमारा हो जाएगा मेरे भाई दो इंटू कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर, ठीक है। तो पहला तरीका जो होता है दोस्तों यहाँ पर वो ये होता है, ठीक है, कि ये दोनों संख्याओं का हमने क्या किया तो फैक्टराइजेशन हमने लिख दिया। अब इन दोनों संख्याओं के फैक्टराइजेशन को लिखने के बाद में हम यहाँ पर इनका HCF LCM कैसे लिख पाएंगे, तो सबसे पहले आप बोलेंगे सर देखिए LCM का मतलब यहाँ पर क्या होगा, तो LCM का मतलब अगर जो चीज़ सबसे ज़्यादा होना, ज़्यादा ज़्यादा पावर में हम दोनों से बटोर पाए वो होता है। जैसे आप दो की तलाश में निकलिए और ये देखिए दो ज़्यादा किसके पास में है, बताइए मिश्रा जी दो ज़्यादा किसके पास में है, यहाँ पर दो के दो पावर है और यहाँ पर दो के एक पावर है, तो दो का मैक्सिमम पावर किसके पास में है, तो बोलेंगे सर दो का मैक्सिमम पावर यहाँ पर ऊपर में है, तो दो का हमने मैक्सिमम पावर ले लिया। वैसे ही यहाँ पर आप तीन देखिए, तीन यहाँ पर मैक्सिमम किसके पास में है, तो बोलेंगे सर मैक्सिमम यहाँ पर है, यानी हमने तीन का स्क्वायर ले लिया। तो LCM का मतलब होता है सभी के बड़े बड़े पावर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा जिसके पास मिल जाए वो उठा के लेके चले आओ, ठीक है। तो दो का स्क्वायर मेरे भाई कितना हो जाएगा चार, तीन का स्क्वायर कितना हो जाएगा नौ, और चार इंटू नौ कितना हो जाएगा छत्तीस। ये हमारा क्या कहलाता है, तो ये हमारा LCM कहलाता है, लघुत्तम समावर्तक कहलाता है, कि यहाँ पर बड़ी से बड़ी पावर को भी खींच के लेके चले आओ, वहीं तुम्हारा यहाँ पर LCM हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे एचसीएफ के बारे में, तो एचसीएफ का कहना ये होता है कि बड़ी से बड़ी पावर हमको नहीं चाहिए, हमको मेरे भाई छोटी से छोटी पावर, या ऐसे कह लीजिए जितना कॉमन मिल जाए दोनों के अंदर में, जो दोनों के अंदर में समान हो, जो इसके पास भी हो और इसके पास भी हो, जो दोनों के पास में मौजूद हो ना, मुझे यहाँ पर वो चाहिए। तो यहाँ पर देखो दोनों के पास में क्या कॉमन है, तो बोलोगे सर इसके पास भी दो के एक पावर है और इसके पास भी दो के एक पावर है, तो कितना हो जाएगा दो के एक पावर। और उसके बाद में तीन के पास जो कॉमन हो, यहाँ पर भी तीन का एक पावर, यहाँ पर भी तीन का एक पावर, तो तीन का एक पावर, यानी दो इंटू तीन कितना हो जाएगा तो छः हो जाएगा। तो ये हमारा क्या कहलाएगा, तो ये हमारा मेरे भाई एचसीएफ कहलाएगा, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कहलाएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो LCM का मतलब बड़ी से बड़ी पावर को लेना और एचसीएफ का मतलब यहाँ पर क्या होता है, ये मत कहना कि सर छोटी से छोटी पावर, नहीं, कॉमन पावर को लेना, जो दोनों के पास में क्या निकल के चली आए तो कॉमन निकल के चली आए। चलिए आइए इसी मेथड नंबर वन पर एक एग्जाम्पल भी हम आपको देते हैं और वो एग्जाम्पल हम आपको समझाते हैं क्या कहा गया। तो मेरे भाई एक सवाल है यहाँ पर, मेरा आपसे सिंपल सा क्वेश्चन है कि कितने, चलिए बताइए जल्दी से। यहाँ पर क्वेश्चन में हम आपसे ये कह रहे हैं कि 24 का और यहाँ पर 40 का आप मुझे यहाँ पर बता दीजिए LCM कितना होगा और मुझे बता दीजिए यहाँ पर जो है एचसीएफ कितना होगा। महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक बता दीजिए जल्दी से कितना होगा। फटाफट मुझे यहाँ पर बता दो मेरे भाई कितना उत्तर होगा जल्दी से यहाँ पे। 24 का और 40 का जल्दी से कमेंट बॉक्स शुरू कर दीजिए यहाँ पे। सर आज कितनी देर क्लास चलेगी? लगभग मेरे भाई जो है अगर अभी 9 बज रहे हैं 11 बजे तक आप लोगों की क्लास तो चलेगी ही चलेगी, ये फिक्स है, ठीक है। <clears throat> हाँ, बस वीडियो को आप लोग लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, लाइक करते रहो, शेयर करते रहो, ठीक है। तो हम यहाँ बोलेंगे सर देखिए हम लोग यहाँ पर सीधा लिखेंगे 24 का और 40 का यहाँ पर क्या, तो प्राइम फैक्टर, ठीक है। और वो हम लोग थोड़ा फटाफट लिखेंगे, थोड़ा हम लोग जल्दी में लिखेंगे, लेट नहीं करेंगे। तो 24 का मतलब यहाँ पर होता है आठ इंटू तीन, आठ का मतलब यहाँ दो का क्यूब और तीन का मतलब पावर एक। चालीस का मतलब होता है यहाँ पर आठ इंटू पाँच, यानी दो का पावर तीन इंटू पाँच का पावर एक। अगर हमें मान लीजिए यहाँ पर LCM लेना है तो LCM का मतलब यहाँ पर क्या होता है, तो LCM का मतलब यहाँ पर मेरे भाई ये होता है, ठीक है, कि जो आप इन दोनों में से क्या कर पाओ, तो दो आप दोनों में से मेरे भाई मैक्सिमम कॉमन ले पाओ। तो दो के ज़्यादा पावर इसके पास है कि इसके पास है, तो बोलोगे दोनों के पास में ही मैक्सिमम है, तो ये ले लो। उसके बाद देखो तीन का पावर मैक्सिमम, इसके पास तीन के जीरो पावर है, इसके पास तीन का एक पावर है, तो तीन का एक पावर लो। उसके बाद पाँच के मैक्सिमम पावर, पाँच के मैक्सिमम पावर किसके पास है, तो नीचे वाले के पास, तो आप यहाँ से ले लो, ठीक है। तो ओवरऑल आपका कितना हो जाएगा, तो बोलोगे गुरुजी आठ इंटू तीन इंटू पाँच यहाँ पर हो जाएगा, यानी पंद्रह अठे कितना हो जाएगा, तो एक सौ बीस हो जाएगा। ये क्या कहलाएगा, तो ये इनका LCM कहलाएगा, लघुत्तम समावर्तक कहलाएगा भाई, ठीक है। और अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर एचसीएफ के बारे में, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर के बारे में, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर हमारा क्या होगा, तो वो जो दोनों में कॉमन ले सकते हो, यहाँ पे फर्क नहीं पड़ता कि ज़्यादा है कि कम है, लेकिन दोनों के पास हो। जैसे अगर हम दो के पावर के लिए निकले तो दो के तीन पावर इससे भी लिए जा सकते हैं, दो के तीन पावर इससे भी लिए जा सकते हैं, तो वो हमने ले लिया। तीन के खोज में निकले, तीन इसके पास तो है लेकिन इसके पास नहीं है, यानी ये असमर्थ है तो तीन नहीं ले पाएंगे। पांच इसके पास तो है लेकिन पांच इसके पास नहीं है तो पांच नहीं ले पाएंगे, यानी दो का क्यूब कितना हो जाएगा, तो आठ। यही हमारा क्या कहलाएगा, तो यही हमारा LCM कहलाएगा मेरे भाई, यही हमारा एचसीएफ कहलाएगा। तो यहाँ पर महत्तम लघुत्तम समावर्तक 120 होगा और महत्तम समावर्तक हमारा कितना होगा, तो आठ होगा। इसके और भी कई सारे मेथड हैं, method number two, method number three, method number मतलब एक लॉन्ग डिवीजन मेथड भी है, एक साथ फैक्टराइज करने का भी है, लेकिन अभी वो सारी मेथड्स की चर्चा हम नहीं करेंगे। आराम से हम इस बिहाफ पे आगे बढ़ेंगे और छोटी-छोटी बातों को समझेंगे। एक मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है, देखते हैं यहाँ पर इसका उत्तर कितने लोग दे पाते हैं। एक ए नाम की संख्या है, अब ये ए नाम की संख्या में यहाँ पर देखिएगा, दो के मैंने दो पावर रखे हैं, तीन के मैंने यहाँ पर मेरे भाई एक पावर रखा है, ठीक है, पाँच के मैंने यहाँ पर दो पावर रखे हैं और उसके बाद सात के मैंने एक पावर रखे हैं।
और बी नाम की संख्या है जिसके अंदर मैंने यहाँ पर तीन के तीन पावर रखे हैं, पाँच के दो पावर रखे हैं, सात के मेरे भाई यहाँ पर सात मैंने रखा ही नहीं है और ग्यारह का मेरे भाई एक पावर रखा है। मुझे यहाँ पर सबसे पहले इस सवाल में थोड़ा सा मैंने अब लेवल बढ़ा दिया। मुझे यहाँ पर इस सवाल का पहले LCM बता दो कितना होगा और मुझे इस सवाल में यहाँ पर एचसीएफ बता दो एचसीएफ कितना होगा। फटाफट मुझे दोनों चीज़ों का जो है वो उत्तर चाहिए आप लोगों से, जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कि कैसे करेंगे। बड़ा डेटा होगा तो कैसे काटोगे, कैसे तोड़ोगे, सब कुछ हम बताएंगे, परेशान मत हो, वो सारा का सारा जो है हम आपको सिखाएंगे। आप अभी आराम से सीखते चलो। पहले क्लास की मैंने शुरुआत की है, क्लास मैंने ख़त्म नहीं किया है। मेरे पढ़ाने का लहजा ऐसा है कि हम आपको जड़ से उठा के जो है आकाश तक छोड़ेंगे। ठीक है, कहते हैं ना वो जीरो टू हीरो वाली बात, तो वही बात हो जाएगी मेरे भाई। शून्य से शिखर तक आपको पूरा पहुंचाएंगे, ये आपको दिख जाएगा, खुश रहो। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर देखिए, जल्दी से बताइए मुझे यहाँ पर क्या उत्तर हो जाएगा। तो LCM का मतलब सर बड़ा से बड़ा पावर हर जगह पर यहाँ कॉमन लेना। तो यहाँ पर बड़ा पावर क्या है, दो का क्या कोई बड़ा पावर है इसके पास में? नहीं, तो जो इसके पास में है वही उठा लोगे। ठीक है, तीन का मेरे भाई देखो बड़ा पावर किसके पास में है, तो नीचे वाले के पास में है, तो वो उठा लोगे। पाँच का मेरे भाई बड़ा पावर किसके पास में है, दोनों के पास में है, तो उठा लोगे। ठीक है, सात का मेरे भाई बड़ा पावर किसके पास में है, तो ऊपर वाले के पास में, वहां से उठा लोगे। और ग्यारह कहाँ से उठाओगे, तो ग्यारह हमारा नीचे से उठा लोगे। ठीक है, अब एक काम करो, जरा सबको मल्टीप्लाई करो। तो यहाँ बोलोगे सर ये चार है, ये हमारा सत्ताईस है, ये हमारा पच्चीस है और ये हमारा सात है और ये हमारा ग्यारह है। थोड़ा सा हम आपके लिए चीज़ें आसान बना देते हैं, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं। चार को पच्चीस से गुना करेंगे तो हमारा सौ आ जाएगा। ठीक है, सत्ताईस को सात से गुना करेंगे तो सात सत्ते उनचास और सात दूनी चौदह और चार अठारह, वन एटी नाइन हो जाएगा। ठीक है, मुश्किल बिल्कुल भी नहीं होगा मेरे भाई। तो चार इंटू पच्चीस हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर सौ हो जाएगा। सात सत्ते उनचास, सात दूनी चौदह, चार अठारह, वन एटी नाइन हो जाएगा। और इंटू हमारा कितना हो जाएगा, ग्यारह। अब एक लाइन में आपका आंसर आ जाएगा। कोई भी संख्या को ग्यारह से गुना करने का ट्रिक, तो पहले ये संख्या खुद लिखो, इसमें इसके पड़ोसी को जोड़ो, नौ आठ सत्रह में सात, एक पास में, आठ एक नौ और एक दस का जीरो एक पास में, और ये दो हो जाएगा। और लास्ट में सौ से मल्टीप्लाई किया है तो ये तुम्हारा आंसर है two zero seven nine double zero, two zero seven nine double zero. ये हमारा क्या होगा, तो ये हमारा लघुत्तम समावर्तक होगा। ये हमारा क्या होगा, तो बोलेंगे गुरुजी लघुत्तम समावर्तक होगा। ठीक है, अब उसके बाद में यहाँ पर बात आता है मेरे भाई एचसीएफ के बारे में, किसका एचसीएफ क्या हो सकता है, महत्तम समावर्तक क्या हो सकता है। तो एचसीएफ का मतलब यहाँ पर वो बड़ा से बड़ा पावर जो आप, वो मैक्सिमम पावर जो दोनों से आप कॉमन ले पाए। तो यहाँ पर दो के पावर आप कॉमन लेने की स्थिति में है, बोलेंगे नहीं सर नहीं ले सकते हैं ना, यहाँ पर दो है लेकिन यहाँ पर दो नहीं है। आप तीन के पावर को देखिए, तीन के कितने पावर आप कॉमन ले सकते हैं, कितने ले सकते हैं मिश्रा जी, तीन के एक पावर आप कॉमन ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद पांच के कितने पावर कॉमन ले सकते हैं, तो पांच के दोनों पावर हम कॉमन में ले सकते हैं।
और उसके बाद में यहाँ पर सात के पावर कॉमन ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे। ग्यारह का पावर कॉमन ले पाएंगे? नहीं ले पाएंगे। तो जिनको हम कॉमन नहीं ले पाएंगे उनको हम क्यों ले, तो रहने देते हैं। तो यानी ये हो जाएगा तीन इंटू पच्चीस और तीन इंटू पच्चीस कितना होगा, तो बोलेंगे सर पचहत्तर जो होगा वो सही उत्तर होगा। यानी कभी भी अगर आपको LCM निकालना है, लघुत्तम समावर्तक निकालना है, तो संख्याओं के यहाँ पर अधिकतम पावर को लिया करिए। और कभी भी अगर आपको एचसीएफ निकालना है तो उस पावर को लीजिए जो दोनों में क्या हो, कॉमन हो। जितना ज़्यादा भी आप कॉमन निकाल सकते हैं आप उतना कॉमन निकालिए, तो आप क्या सीख जाएंगे, एचसीएफ निकालना। <clears throat> ठीक है, तो आइए ज़रा यहाँ पर थोड़े से कुछ सवालों को हम करते हैं और हम धीरे धीरे उनके ट्रिक को, कंसेप्ट को और सारी बातों को जानना हम शुरू करेंगे। तो यहाँ पर छोटू मोटू क्वेश्चन एक आपका यूपी कांस्टेबल का 2018 में जो कि पूछा गया था और कहा गया था कि बावन अठहत्तर एक सौ छप्पन का लघुत्तम समावर्तक जो होगा वो क्या होगा। मैंने यहाँ पर कहा कि देखो बावन निकालना है, अठहत्तर निकालना है और छप्पन निकालना है, एक सौ छप्पन, इनका मुझे LCM चाहिए। अब बच्चे ने क्या कहा, गुरुजी ने तो सिखाया है सबका फैक्टर लिखो, तो हम यहाँ बावन का फैक्टर लिखेंगे पहले, उसके बाद में अठहत्तर का फैक्टर लिखेंगे पहले और उसके बाद में एक सौ छप्पन का फैक्टर लिखेंगे, फिर कॉमन देखेंगे, फिर आंसर देंगे। देखो भाई, ऐसा हम लोग बचपन में करते थे जब हमें स्टेप मार्किंग होता था, जब हमें दसवीं बारहवीं की परीक्षाओं में नंबर प्राप्त करने होते थे, लेकिन अब हम ऐसा नहीं करेंगे। हम कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर मेरे पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और मुझे उनमें से एक सही टिक करना है। एग्जामिनर को इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मेरा प्रोसेस क्या था, मेरा स्टेप क्या थे, मेरे तरीके क्या थे, इससे उसको कोई मतलब नहीं है। वो दूर दूर तक वास्ता ही नहीं रखता इस बात से। तो जब वो दूर दूर तक वास्ता नहीं रखता है तो हम यहाँ पर क्यों अपने आप को लेंदी लेके जाएं, ठीक है। तो यानी मुझे जब पढ़ाना था, मुझे जब आपको सिखाना था, तो हमने बता दिया यहाँ पर कैसे LCM निकलता कैसे है। अब जब क्वेश्चन सॉल्व कराना है तो हम उस तरीके से नहीं कराएंगे, थोड़ा थोड़ा जहाँ जहाँ पर स्मार्ट अप्रोच की आवश्यकता होगी वहाँ वहाँ पर हम आपको बताएंगे। तो जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर तीन संख्या लिखी है, मैंने यहाँ लिखा है सात, फिर यहाँ पर मान लीजिए कि मैंने लिख दिया अट्ठाईस यहाँ पे, और अगली संख्या मैंने मान लीजिए यहाँ पर लिख दी सपोज करिए छप्पन, और मैंने कहा कि इन संख्याओं का LCM बताइए कि LCM कितना होगा। देखो अगर तीन संख्या लिखी है, चार संख्या लिखी है, पांच संख्या लिखी है, LCM कौन सी संख्या होती है? वो इकलौती ऐसी संख्या जो सबसे कट जाए। तो जब तीन चार संख्या आपके पास में लिखी गई हो ना, तो उसमें सबसे बड़ी वाली संख्या को प्यार भरी नजरों से देखना, ठीक है। सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? छप्पन है, और उसको देखना कि क्या ये सबसे बड़ी संख्या को बाकी लोग काट पा रहे हैं। तो सात हमारा छप्पन को काट पा रहा है, जी हाँ गुरुजी काट पा रहा है। अट्ठाईस हमारा छप्पन को काट रहा है, जी हाँ काट पा रहा है। तो जब ये वाला भी इसको काट दिया, ये वाला भी इसको काट दिया और ये खुद को भी काट रहा है, इसका मतलब हमारा LCM कितना हो जाएगा? तो छप्पन हो जाएगा। यानी जब हम तीन संख्याओं को लिखते हैं और तीनों में मेरे भाई जो बड़ी वाली संख्या है वो यदि सबसे कट जाती है तो बड़ी वाली संख्या ही क्या कहलाती है? LCM कहलाती है। अभी हम आपको धीरे धीरे शॉर्ट अप्रोच जो है, स्मार्ट अप्रोच जो है वो बताते चलेंगे। तो यानी इस क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, पहला मेथड हो जाता है बेसिक से, दूसरा मेथड, मैंने यहाँ पर तीन संख्याओं को देखा, मैंने देखा सर ये बावन है और बावन का ही तीन गुना पचास का तीन गुना डेढ़ सौ और दो का तीन गुना छः, यानी ये इसको कितनी बार में काट पा रही है, तीन बार में काट पा रही है। उसके बाद यहाँ पर ये दूसरी वाली संख्या देखा 78 आपका, मेरे भाई यहाँ पर 70 का दो गुना 140, 60 का दो गुना 16 यानी 156, ये इसको दो बार में काट पा रही है। तो पहली वाली ने इसे कितनी बार में काटा, तीन बार में, और इसने इसे कितनी बार में काटा, दो बार में, यानी ये भी इसको काट गई और ये भी इसको काट गई और ये खुद को भी काट रही है। इसका मतलब आंसर कितना होगा, तो ऑप्शन नंबर ए होगा कि आओ कहीं घूमने चले यहाँ पे। ठीक है, तो मेथड नंबर वन बेसिक और मेथड नंबर टू लॉजिक, कि जब दो संख्या या तीन संख्या दी गई हो और सारी एक सभी एक मिलकर काट रही हो एक ही संख्या को, तो जो कटती है वही यहाँ पर क्या काम करती है, LCM का। ठीक है, आ जाइए, चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर LCM के बारे में एक और सवाल। वापस से अब देखते हैं यहाँ पर कितने लोगों की जो बुद्धि है ये काम करती है। हालांकि ये थोड़ी बड़ी संख्या एक ही बार आप लोगों के लिए हो जाएगी, बट कोई बात नहीं, हम चाहते हैं कि आप यहाँ पर जो है थोड़ा बड़ा सवाल बनाएं, थोड़ा सा कैलकुलेशन तो आप लोग करें, हम ये चाहते हैं। और फिर उसके बाद में इस सवाल को चुटकियों में कैसे बनाना है हम आपके लिए वो भी बताएंगे। मतलब हम आपको ये भी बताएंगे कि मात्र यहाँ पर यह सवाल जो है आप तीन सेकंड में कैसे कर सकते हैं। ये समझ लीजिए बेसिक भी सिखाने वाले हम ही होंगे और बेसिक भी भुलाने वाले हम ही होंगे, दोनों यहाँ पर हम ही काम करेंगे। बेसिक किस लिए सिखाएंगे, क्योंकि वो आपकी नींव है, वो आपकी जड़ है और अपनी जड़ों को कभी नहीं भूलता इंसान। कहते हैं ना यहाँ पे कि तुम्हारा कद कितना भी ऊंचा हो जाए, याद रखना कि पाँव जमीन पर ही है। ठीक है, तो जमीन से जुड़े रहिए, ज़्यादा अच्छे रहेंगे। एकदम मोदी जी बनिए यहाँ पे कि एकदम कार्यकर्ता के पैर छू ले आप यहाँ पे, समझ रहे हैं ना बात को, वही बनना है। और खैर ये अंदर से सद्भावना आपकी प्रकट होनी चाहिए, ठीक है, ये कैमरे की वजह से नहीं, दिखावे की वजह से नहीं, अंदर की एकदम सद्भावना है वो रहे आपके तो ज़्यादा अच्छा है। तो वही बात है कि आपको बेसिक सीखना है, जड़ आपका ज़रूरी है मेरे भाई यहाँ पे, लेकिन आपके लिए अप्रोच भी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने यहाँ पर जब देखा तो मैंने कहा ना ये इसको काट पा रही है, ना ये इसको काट पा रही है, अब तो हो गया ब्लंडर, मिश्रा जी क्या करें। तो कोई बात नहीं भैया, एक बार बेसिक से पहले देख लेते हैं और बाद में इसके अंदर मैं स्मार्ट अप्रोच लगा लेंगे। तो बेसिक से जब हम करेंगे तो ये जब हम 98 को तोड़ेंगे तो 98 हमारा उनचास का दो गुना दिख रहा है, यानी हम बोलेंगे सर ये दो इंटू उनचास है और उनचास को हम सात का स्क्वायर लिखते हैं। 145 की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो अगर हम इसे पाँच से काटेंगे तो उनतीस बार में कटेगा, तो बोलेंगे सर ये हमारा हो जाएगा फाइव इंटू कितना, दो बार में और नौ बार में। ठीक है, उनतीस प्राइम नंबर है तो आगे और टूटेगा नहीं। अगर हम 505 की बात करते हैं तो 505 हमारा किससे कटेगा, पाँच से अगर काटेंगे तो 101 बार में, 101 हमारा प्राइम नंबर है तो वो नहीं कटेगा। ठीक है, तो एकदम बेसिक से यदि आप जाओगे और जब आप इसके LCM के खोज में निकलोगे तो LCM का मतलब क्या होता है, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों में कॉमन हो जाए। तो आप यहाँ पर देखिए पहली बात, दो का पावर एक कहीं पर भी है तो नहीं है, तो दो का पावर एक तो आएगा ही आएगा यहाँ पे, यू कांट इग्नोर इट. उसके बाद में यहाँ पर देखिए पाँच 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 का मेरे भाई एक पावर, उसके बाद में आप देखिए सात का मेरे भाई स्क्वायर यहाँ पे, उसके बाद में उनतीस का पावर एक हमारा यहाँ पे, और उसके बाद में यहाँ पर क्या होता है एक सौ एक का पावर एक यहाँ पे। मतलब सबसे तुम्हें जितना जितना चंदा मिलते जाए ना, तुम मेरे भाई इकट्ठा करते चलो, तभी तुम्हारा काम हो पाएगा। दो का सिर्फ एक पावर मिला तो वो लिया, पाँच के एक पावर मिले तो ऐसा नहीं वन प्लस वन टू कर देना, नहीं, मैक्सिमम पावर जिसके पास भी है उससे उठा लिया तुमने, ठीक है। सात का स्क्वायर रहा, उनतीस रहा और ये रहा, मल्टीप्लाई करो मेरे भाई। तो पहली बात यहाँ पे सात का स्क्वायर कितना होगा उनचास, और उनचास इंटू कितना हो जाएगा, तो बोलोगे सर ये सात का स्क्वायर उनचास है, उनचास को हम यहाँ ट्वेंटी नाइन के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा अलग हो गया। पाँच इंटू दो हमारा दस हो गया, इसके साथ में मल्टीप्लाई करोगे तो वन जीरो वन और यहाँ जीरो हो जाएगा। अब आगे अगर चल के थोड़ा मल्टीप्लाई करोगे उनचास को उनतीस के साथ में मेरे भाई, तो यहाँ पर तुम मल्टीप्लाई कर सकते हो फोर्टी नाइन इंटू ट्वेंटी नाइन तुम्हारा, ठीक है। तो बोलोगे नौ इंटू नौ इक्यासी, एक आठ पास में, और नौ चौके छत्तीस, नौ का चार, नौ का मेरे भाई छः, चौवन गुना चौवन और आठ हमारा हो जाता है कितना बासठ छः, ठीक है, चार दूनी आठ और छः हमारा चौदह, चौदह सौ इक्कीस आएगा। तो यहाँ पर हम बोलेंगे सर ये हमारा बराबर होगा वन फोर टू वन के, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन जीरो वन जीरो के साथ में, ठीक है। लास्ट अगर आप यहाँ लिखोगे तो बोलोगे सर ये डबल जीरो पास में, एक सौ एक का एक गुना एक सौ एक का एक दस पास में, एक सौ एक का दो गुना दो सौ दो, दो सौ दो और दस दो सौ बारह, दो सौ बारह का मेरे भाई दो इक्कीस आपका पास में, एक सौ एक का चार गुना चार सौ चार, चार सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस का पाँच मेरे भाई बयालीस पास में, एक सौ एक का एक गुना एक सौ एक हो गया एक सौ तीन और एक सौ तीन और चालीस हमारा कितना हो जाएगा, तो एक सौ तीन और चालीस मेरे भाई one four three five two one double zero, one four three five two one और एक सिंगल जीरो, ठीक है। डबल जीरो नहीं आएगा, सिंगल जीरो ही आएगा यहाँ पे, वही सिंगल जीरो है हमारा, ठीक है। तो ये तो मैंने निहायती बेसिक से किया, मतलब एकदम बेसिक से किया कि पहले मैंने तोड़ा, फिर तोड़ा, फिर तोड़ा, फिर यहाँ पर कॉमन निकाल के किया है। बट मैंने शुरू में ही सवाल के कहा था कि बेसिक भी आपको हम ही सिखाएंगे और बेसिक भी आपको हम ही भुलाएंगे। तो यहाँ पर आप इस सवाल को यहाँ पर भूलोगे कैसे कि नहीं गुरुजी ऐसे तो किए तो पता चलेगा यहाँ पर जो है पूरा पेपर ना सॉल्व हो पाया, खाली एक एक क्वेश्चन में हमारा सारा टाइम लग गया, तो कैसे करोगे। अब मेरा यहाँ पर यह कहना है कि गौर से देखो, प्यार भरी नजरों से इन चार ऑप्शंस को तुम्हारे, ठीक है। और यहाँ पर क्या है तो ये चारों संख्याओं देखो, पहली संख्या, दूसरी संख्या, तीसरी संख्या, इन्हीं संख्याओं का ये LCM है। यानी कहने का मतलब जो भी संख्या उत्तर होगी उसके अंदर कंप्लीट तरीके से 98 मौजूद होगा, उसके अंदर कंप्लीट तरीके से 145 भी मौजूद होगा, उसके अंदर कंप्लीट तरीके से 505 मौजूद होगा, क्योंकि LCM एक भिखारी है, ऐसे मान के चलो, जो सबसे चंदा मांग मांग कर बना हुआ है, यानी उसके अंदर हर किसी के गुण होंगे, उसके अंदर इसका भी गुण होगा, इसका भी गुण होगा, इसका भी गुण होगा।
अब यहाँ पर पकड़ो कोई भी एक प्राइम नंबर को, जैसे मानो आप यहाँ पर ये देख पा रहे हो कि सर ये सात से हमारा कटता है। यहाँ पर अगर हम बात करेंगे चौदह सते अंठानवे होता है, ये संख्या हमारी सात से कटती है। तो इनमें कौन सी संख्या ऐसी होगी जो सात से कटेगी? पहली बात ये पकड़ लो तुम, ठीक है, क्योंकि सर अगर ये संख्या सात से कटता है और ये संख्या हमारे सही उत्तर में मौजूद होगा तो हमारा सही उत्तर भी सात से कटना चाहिए। आप यहाँ पर सात से काट के देखो, आराम आराम से मध्यम से काट लो, कोई दिक्कत नहीं। मेरी रफ्तार थोड़ी ज़्यादा है तो मैं वैसे चेक कर लेता हूँ। सात का दो गुना चौदह, तेईस आ गया, सात का तीन गुना इक्कीस, छब्बीस आ गया, सात का तीन गुना इक्कीस, इक्यावन आ गया, सात का सात गुना उनचास, बाईस आ गया, नहीं कटेगा सर। वैसे ही सात का दो गुना चौदह, पैंतालीस आ गया तो बयालीस कट जाएगा, बत्तीस आ गया, अट्ठाईस कट जाएगा, चालीस आ गया, पैंतीस कट जाएगा, इक्यावन नहीं कटेगा। अगर हम सात से देखते हैं, सात का दो गुना चौदह, इकतीस, अट्ठाईस, फिर पैंतीस यहाँ कट जाएगा, लेकिन बीस हमारा नहीं कटेगा, सात का दो गुना चौदह ये भी हमारा नहीं कटेगा। ये हमारा मेरे भाई साफ तौर पे सात का दो गुना चौदह, सात का पाँच गुना पैंतीस, सात का तीन गुना इक्कीस, ये हमारा कट जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ एक संख्या के आधार पर हमने अपना सही उत्तर जज कर लिया। समझ गए? मैंने जान के पहले सारे को चेक करने के बाद में तब ऑप्शन नंबर बी को चेक किया है, क्योंकि सॉल्व करते वक्त तो अपने को पता चल ही गया था कि बी हमारा सही उत्तर है। तो कभी भी जब आप LCM निकालते हैं तो LCM निकालते वक्त अगर आप शॉर्ट हैक अपनाना चाहते हैं, एक शॉर्ट ट्रिक अपनाना चाहते हैं, तो ये कि जिन संख्याओं का आप LCM पता कर रहे हैं उनमें से कोई एक प्राइम नंबर को धर लीजिए और उस प्राइम नंबर से हर किसी को डिवाइड करके देखिए, जो भी सही उत्तर होगा मेरे भाई उसके अंदर वो प्राइम नंबर होना चाहिए, और अगर नहीं है तो इसका मतलब वो सही उत्तर नहीं है। तो यहाँ पर मेरे भाई वो प्राइम नंबर इन तीनों में मौजूद नहीं निकला, सिर्फ बी में निकला, इसलिए कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो बी सही होगा। बात खत्म मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है। <clears throat> जी डिजिटल सम नहीं लगाते हैं, LCM में डिजिटल सम नहीं लगाते हैं यहाँ पे। आइए तो यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अब अगला सवाल हमने आपसे LCM नहीं पूछा, अब अगला सवाल हमने आपसे एचसीएफ पूछा है। और बच्चों मेरे भाई मेरे दोस्त यहाँ पे, ठीक है, सभी लोग जो है सेशन को शेयर करते चलो, दस हज़ार तक बड़े प्यार से सफ़र को लेके आगे बढ़ते हैं और उससे भी आगे सफ़र को और बड़ा बनाएंगे और लोगों को अपने साथ में जोड़ेंगे। नौ हज़ार से ऊपर बच्चे हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आगे शेयर करते रहिए, बड़े प्यार से सिखा रहा हूँ, मन आज बहुत खुश है और ऐसे ही आप लोगों को जो है एंड तक मुझे बहुत कुछ सिखाना है, तो वीडियो को लाइक करते रहे और शेयर करते रहे। आइए अब एचसीएफ होता है, एचसीएफ का मतलब क्या होता है? एक ऐसी संख्या जो यहाँ पर मौजूद हर किसी को मेरे भाई काट दे, वो बड़ी से बड़ी संख्या जो हर किसी को काट दे, यानी इसे काट दे, इसे काट दे, इसे काट दे, इसे काट दे। अब फिर वही बात है, मेथड नंबर वन क्या होगा? बेसिक होगा कि मुझे यहाँ पर मेथड नंबर वन के अनुसार मुझे पहले 26 के फैक्टर लिखने होंगे, बावन के लिखने होंगे, अठहत्तर के लिखने होंगे, एक के लिखने होंगे और तब मुझे यहाँ पर चेक करना होगा कि यहाँ पर कॉमन कितना ले सकते हैं। बट भाई पेपर में वैसे काम नहीं होता है, ऑप्शन किस लिए आए थे। अब ऑप्शन में मेरे भाई तुम्हारे पास में ये चार ऑप्शन है, कितने ऑप्शन है? तो चार ऑप्शन है। अब इसमें सबसे पहले बड़े वाले ऑप्शन को उठाओ, जैसे मानो थर्टी नाइन को उठाओ, तो थर्टी नाइन से जब तुम काटने जाओगे तो कभी भी छब्बीस को काट पाओगे? नहीं काट पाओगे। तो ये जीवन में कभी उत्तर हो सकता है? नहीं। अब थर्टी नाइन के बाद अगली संख्या कौन है? छब्बीस है। छब्बीस से हमारा छब्बीस भी कट रहा है, छब्बीस से बावन भी कट रहा है दो बार में, छब्बीस से अठहत्तर हमारा तीन बार में, और छब्बीस से हमारा ये छः बार में, यानी उत्तर कौन सा हो जाएगा? तो छब्बीस हो जाएगा। यानी एचसीएफ की परिभाषा कि वो संख्या जो सबको मेरे भाई काट दे, और LCM की परिभाषा वो संख्या जो सबसे कट जाए। ठीक है, जो डिविजिबल है, सभी लोगों से डिविजिबल है वो LCM कहलाती है, और जो सबको लपेट देती है वो क्या कहलाती है? तो यहाँ पर एचसीएफ कहलाती है। ये राजा आदमी है, हर किसी को उड़ा सकता है, इसके पास इतनी पावर है। ये दिखने में छोटा है लेकिन कहते हैं ना, देखन में छोटन लागे घाव करे गंभीर, पॉकेट रॉकेट है, एक बार में सबको नेशनाबूत कर देगा। और ये कैसा संख्या है? ये वो है जो हर किसी से भिक्षा मांग मांग के मांग मांग के अपने आप को बड़ा बनाए हुए है। ठीक है, आइए चलिए यहाँ पर एक और छोटू सा सवाल आपको बताते हैं। अब यहाँ पर हम आपको डिफरेंस मेथड भी बताएंगे और काफ़ी कुछ बताएंगे, सब्र करें, पेशेंस रखें यहाँ पे। ठीक है, अब मेरे पास ये दो बड़ी बड़ी संख्या आ गई, बोला गया यहाँ पर कि चार सौ आठ भी है और यहाँ तेरह सौ नौ भी है, तो बताओ यहाँ पर इनका एचसीएफ कितना होगा, यानी वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे। तो मेरे पास पहले मेरे इन चार ऑप्शंस में सबसे बड़ी संख्या मुझे कौन सी दिखी? तो सबसे बड़ी संख्या मेरे भाई यहाँ पर इक्कीस दिखी। मैंने इसको इक्कीस से काटना चाहा और मैंने चार सौ आठ को मेरे भाई इक्कीस से काटा, क्या यहाँ पर ये कटेगा? तो बोलोगे सर देखते हैं, इक्कीस से आप वहीं काट लीजिए, देख लीजिए मेरे भाई यहाँ पे, तो इक्कीस से एक बार में आपका इक्कीस हो जाएगा, बचेगा कितना? वन नाइन्टी एट यहाँ पे। ठीक है, क्या वन नाइन्टी एट इससे कट पाएगा? जीवन में कभी भी नहीं कट पाएगा। आप देख लो आठ का एक गुना आठ, आठ दूनी सोलह, तो मेरे भाई इक्कीस इसको नहीं काट पाएगा। अब इक्कीस इसको नहीं काट पाएगा तो उसके बाद मेरे पास कौन सा ऑप्शन बचा? उसके बाद उससे छोटी संख्या कौन सी है? तो उससे छोटी संख्या हमारे पास में उन्नीस है। ठीक है, तो हमने उन्नीस से चेक किया, उन्नीस से हम इसको काटने गए तो एक बार में और एक सौ अट्ठारह जो कि उन्नीस से कभी नहीं काट पाएगा। थोड़ा सा फास्ट रखेंगे अपने प्रोसेसर को ताकि आपका फायदा मिल पाएगा। अब सत्रह से काट करके देखो तो सत्रह का दो गुना चौंतीस होता है और छः बच जाएगा तो अड़सठ, जो कि चार बार में काटेगा, तो सत्रह ने इसको काट दिया है। सत्रह से आप इसको काट के देखो तो सत्रह का सात गुना एक सौ उन्नीस, एक ग्यारह बचेगा और फिर एक सौ उन्नीस बनाएगा जो कि सात बार में काटेगा, यानी कौन सा ऑप्शन होगा? तो सत्रह होगा। यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो सही उत्तर होगा, क्योंकि यही एक ऐसा ऑप्शन है जो दोनों को काट पा रहा है और ये अपने आप में क्या है तो बड़ा संख्या भी है, यानी बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे वो क्या कहलाती है? महत्तम समावर्तक। चलिए, यही फायदा होता है जब हमारी जड़ें मजबूत होती है ना, जब हमारा बेसिक क्लियर होता है तो हम किसी भी सवाल को मेरे भाई जो है हम लगा पाते हैं और बड़े आसानी से जो है वो बता पाते हैं।
ठीक है, आ जाइए। अभी यहाँ पर दो सवाल मैंने आप लोगों के लिए स्किप किया है, दो नहीं एक सवाल, और ये क्वेश्चन नंबर पाँच है, इसको मैंने अभी होल्ड पे रखा है, सब्र करिए, बताएंगे बड़े प्यार से, पेशेंस रखेंगे यहाँ पे। जैसे जैसे हम आप लोगों के लिए कराते चलेंगे वैसे वैसे आप लोग बढ़िया तरीके से करते चलिए। अब आ जाइए यहाँ पे, इस सवाल को पढ़िए ज़रा क्या कहा गया है। इस सवाल में मेरे भाई बोला गया है कि अधिकतम संभव लंबाई क्या है जिसका उपयोग पाँच मीटर नौ सेंटीमीटर, पाँच मीटर पंचानवे सेंटीमीटर तथा आठ मीटर तथा सोलह मीटर पैंसठ सेंटीमीटर के स्टिक लंबाई को मापने के लिए किया जा सके। मतलब मेरे पास में क्या है, तो मेरे पास में मान के चलो यहाँ पर कि मेरे पास में सपोज करो ये मेरा एक बॉटल है जो कि हमने आज ही ख़रीदा है, और इसी वजह से क्योंकि गले में दर्द रहता था तो गर्म पानी अब करके इसमें पियेंगे तो बड़ा अच्छा है मेरे भाई। यहाँ पे आप लोग भी बता दीजिए कमेंट बॉक्स में कैसा है, ठीक है। तो जैसे <laughs> मान लीजिए यहाँ पर कि ये हमारा एक बॉटल है और उसके बाद में यहाँ पर क्या हो गया, हाँ एक दूसरा बॉटल भी दे दीजिए, ठीक है। तो देखिए हमारा प्रमोशन हुआ है प्लास्टिक की बॉटल से मिल्टन की बॉटल पे। तो अगर हम बात करें तो एक ये बॉटल है, एक हमारे पास ये बॉटल है और एक हमारे पास ये कलम है। मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक बड़ी से बकड़, बड़ी से बड़ी जो लकड़ी है वो आए, जो इसको भी माप दे, जो इसको भी माप दे और जो इसको भी माप दे। जैसे कपड़े का दुकानदार जो होता है उसके पास की कहानी क्या होती है, उसके पास में कपड़ों के रोल होते हैं, ठीक है। और कपड़ों के रोल होते हैं तो बाद में क्या होता है, जैसे मैं एक व्यापारी हूँ कपड़े का और मेरे पास कपड़े के तीन रोल बच गए। एक में मान लो यहाँ पर मैं आपको ऐसे समझाता हूँ, एक में मान लो यहाँ पर एक जो पहला वाला रोल यहाँ पर बचा हुआ है ना, तो ये पहले वाले रोल में, पहले वाले रोल में मेरे भाई यहाँ पर कितना है, तो पहले वाले रोल में ऐसे मान के चल लीजिए कि मेरे पास में इक्कीस मीटर कपड़ा है। अगर मैं दूसरे वाले रोल में यहाँ पर जो है मैं बात करूँ यहाँ पे, तो दूसरे वाले रोल में मेरे भाई कितना कपड़ा है, तो दूसरे वाले रोल में जैसे मान लेते हैं बयालीस मीटर कपड़ा है यहाँ पे। और अगर हम तीसरे वाले रोल में यहाँ पर बात करें ना, तो तीसरे वाले रोल में जो है यहाँ पे इसके अंदर कितना कपड़ा है, तो इसके अंदर मान लीजिए अट्ठाईस मीटर कपड़ा है। तो मैंने यहाँ पर कहा कि यार मैं कितने कितने मीटर की मैक्सिमम कटिंग लगाऊं कि कोई भी टुकड़ा ना बचे, कितने कितने मीटर के मैक्सिमम कटिंग लगाऊं कि कुछ बचे ही ना, कोई टुकड़ा ही ना बचे। तो आप बोलोगे सर देखो, जब भी ऐसा सवाल आए कि एक बड़ी से बड़ी संख्या लेनी है और यहाँ पर एक तरीके से तीन रो में से लेनी है, सर वो परिभाषा हो जाती है एचसीएफ की। देखो HCF LCM पढ़ने का मतलब सिंपल सी बात है, परिभाषा को पकड़ना, तुमको सवाल को पकड़ना पड़ेगा। अभी इस सवाल में कहीं पर भी नहीं कहा है कि आपको जो है एचसीएफ लेना है या आपको LCM लेना है, दूर दूर तक कहीं नहीं कहा, लेकिन वो पढ़ने के बाद आप पकड़ोगे। जैसे एग्जामिनर बोल देगा एक पंक्ति में, एक रो में इक्कीस लड़के खड़े हैं, एक रो में यहाँ पर जो है बयालीस लड़के खड़े हैं और एक रो में अट्ठाईस लड़के खड़े हैं। आप यहाँ पर कितने कितने का समूह बनाओगे, हर एक से यहाँ पर कितने कितने का ग्रुप बनाओगे कि मेरे भाई जो है यहाँ पर कोई भी एक बच्चा ना बचे और ग्रुप बन जाए। मैक्सिमम छात्रों का ग्रुप बनाना है, यानी जब भी ऐसे अधिकतम शब्द आए, मैक्सिमम शब्द आए, एक ऐसे शब्द का यहाँ पर बोध हो जो हर किसी में से मुझे लेना पड़ जाए, तो वो शब्द बताता है कि हमें एचसीएफ लेना है, यानी महत्तम समावर्तक लेना है। तो यदि अगर हम इन सब में से मैक्सिमम जो लेंगे वो इन सब का एचसीएफ होगा, और एचसीएफ कितना होगा तो बोलेंगे सर जी सात, सात इसे भी काट देगा, सात इसे भी काट देगा और सात इसे भी काट देगा। तो चाहे वो सवाल कपड़े का हो, चाहे वो सवाल बच्चों का हो, मेरे भाई वो बड़ी से बड़ी संख्या जो कॉमन निकल कर आ जाए, हम यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो हम यहाँ पर बोलेंगे सर वो कितना है, तो सात मीटर है। तो वैसे ही आज मेरे भाई यहाँ पर ये है कि मेरे पास तीन तरह के रोल हैं। तो पहले वाले को मैं सेंटीमीटर में तब्दील करता हूँ, पाँच मीटर पंचानवे सेंटीमीटर, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है तो पाँच में पाँच सौ होगा, तो पाँच सौ सेंटीमीटर और नाइन्टी फाइव सेंटीमीटर कितना हो जाएगा, तो पहला वाला जो रोल है वो पाँच सौ पंचानवे सेंटीमीटर का हो जाएगा। ठीक है, दूसरे वाले रोल की बात करते हैं, मात्र आठ मीटर है, आठ मीटर का मतलब कितना हो गया, तो आठ सौ सेंटीमीटर हो गया। तीसरे वाले रोल की बात करते हैं तो वो यहाँ पर 16 मीटर पैंसठ सेंटीमीटर, यानी सोलह सौ पैंसठ, एक मीटर के अंदर में 100 तो 16 में 1600, 1600 सेंटीमीटर प्लस पैंसठ यानी 1665 सेंटीमीटर, 1600 कितना हो जाएगा, तो 1600 यहाँ पर पैंसठ हो जाएगा। अब यहाँ पर ये हमारे रोल मेरे भाई ये आ चुके हैं, कुल मिला के यहाँ पे जो है कितने रोल आ चुके हैं, तो तीन रोल हमारे आ चुके हैं। ठीक है, <clears throat> अब ये तीनों रोल में यहाँ पर क्या कहा गया है, तो बोला गया सर ये पहला रोल है, दूसरा रोल है, तीसरा है। और यहाँ बोला गया कि सबसे बड़ी, देखो ग्रेटेस्ट शब्द, कुछ एक आधा शब्द पकड़ लिया करो, जैसे मैक्सिमम, ग्रेटेस्ट, हाईएस्ट। जब भी ऐसे शब्द आते हैं तो वो मेरे भाई एचसीएफ के बारे में बयान कर रहे होते हैं, वो चीख चीख के बताते हैं तुम्हें क्या लेना है, तो एचसीएफ लेना है, यानी आपको बड़ी से बड़ी संख्या जो सबके अंदर कॉमन निकल कर चली आए। तो आप यहाँ पर सही मायने में देख पाएंगे तो ये सारे सेंटीमीटर में है, तो पहली बात तो यहाँ मीटर होगा नहीं। बोलोगे क्यों सर, पचास मीटर का मतलब समझ रहे हो पाँच हजार सेंटीमीटर, पाँच हजार से इनको काट के देखो कटने से रहे मेरे भाई। ठीक है, तो पहली बात जीरो वाले तो तुम्हारे ऐसे भी चले जाएंगे, क्योंकि जीरो सिर्फ इसके अंदर में है, इन दोनों के पास में नहीं है, तो ये तो मेरे भाई दोनों खत्म ही हो गए। पाँच मीटर का भी मतलब कितना होता है, तो पाँच मीटर का मतलब मिश्रा जी पाँच सौ सेंटीमीटर होता है, यानी डबल जीरो, डबल जीरो ना इसके अंदर में है ना इसके अंदर, इसके अंदर में है लेकिन इसके अंदर में नहीं है, तो ये भी हमारा खत्म हो जाएगा। बच जाएगा कितना, तो पाँच सेंटीमीटर। आप यहाँ देखो ये भी पाँच से कट रहा है, ये भी कट रहा है, ये भी कट रहा है, तो उत्तर कितना होगा, तो पाँच। तो सॉल्व कुछ भी नहीं करना था इस दो हज़ार तेईस वाले सवाल में, बस यहाँ पर उनको जो है एक तरीके से बदलाव करना था, मीटर को सेंटीमीटर में बदलना था। उसके बाद आप जैसे बदलते आपका उत्तर यहाँ पे निकल के चला आता। ठीक है, अब यहाँ पर जो है छोटी सी बात हम आपको समझाते हैं। हालांकि ये क्वेश्चन है अभी याद रखिएगा कि मुझे क्वेश्चन नंबर पाँच करवाना है, मैंने इसको होल्ड पे रखा हुआ है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको समझना है कि जैसे नॉर्मल संख्याओं का तो HCF LCM कैसे निकल गया ये मुझे पता चल गया, लेकिन अगर कोई भिन्न हो मेरे पास में, जैसे बट्टे वाला हो जो कि आपके जीडी के इस पेपर में पूछा गया, तो उन भिन्नों की एक तरीके से HCF LCM आप कैसे निकालोगे, तो मैं यहाँ पर बताता हूँ भिन्नों की, यानी फ्रैक्शंस के बारे में कि फ्रैक्शंस का आप HCF LCM कैसे निकालोगे। तो यहाँ पर भाई हम यहाँ फॉर्मूला भी लिख देते हैं और आप उसके ऊपर में काम भी कर लेना। मान लीजिए कि हमारे पास में जैसे ए अपॉन बी है, ठीक है, दूसरा हमारे पास में सी अपॉन डी भी है और तीसरा हमारे पास में ई अपॉन एफ भी है। ये दोस्त हमारे पास में मौजूद हैं और ये मौजूद है तो मुझे क्या पता करना है, तो मुझे इनका एक तरफ एचसीएफ भी पता करना है और मुझे इनका LCM भी पता करना है। तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो हम बोलेंगे सर अगर मान लो कि इनका मुझे एचसीएफ पता करना है, क्या पता करना है, एचसीएफ। तो बड़ा प्यारा चीज़ है सर यहाँ पे, अगर एचसीएफ आपको पता करना है तो आप यहाँ पर ऊपर वालों का क्या पता करो, तो ऊपर वालों का यानी न्यूमरेटर का यानी अंश का, अंश का क्या पता करेंगे तो एचसीएफ पता करेंगे और नीचे जो हर हो गया आपका डिनोमिनेटर हो गया उनका क्या पता करेंगे, LCM. ये दिखने में मेरे भाई ऐसा जटिल सा है लेकिन है बिल्कुल भी नहीं जटिल, बड़ा आसान सा है। अभी हम आपको दो तीन क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाएंगे तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। और यदि आप मेरे भाई LCM निकालना चाहते हैं कि LCM हमारा कितना होगा, तो बोलेंगे सर ऊपर वाले का LCM निकालो, ऊपर वाले का क्या निकालो तो LCM, यानी ए का हो गया, सी का हो गया और ई का हो गया, और नीचे वाले का क्या निकालेंगे तो नीचे वाले का यहाँ एचसीएफ निकालेंगे, तो बी हो जाएगा, डी हो जाएगा और क्या हो जाएगा, एफ हो जाएगा। समझ गए सर? यहाँ पे बड़े प्यार तरीके से बड़े आसान भाषा में आप यहाँ समझ सकते हैं। ऊपर वालों का महत्तम समावर्तक, नीचे वालों का लघुत्तम समावर्तक। जो चीज़ तुम्हें निकालना है वो ऊपर वाले का निकाल देना। एचसीएफ निकालना है तो ऊपर वाले का एचसीएफ निकाल देना, जो बच गया उसका LCM. LCM निकालना है ऊपर वाले का LCM निकाल दो, जो बच गया उसका एचसीएफ, ठीक है। अब बोलोगे सर ठीक है, मज़ा आ गया, समझ में आ गया, लेकिन एग्जाम्पल के बिना काय का मज़ा है। हम लोग एग्जाम्पल देंगे ना भाई, टेंशन काहे लेते हो, यहाँ पे कंप्यूटर फिट है, सब कुछ इसी के अंदर लोड है। आप बोलो क्या पढ़ाना है ऑन the spot वहीं मार्कर लेके शुरू हो जाएंगे, ठीक है। <clears throat> आप बताइए। तो चलिए हम आपको एक सिंपल सा एक एग्जाम्पल देते हैं। यहाँ पे एग्जाम्पल मुझे बताइए, मैंने आपसे यहाँ पर ये कहा दो बटे सात हो जाएगा हमारा भाई, ठीक है, और हमारे पास में तीन बटे चौदह भी हो गया यहाँ पे, और हमारे पास में एक तरीके से आ, चलो मान लें यहाँ पर पाँच बटे कितना हो गया, तो पाँच बटे सत्रह, सत्रह नहीं, चलो पाँच बटे बारह हम ले लेते हैं। और मैंने यहाँ पर आपको जो है ये बात बताया है, ये मैंने आपको तीन फ्रैक्शंस दिए हुए हैं। और पहला सवाल भाई मेरे यहाँ पर ये है कि एचसीएफ हमारा कितना होगा, और दूसरा सवाल यहाँ पर कि इनका LCM कितना होगा। आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे गुरुजी बात ऐसा है, देखिए समझिए, आप थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है।
दस हज़ार बच्चे हो जाएंगे, हम लोग शेयर कर देंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप बस पढ़ाइए। चलिए बहुत बढ़िया बात है, आप लोग शेयर कर दीजिएगा, दोनों बात हम ही कह दे रहे हैं। अब आप लोग को तो सुनाई दे नहीं रहा है, बताइए महाराज परेशान कर रहे हैं आप लोग। हम पढ़ाने पे फोकस कर लेते हैं, आप शेयर करने पे फोकस कर लीजिए, ठीक है, शेयर कर दीजिए हर जगह पे। आइए, तो एचसीएफ की बात जहां पर आती है तो ऊपर वाले का क्या करना होता है, एचसीएफ करना होता है। तो हम ऊपर वाले का एचसीएफ लेंगे। एचसीएफ का मतलब यहाँ पर बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे, और नीचे वालों का क्या लेंगे, तो नीचे वालों का मेरे भाई LCM लेंगे, यानी सात हो गया, चौदह हो गया और यहाँ पर बारह हो गया। तो वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे, एक के अलावा कोई और संख्या नहीं है जो दोनों को काट पाए। तो यहाँ पर एचसीएफ के नाम पर कितना मिलेगा, एक मिलेगा, ठीक है। जब कुछ कॉमन रहा ही नहीं, जब कोई संख्या काटी नहीं पाई तो क्या रहेगा, एक रहेगा। और नीचे अगर हम बात करें तो बड़ी से बड़ी संख्या जो सबसे कट जाए, यानी यहाँ पर कहने का मतलब सात से भी कट जाए, चौदह से भी कट जाए, बारह से भी कट जाए। तो देखो जो सात और चौदह से कट जाती है वो तो मेरे भाई होती है खुद चौदह, ठीक है। यानी मैंने कहा था ना, जब एक संख्या दूसरे को काट दे तो उसके स्थान पे सिर्फ दूसरे को लेना, यानी चौदह लेना और क्या लेना, बारह। अब ऐसी संख्या सोचो जो दोनों से मेरे भाई कट जाए, तो यहाँ पर इसका फैक्टर करोगे तो ये दो इंटू सात आएगा, इसका फैक्टर करोगे तो दो इंटू छः आएगा। LCM का मतलब कॉमन लेना होता है, दो यहाँ पर दोनों में से कॉमन ले लेंगे, ये जो बच गया वो हो गया और यहाँ जो बच गया वो सात छक बयालीस दूनी चौरासी, यानी कितना आएगा एटी फोर। मैं फास्ट में भी लिख देता लेकिन वो मेरे ज्ञान का प्रदर्शन होता, आपके काम का कुछ भी नहीं रहता। आपके सामने मैंने तसल्ली से प्यार प्यार से एक एक बात समझाया कि देखो सात चौदह को काट रहा है तो सात को लेके मत जाओ, जब ये इसके अंदर में सम्मिलित है, ये इसके अंदर में है, कहते हैं ना यहाँ पे कि शंकर जी के अंदर जो है वो क्या है, पार्वती जी भी हैं, तो यानी उनके नाम ले लिया तो मतलब पार्वती जी का भी बोध हो गया, वही बात है यहाँ पे। तो चौदह के अंदर क्या है, तो सात है, तो चौदह को ही खुद उठा लो, बारह को उठा लो। इसके अंदर दो और सात से बना है, ये दो और छः से बना है, दो दोनों जगह था तो ले लिया, सात भी ले लिया, छः भी ले लिया, यानी चौरासी हो गया। तो वन अपॉन एटी फोर क्या हो गया मेरे भाई यहाँ पर करेक्ट आंसर। अब थोड़ी अगली बात हम करते हैं और यहाँ पर जो है LCM भी देखते हैं। LCM की बात हम करेंगे तो क्या होगा, ऊपर वाले संख्याओं का LCM यहाँ पे लघुत्तम समावर्तक, तो यहाँ पर दो का, तीन का, पाँच का, सबका बदला लेगा रित्रा फैजल, मतलब सबका LCM लेगा अपन, ठीक है। और यहाँ नीचे वालों का हम क्या लेंगे, तो सबका मेरे भाई एचसीएफ लेंगे यहाँ पे। तो हम बोलेंगे सर सात हो गया, चौदह हो गया और बारह हो गया। अब ऐसी संख्या मेरे भाई जो यहाँ पर सबसे कट जाए, ठीक है, तो यहाँ पर दो, तीन और पाँच सब का LCM हमारा कितना होगा, तो बोलेंगे सर दो, तीन और पाँच का LCM कितना हो जाएगा, पाँच इंटू तीन पंद्रह इंटू दो तीस। जब सारे के सारे प्राइम नंबर हो ना, उन्हें गुना कर लिया करते हैं। तो यहाँ पर बोलेंगे दो इंटू तीन छः इंटू पाँच हमारा कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। और LCM का मतलब वो संख्या जो हर किसी को काट दे, या मतलब <clears throat> जो है हर किसी को काट दे। तो यहाँ पर एक के अलावा और कोई दूसरी संख्या नहीं है जो हर किसी को काट पाएगी, यानी कितना हो जाएगा तो वन हो जाएगा। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर। तो एक एग्जाम्पल हमने आपको दिया, उस एग्जाम्पल के आधार पर आप लोगों ने मुझे उत्तर बताया। अब इसी के आधार पर हम दो तीन सवालों का यहाँ पर जो है बम्बार्डिंग करेंगे और आप लोग यहाँ पर मुझे इसका उत्तर देते जाएंगे और बहुत ही कम समय के अंदर में उत्तर देना है, यूँ समझ लीजिए। ठीक है, फटाफट मेरे भाई यहाँ पर जो है जल्दी से यहाँ पे जीडी का एक बड़ा ही प्यारा सा सवाल, छोटू सा सवाल यहाँ पे, ठीक है, बताइए उत्तर कितना होगा। तीन बटे सात और अठारह बटे बावन का लघुत्तम समावर्तक जो होगा वो यहाँ पर कितना होगा। ठीक है, आइए तो क्या बोलेंगे, बोलेंगे सर हमें LCM पता करना है। अगर हमें LCM पता करना है तो इसका मतलब क्या होगा, तो इसका मतलब सर ऊपर वाले का LCM पता करेंगे। यहाँ पे ऊपर वाले का LCM कितना होगा, तो तीन का और अठारह का। और नीचे वाले का क्या पता करेंगे, तो नीचे वाले का हम एचसीएफ पता करेंगे, यानी कहने का मतलब सात का और बावन का। ठीक है, अगर हम बात करते हैं LCM के बारे में तो वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों के अंदर में यहाँ पर जो दोनों को काट दे या दोनों से कट जाए, जो दोनों से कट जाए, तो तीन भी अठारह को काट रहा है, अठारह भी अठारह को काट रहा है, यानी LCM क्या होगा, तो बोलेंगे सर LCM हमारा हो जाएगा अठारह। ठीक है, और एचसीएफ का मतलब वो बड़ी से बड़ी संख्या जो दोनों को काट दे तो एक के अलावा और कुछ भी नहीं है, यानी आंसर हो जाएगा कितना, तो ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी का होना प्यार है। क्लियर है भाई यहाँ पे? चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन आठ चलते हैं और आठ नंबर सवाल देखते हैं। दिल्ली पुलिस का छोटू मोटू प्यारा सा सवाल यहाँ पे क्या कहा गया है जरा बताइए। आप बोलेंगे सर जी इतना आसान है, इतना आसान है, इतना आसान है कि आप यहाँ पर पूछिए मत, आप यहाँ पर पूछिए मत सर जी कितना आसान है। यहाँ पर देखिए LCM बोला गया है इन सभी संख्याओं का, तो LCM की अगर हम बात करें ना तो LCM की मेरे भाई यहाँ पर जो है ऊपर वाली संख्याओं का LCM ले लीजिए, यानी नौ हो जाएगा, बारह हो जाएगा, अठारह हो जाएगा और इक्कीस हो जाएगा। नौ बारह अठारह इक्कीस यहाँ पे। और नीचे वाली संख्याओं का क्या ले लीजिए, तो एचसीएफ ले लीजिए, यहाँ पे महत्तम समावर्तक ले लीजिए, तो बोलेंगे सर दस हो गया, पच्चीस हो गया, पैंतीस हो गया और चालीस हो गया यहाँ पे। ठीक है, अब यहाँ पर सर समझिए बातों को क्या कहा गया है, किस तरीके से कहा गया और क्या-क्या कहा गया है, जरा वो समझ लेते हैं। तो अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो LCM का मतलब वो बड़ी से बड़ी संख्या जो हर किसी से कट जाए। ठीक है, तो जैसे मैं यहाँ पर जाऊंगा जब, तो मैंने यहाँ पर क्या कहा, तो मैंने यहाँ पर कहा कि देखो नौ ने ऑलरेडी अठारह को काट रखा है, तो यानी जब एक संख्या इसके अंदर में मौजूद है तो सिर्फ अठारह को देखो, बारह अठारह और छत्तीस, बारह और अठारह से कौन कटता है, तो बारह अठारह से छत्तीस कट जाता है, या ऐसे नौ बारह अठारह सबसे हमारा जो है वो छत्तीस जो है मैक्सिमम है। अब मुझे छत्तीस और इक्कीस को देखना है, अब मुझे छत्तीस और इक्कीस को देखना है और इनके आधार पर क्या कर लेना है, तो LCM निकाल लेना है। यानी कहने का मतलब इन तीन लोगों को संबोधित कौन करता है, तो छत्तीस करता है। तो बोलोगे सर नौ के लिए यहाँ पर बारह के लिए और अठारह के लिए सबके लिए कितना ले लीजिए, तो छत्तीस ले लीजिए, ठीक है। अब छत्तीस में और इक्कीस में यहाँ पर जो है लड़ाई होगी। छत्तीस बोलेगा मैं तीन का कितना गुना हूँ, तो बारह, और यहाँ पर जो इक्कीस है वो बोलेगा मैं तीन का कितना गुना हूँ, तो सात। हमने कहा भाई बात ऐसी है जो कॉमन है उसको भी उठा लो, यानी तीन भी उठा लो, और जो कॉमन नहीं है उनको भी उठा लो। तो तीन इंटू सात इंटू बारह, यानी बारह का सात गुना चौरासी और चौरासी का तीन गुना कितना होगा, तो बोलोगे सर आठ तिरके चौबीस और चौरासी चार तीन बारह, दो सौ बावन, तो कितना हो जाएगा सर टू फिफ्टी टू हो जाएगा। कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी टू हो जाएगा सर, टू फिफ्टी टू। इन सबको मल्टीप्लाई करके देखो दो सौ बावन निकल कर आएगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एचसीएफ की बात कर लेते हैं। वो बड़ी से बड़ी संख्या जो हर किसी को काट दे, तो वो हमारी कितनी है, तो पाँच है। यानी कौन सा ऑप्शन होगा, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा मेरे भाई, तो ऑप्शन नंबर जो ए होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा। आइए चलिए जल्दी से फटाफट एक जीडी का बड़ा ही प्यारा सवाल है, दो हज़ार तेईस में पूछा गया है, इसका मुझे आप लोग उत्तर दे दीजिए कितना होगा। धीरे धीरे करके सेशन का हम लेवल बढ़ाते चलेंगे और आप लोगों को मेरे भाई जो है उस लेवल तक लेकर आएंगे जिस लेवल की वाकई में आप लोगों को आवश्यकता है, बट वो धीरे धीरे होगा, एक बार में नहीं, ठीक है। साथ में इसके साथ भी हम आपको बता दें तो देखिए जितने बच्चे मेरे भाई यूपी कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, तो अभी आपको लिंक में देखिए वहां दिख रहा होगा छोटा सा कोने में यहाँ पर एक किताब का फोटो, ठीक है। तो आप यूपी कांस्टेबल की ये हमारी किताब है जिसको आप बड़े प्यार से मंगा सकते हैं, अमेजन से भी, फ्लिपकार्ट से भी, बुक स्पेस से भी, और आप अपनी तैयारी में चार चांद लगा सकते हैं, ठीक है। ये किताब के अंदर में जो हमारी ये यूपी कांस्टेबल की हमारी ये जो किताब है, इस किताब के अंदर में मैंने अट्ठारह चैप्टर और दस मॉक टेस्ट दिए हैं कि आप रोज़ के रोज़ भी अगर एक चैप्टर लगाते हैं और रोज़ के रोज़ भी एक मॉक टेस्ट लगाते हैं तो बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप अपने स्कोर को आगे बढ़ा सकते हैं। मात्र ये किताब जो है आपको एक सौ पैंतालीस रुपये के अंदर में मिलेगी और एक सौ पैंतालीस में आपको आपके घर पर मिलेगी विथ डिलीवरी, ठीक है। तो अमेजन से इसको मंगा लीजिएगा, जिसका लिंक मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। बहुत ही प्यारी किताब है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके लिए दे दिया है। इसके अलावा एक और किताब हमारी जिसका लिंक मैं आपके लिए अभी डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं, और वो है एस एस सी जी डी, ठीक है। आज जीडी के ऊपर में मेरे भाई एक बहुत ही ज़बरदस्त आप लोगों के लिए ऑफर चल रहा है, ठीक है। और जीडी की किताब जो है मात्र एक सौ पैंतीस रुपये में आपको मिल जाएगी, लेकिन वो मिलेगी आपको बुक स्केप पे, ठीक है। मैं आपको अभी एक लिंक दिखा देता हूँ।
तो अभी कुछ देर में हम आपको लिंक से दिखा देंगे। जितने बच्चे मेरे भाई जीडी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही सुनहरा मौका है। मात्र एक सौ पैंतीस रुपये में आज सिर्फ जो है आज रात बारह बजे तक ये ऑफर रहेगा, उसके बाद में ये हट जाएगा। तो मात्र एक सौ पैंतीस रुपये के अंदर में आप एसएससी जीडी की जो किताब है ये मंगा पाएंगे। ठीक है, आइए चलिए जीडी का सवाल रहा तो जीडी से ये क्वेश्चन हम आपको बताते हैं। बताइए इसका उत्तर कितना है, जल्दी से मुझे इसका बताइए। आप बोलेंगे सर ये एचसीएफ है हमारा, तो अगर हम एचसीएफ की बात करते हैं यहाँ पर तो एचसीएफ हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे सर यहाँ पर देखिए जीडी वाली किताब के बारे में हम आपको बता देते हैं। ये रहा हमारा जीडी वाला किताब का, ठीक है, ऑलरेडी इसके अंदर में लिंक है। जो आप मेरी अभी क्लास देख रहे हो ना लाइव, सब कुछ उसी के अंदर में मौजूद है, सब कुछ उसी के अंदर में मौजूद है मेरे भाई। देखिए यहाँ पे ये जो आपकी किताब है, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना है, जो हमारे ये सेशन हमारा अभी लाइव चल रहा है तो बस इस लाइव वाले सेशन पर आपको क्लिक करना है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी बच्चे इंक्वायरी कर रहे थे और अभी एक जो है पर्टिकुलरली एक कंपनी ने इसके ऊपर में ऑफर चला रखा है, तो इसलिए हमने सोचा बता दें। तो यहाँ पर देखिए नौ हज़ार तीन सौ पचास वॉचिंग नाउ है और मोर में जब आप क्लिक करोगे ना तो सब कुछ आपको मिल जाएगा। यूपी कांस्टेबल को मैथ्स के ऑर्डर करने के लिए अभी इस पर क्लिक करें तो यहाँ क्लिक करोगे तो आपको यूपी कांस्टेबल की किताब मिल जाएगी, जो कि नंबर वन बेस्ट सेलर है किसके अंदर में, पुलिस के एग्जाम्स में। और अभी ये आपको काफ़ी कम में मिल रहा है, अब इसकी रेट मेरे भाई कुछ समय में बढ़ जाएगी। अभी आप एक सौ चालीस के अंदर में आप इसको मंगा सकते हैं। ये भी अमेजन की तरफ से ऑर्डर अभी है। अगर आपको डिलीवरी चार्ज लग रही है तो आप किसी नए अकाउंट से मंगा लीजिए, किसी दोस्त से मंगा लीजिए जिसके पास में प्राइम मेंबर है, क्योंकि उसके बाद में जो है चंद स्टॉक इनके पास बचा हुआ है, उसके बाद में ये दो सौ साठ की बिकनी शुरू हो जाएगी, यानी अपना डबल हो जाएगा। ठीक है, तो दो सौ साठ में बिकनी शुरू हो उससे पहले आप अपने लिए मंगाइए और अपने समय को वेस्ट ना करें। एक दिन के अंदर में आपके पास ये किताब डिलीवर हो जाएगी। उसी तरीके से आप यहाँ पर जीडी का जो किताब है वो आप यहाँ पर दोनों जगह से मंगा सकते हैं, अमेजन से भी और बुकस्केप से भी। फिलहाल बुकस्केप पर इसके पास में ऑफर है और एक सौ पैंतीस रुपये के अंदर में बुकस्केप में मिल रहा है। फिर उसके बाद ये दो सौ साठ की यहाँ से भी हो जाएगी और एक सौ पैंतीस में विद डिलीवरी मिल रहा है। तो जीडी वाले बच्चों के लिए आज आज का उपहार है कि एक सौ पैंतीस रुपये के अंदर में वो इस किताब को मंगा सकते हैं। इसकी पहले जो प्राइस चल रही थी वन एटी नाइन के करीब में, एक सौ नब्बे रुपये में ये किताब बिकी है, अभी एक सौ पैंतीस में बिक रही है। और ये बच्चों की तरफ से, मतलब ये बुकस्केप वालों की तरफ से मेरे भाई ऑफर है बच्चों के लिए, तो इसीलिए हमने आपको बता दिया कि ऑफर चल रहा है, आप मंगा लीजिए। उसके बाद में दोनों अपनी अपनी प्राइस यानी दो सौ साठ पे आ जाएगी वापस से और फिर आपको जो है महंगा लगेगा। तो इसीलिए आज आज दोनों जगह पे ऑफर है, आप मंगा सकते हैं। ठीक है, फिर से रिपीट कर देता हूँ यहाँ पे, जो यूपी कांस्टेबल की किताब है वो अमेजन से मंगा लीजिएगा और जीडी की किताब हमारे दोनों लिंक से मंगा लीजिएगा। और ये सारा हमने आपके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहां से आप क्लिक करके ऑर्डर कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आ जाइए मेरे भाई, सेशन की शुरुआत करते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। ठीक है, आ जाइए। एचसीएफ हमसे कहा गया तो हमने कहा सर एचसीएफ निकालेंगे। एचसीएफ निकालेंगे तो ऊपर वालों का क्या निकालना है, महत्तम समावर्तक तीन सात और नौ का, और नीचे वालों का क्या निकालना है तो LCM निकालना है, यानी चार का, आठ का और यहाँ पर बीस का। ठीक है, अब अगर बात करते हैं यहाँ पर तो दोनों। देखिए किताब कैसी है बताने की जरूरत नहीं है, ऑलरेडी अमेजन पे नंबर वन पे चल रही है, जो कि आप लोगों ने ही बनाया है। आप उसके रिव्यू को पढ़ लीजिएगा, कमेंट को पढ़ लीजिएगा। इतना बोलेंगे पेपर में कम समय है, रिस्क मत लीजिएगा। सिर्फ एक ही सोर्स होगा मैथ्स का और वहीं से प्रैक्टिस करके अच्छे से जाइएगा, पूरे नंबर लाने की गारंटी हमारी होगी। हमारी जो क्लास है और आपकी जो किताब है, बस इतना दो करना और इसके अलावा कुछ भी नहीं, ठीक है। आ जाइए, तो एचसीएफ की अगर हम बात करते हैं तो तीन हो गया, सात हो गया, नौ हो गया। बड़ी से बड़ी संख्या जो सबको काट दे वो है वन। और LCM का मतलब यहाँ पर बड़ी से बड़ी संख्या जो सबसे कट जाए, तो चार और आठ में यहाँ पर आठ को उठाओ, आठ और बीस का मेरे भाई लो, तो ये तुम्हारा कितना है मेरे भाई, तो आठ। आठ का मतलब ये चार का कितना गुना है, तो दो गुना, और बीस का मतलब ये चार का कितना गुना है, तो पाँच गुना, यानी चार और चार दोनों जगह है, तो चार तुम्हारा LCM में आएगा, यहाँ का दो बच गया तो उसको उठा लो, और यहाँ का पाँच बच गया तो उसको उठा लो, यानी कुल मिलाकर जो है यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो चालीस, यानी वन अपॉन फोर्टी क्या होगा, करेक्ट आंसर होगा। Option number B for Baahubali बिल्कुल हमारा सही उत्तर है, आप इसे सही कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला सवाल जल्दी से इसका उत्तर बता दीजिए। तो ये सवाल अब हम आप लोगों के लिए छोड़ रहे हैं और इसका उत्तर आप लोग वीडियो के कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। ये सवाल मेरे भाई आप लोगों के लिए है, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। जो भी बच्चे मेरे भाई आराम से वीडियो देख रहे होंगे, बाद में इसका आंसर जो है वो कमेंट बॉक्स में दे दीजिएगा। और जो अभी देख रहे हैं वो स्क्रीनशॉट ले लें, वीडियो के खत्म होने के बाद में इसमें कमेंट में मेरे भाई बता दीजिएगा, ठीक है। अब आ जाइए यहाँ पर कुछ दो संख्याओं का यहाँ पर जो है थोड़ा सा समावेश हम लोग जानते हैं कि दो संख्याओं के बारे में जब भी बात हो तो एक तरीके से क्या-क्या कहानी हम उनके अंदर में कह सकते हैं, ठीक है। बहुत ही प्यारा कंसेप्ट आपको हम सिखाने जा रहे हैं, कंसेप्ट ऑफ टू नंबर। और ये जो दो नंबर का कंसेप्ट है ना, आप उसको मेरे भाई जो है तीन नंबर के अंदर भी लगा सकते हो। तो दो फॉर्मूले हमारे निकलते हैं और ये दोनों फॉर्मूले आपके यहीं से ईजाद होते हैं, समझिए। तो कंसेप्ट ऑफ टू नंबर्स की जब हम बात करेंगे तो हमारा क्या होगा, तो जैसे मान लीजिए कि मैं दो संख्याओं के बारे में बात कर रहा हूँ। पहली संख्या हमारी कौन सी है, तो पहली संख्या हमारी बारह है और बारह को हम कैसे लिखते हैं, तो दो का स्क्वायर इंटू तीन का पावर एक लिखते हैं। दूसरी संख्या मेरी भाई अठारह है, तो अठारह को हम यहाँ पर दो इंटू तीन का स्क्वायर लिखते हैं, ठीक है। मैंने यहाँ पर आपसे ये बात कहा कि एक का दोनों का जो है लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक लिखिए। तो जब आप इनका एचसीएफ लिखते हो तो एचसीएफ लिखते वक्त आप क्या बोलते हो, जो पावर हम कॉमन ले पाए, कितना कॉमन ले सकते हैं, तो यहाँ दो का एक पावर, और कितना ले सकते हैं, तो यहाँ पर जो है हमारे कितने लोगे, तो तीन के हमारे एक पावर ले पाओगे, यानी कितना हो जाएगा, तो छः हो जाएगा। और बात करेंगे हम LCM के बारे में, तो LCM हमारा क्या होगा, तो LCM का मतलब ये हो गया कि वो पावर जो दोनों के अंदर में मैक्सिमम हो, तो मैक्सिमम होने का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, तो बोलोगे सर दो का स्क्वायर इंटू यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो यहाँ तीन का स्क्वायर। अब हम आपको क्या बताना चाहते हैं जरा वो समझिए। हम आपको यहाँ पर ये बताना चाहते हैं कि देखिए यहाँ पर जब आपने एचसीएफ निकाला कितना हो गया छः, और यहाँ जब आपने LCM निकाला तो कितना हो गया चार इंटू नौ, यानी कितना हो गया मेरे भाई, तो यहाँ पर ये हो गया छत्तीस। अब आप थोड़ा गौर फरमाएंगे ना सही महीने में तो आपको पॉइंट नंबर वन पता चलेगा। पॉइंट नंबर वन जो पता चलेगा वो यहाँ पर क्या पता चलेगा, पॉइंट नंबर वन आपको ये पता चलेगा कि जो LCM होता है, जो LCM होता है तो LCM के अंदर में यहाँ पर क्या होता है, तो LCM के अंदर में मेरे भाई यहाँ पर एचसीएफ भी होता है और कोप्राइम फैक्टर भी होते हैं। मतलब कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जैसे मान लीजिए कि जो ये LCM है इसमें से एक बार आप LCM को, चलो ये अभी हटाओ, ये पॉइंट नंबर वन आप ऐसे हटाओ, पॉइंट नंबर वन आप ऐसे देखो कि पॉइंट नंबर वन में क्या बोलोगे, तो पॉइंट नंबर वन में सर जो संख्याएं हैं वो हमारी कितनी है, तो बारह इंटू अठारह। एक बार दोनों संख्याओं को मल्टीप्लाई करिए और दोनों को मल्टीप्लाई करके उनका प्रोडक्ट देखिए, तो बोलेंगे अट्ठारह इंटू दो छत्तीस और अट्ठारह कम अठारह एक दो सौ सोलह, यानी दोनों संख्याओं का प्रोडक्ट कितना आया तो दो सौ सोलह। और एक बार आप अपने एचसीएफ और एक बार LCM को अपना मल्टीप्लाई करके देखिए तो छह इंटू छत्तीस ये भी कितना आया तो दो सौ सोलह। यानी पॉइंट नंबर वन पर ये सिद्ध क्या हुआ, तो पॉइंट नंबर वन पे मेरे भाई यहाँ पर जो सिद्ध हुआ, जो पॉइंट हमारा निकल कर आया वो यहाँ पर ये निकल कर आया कि पहली और दूसरी संख्या का जो प्रोडक्ट होता है, पहली और दूसरी संख्या का जो प्रोडक्ट होता है वो बराबर होता है HCF इंटू LCM के। ये बात मेरे भाई जीवन भर आप लोग ध्यान रखना कि अगर हम कभी भी दो संख्याओं की बात करते हैं ना, तो यहाँ पर याद रखना दो संख्याओं के केस में, दो संख्याओं के केस में मेरे भाई product of two number is always equal to HCF into LCM. दो संख्याओं के केस में मेरे भाई यहाँ पर क्या होता है, तो दो संख्याओं के केस में यहाँ पर जो है कभी भी दोस्त यहाँ पर दो संख्याओं का प्रोडक्ट उनके HCF LCM के बराबर होता है। अब पॉइंट नंबर टू यहाँ पर क्या निकल कर आता है, जो कि और बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो हमारा LCM से संबंधित है कि जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर LCM लिया, ठीक है, तो LCM लिया तो हमने इसको दो का स्क्वायर इंटू तीन का स्क्वायर कहा, तो मैं दो का स्क्वायर इंटू यहाँ पर ये तीन का स्क्वायर है। अगर हम यहाँ पर इसको बड़े ही ब्यूटीफुल तरीके से तोड़े और इसके अंदर में से हम क्या निकालने की कोशिश करें, तो इसके अंदर में से मेरे भाई यहाँ पर हम छः निकालने की कोशिश करें, या दो का पावर एक इंटू तीन का पावर एक, तो दो के दो पावर को हम यहाँ ऐसे लिख सकते हैं, दो का पावर एक इंटू दो का पावर एक, तीन के पावर दो को हम तीन का पावर एक इंटू तीन का पावर एक हम लिख सकते हैं। अगर हम चाहें तो यहाँ एक दो का पावर एक तीन का पावर हम यहाँ पर लिख देंगे मेरे भाई, और जो बाकी पावर बच गए हम उनको यहाँ पर अलग तरीके से मेंशन कर देते हैं। अगले पांच मिनट मेरी बातों को आप सुन लोगे ना तो आपका बेनिफिट हो जाएगा, बहुत भला हो जाएगा। आप मेरी बात को समझो, बहुत कुछ आप जान जाओगे। अब ये वाली चीज आपकी क्या है, तो ये वाली चीज मेरे भाई यहाँ पर आप बोलोगे सर ये तो एचसीएफ है, क्या है तो एचसीएफ है, यानी आपको यहाँ पर क्या निकल कर आएगा, तो बोलोगे सर ये हमारा LCM हो गया, ये हमारा क्या हो गया तो एचसीएफ हो गया, और यहाँ जो संख्या बच जाती है ना ये हमेशा को प्राइम नंबर होती है। क्या होती है तो को प्राइम संख्याएं होती है।
ठीक है, क्या होती है फिर से बोलेंगे को प्राइम, मतलब इसके अंदर में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होता है। क्या होता है तो को प्राइम्स होते हैं। ठीक है, ये बहुत मजे की बात है यहाँ पे। यानी आप यहाँ पर बोलेंगे कि सर LCM जो होता है वो बराबर होता है एचसीएफ इंटू को प्राइम। अब उसमें भी एक और मजे की बात हम आपको बताते हैं। ठीक है, यदि आप अपने इस एचसीएफ से पहले वाले को प्राइम को गुना करो, यानी ये 6 है और 6 को 2 से गुना करो तो 6 इंटू दो कितना हो जाएगा मिश्रा जी, 12। और यहाँ पर इसी 6 को दूसरे वाले से गुना करो कितना हो जाएगा 18। और ये 12 और 18 देख लीजिए, यही वो दो संख्याएं थी। यानी कहने का मतलब एचसीएफ को पहले को प्राइम से गुना करेंगे तो पहली संख्या प्राप्त होगी, एचसीएफ को दूसरे को प्राइम से गुना करेंगे तो क्या होगी, दूसरी संख्या प्राप्त होगी। यानी ओवरऑल अगर हम समरी की बात करें, जो सारांश है हमारा, हमने वो क्या सीखा, तो सारांश में हमने यहाँ पर ये सीखा है कि गुरुजी बात ऐसी है, कभी भी कोई दो संख्याओं की बात करते हैं तो जो उनका लघुत्तम समावर्तक होता है वो बराबर होता है महत्तम समावर्तक इंटू एक्स और इंटू किसके, वाई के। यानी जहां पर क्या होते हैं तो where x and y are coprime to each other, जहां पर एक्स होगा और वाई होगा ये सारे क्या होंगे तो they are coprime to each other. यहाँ पे ये संख्याएं क्या होंगी तो यहाँ पर सह अभाज्य संख्याएं होंगी। ठीक है, अब अगर हम बात करेंगे तो अपने इस एचसीएफ को पहली वाली को प्राइम से जब आप गुना करेंगे तो आपको पहली वाली संख्या का ज्ञात होगा, अपने इस एचसीएफ को दूसरी वाली से गुना करेंगे तो आपको दूसरी वाली संख्या का ज्ञात होगा। तो ये सर हमारा हो गया पॉइंट नंबर वन। ठीक है, अब उसके बाद में यहाँ पर जो है पॉइंट नंबर टू क्या कहता है, तो पॉइंट नंबर टू ये कहता है कि आप पहली वाली को गुना करिए दूसरी वाली से तो आपको क्या क्या मिल जाएगा, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा LCM और इंटू कितना मिल जाएगा, तो इंटू हमारा एचसीएफ मिल जाएगा। अब इसके ऊपर में कुछ सवाल पहले हम देंगे और उसके बाद में तो हम आपको क्वेश्चंस करवाएंगे भाई, वो आप जान लीजिए यहाँ पे। ठीक है, तो आइए चलिए मेरे तरफ से कुछ सवाल आप लोग ले लीजिए। एक छोटू मोटू क्वेश्चन हमारा यहाँ पर ये है, ठीक है, कि कोई एक संख्या है यहाँ पर एचसीएफ हमारा क्या हो गया, तो एचसीएफ हमारा ये मान लीजिए, ठीक है, एचसीएफ हम मान लेते हैं कि 12 हो गया, ठीक है, और जो उसके को प्राइम नंबर हो गए वो दोनों के दोनों को प्राइम नंबर हमारे क्या हैं, तो दोनों के दोनों जो को प्राइम नंबर हो गए हमारे वो हमारे हो गए मान लीजिए दो हो गया और पाँच हो गया। तो सवाल नंबर एक यहाँ पर कि LCM कितना होगा, और सवाल नंबर दो यहाँ पर कि पहली संख्या कितनी होगी, और सवाल नंबर तीन यहाँ पे दूसरी संख्या कितनी होगी। जल्दी से मेरे भाई इसका उत्तर दे दीजिए आप लोग। ठीक है, समझिए कई बार ऐसा हो सकता है कि ये कोप्राइम शब्द ना इस्तेमाल करके ये बोल दे कि उन दोनों संख्याओं का अनुपात इतना है, तो यानी जो कोप्राइम होता है it means that is also called ratio. ठीक है, तो आप यहाँ पर क्या बोलेंगे, तो आप यहाँ बोलेंगे गुरुजी बात ऐसा है, सॉल्यूशन समझिए। सॉल्यूशन यहाँ पर क्या है, जो LCM होता है वो हमारा बराबर होता है किसके, तो एचसीएफ और इंटू यहाँ पर एक्स इंटू वाई के।
यानी कहने का मतलब क्या है, तो HCF हमारा कितना है तो 12 है, और बाकी इन दो को प्राइम नंबर को लिख लीजिए या उन संख्याओं का रेशियो कह लीजिए, बात हमारा एक ही है। तो 12 इंटू पाँच साठ इंटू दो कितना हो जाएगा, तो 120 हो जाएगा, ठीक है। पहली संख्या के बारे में बात है तो यहाँ पर इसको इसके साथ में गुना करिए, यानी क्या बोलेंगे, तो 12 को हम दो के साथ में गुना करेंगे तो ये हमारी पहली संख्या मिलेगी, और इसको इसके साथ में गुना करिए तो ये हमारा क्या मिलेगा, तो दूसरी संख्या मिलेगा। तो 12 इंटू पाँच हमारा 60 जो आएगा वो हमारा दूसरी संख्या आएगा, वही हमारा दूसरी संख्या कहलाएगा। तो यानी LCM कितना हो गया, तो 120, पहली संख्या 24 और दूसरी संख्या कितनी हो गई 60। ये जो कंसेप्ट है ना, ये कंसेप्ट सिर्फ दो संख्याओं में अप्लाई नहीं होता है, ये तीन में भी अप्लाई होता है, चार में भी अप्लाई होता है। हम आपको इसका जीता जाता एग्जाम्पल एक आपको दिखाते हैं जो आपके पेपर में पूछा गया था और शुरू में मैंने आपके लिए क्वेश्चन होल्ड पे करवाया था, वो यहाँ पर यही था। आप इस क्वेश्चन को गौर से देखिए, जीडी का ये सवाल है जिसको हमने आप लोगों के लिए होल्ड पे रखा था। ये देखिए यहाँ पे कहा गया था मेरे भाई यहाँ पर कि if the three number are in the ratio of three ratio five ratio seven, यानी ये इस अनुपात में है, तो जब ये अनुपात में होते हैं ना तो इसका मतलब ये क्या होते हैं, तो ये को प्राइम होते हैं। ये मेरे भाई क्या होते हैं, तो को प्राइम होते हैं, ठीक है। उनका जो हमारा LCM है तो LCM हमारा कितना होगा, तो 2415 होगा। LCM हमारा कितना होगा, तो 2415 होगा। What is the difference between the second number and first number, यहाँ पर इनका डिफरेंस कितना होगा। मैंने आपसे क्या कहा, तो मैंने आपसे यहाँ पर यह कहा, याद रखना तीन संख्याओं की बात है तो LCM बराबर हो जाएगा एचसीएफ, और हर एक संख्या के पास एक को प्राइम होगा, पहला का को प्राइम एक्स, दूसरे का को प्राइम वाई, तीसरे का जेड, मतलब हर एक संख्या का अपना रेशियो। अगर आपको पहली संख्या पता करनी है तो H C F into x पहली बताएगा, दूसरी पता करनी है H C F into Y बताएगा, तीसरी पता करनी है एच सी एफ इंटू क्या बताएगा, जेड बताएगा। आप उस संख्या को उस एक्स वाई जेड के साथ में मल्टीप्लाई करो, आपको अपनी संख्या का मेरे भाई जो है वो पता चल जाएगा। अब यहाँ पर गौर से देखिए जनाब फरमाइए, आप यहाँ पर देखिए LCM आपके पास में कितना दिया गया तो 2415, आपके पास में एचसीएफ तो दिया ही नहीं है, और यहाँ पर क्या दिया है तो एक्स वाई जेड का मान। कई बार उनको कोप्राइम शब्द से संबोधित किया जा सकता है और कई बार अनुपात जैसे शब्द भी दिए जा सकते हैं, इनका मतलब एक ही है। कोप्राइम भी कहता है मेरे तुम्हारे में कुछ कॉमन नहीं रहेगा, और रेशियो भी कहता है मेरे तुम्हारे में कुछ भी कॉमन नहीं रहेगा, तो बात तो वही है। यानी तीन इंटू पाँच इंटू सात, तो बोलोगे तीन इंटू पाँच इंटू कितना हो जाएगा सात। अब आप यहाँ पर काटना शुरू करें, सात इंटू पाँच पैंतीस, पैंतीस का तीन गुना एक सौ, यहाँ पर कितना हो जाएगा तो 35 का मेरे भाई तीन गुना आपका 105 हो जाएगा, ठीक है। 105 से काटो तो 105 से काटोगे तो पहले दो बार में कितना हो जाएगा 210, और 210 इसमें से निकाल दोगे 315 105 से मेरे भाई कितनी बार में, तीन बार में। तो एचसीएफ तुम्हारा कितना आ गया, 23 आ गया। एचसीएफ कितना आ गया, 23 आ गया। अब क्वेश्चन में क्या बोला गया, तो क्वेश्चन में बोला गया difference between second number and first number. याद रखिए दोस्तों मैंने आपको क्या बताया, मिश्रा जी बताइए, पहली संख्या पता करनी है, कैसे पता करेंगे, एचसीएफ को एक्स के साथ में गुना करेंगे, दूसरी एचसीएफ इंटू वाई, तीसरी एचसीएफ इंटू जेड। तो आप मुझे बताइए यहाँ पर एचसीएफ आपका कितना निकल कर आया, तो बोलेंगे सर तेईस। अगर मैं तेईस को यहाँ पर x के साथ में गुना करूं, मतलब किसके साथ में, तीन के साथ में, तो ये किसका पता चल जाएगा, तो बोलेंगे सर यहाँ पहली संख्या का। ठीक है, अगर मुझे दूसरी संख्या का पता करना है तो मैं अपने इस एचसीएफ को यानी अपने इस तेईस को किससे मल्टीप्लाई करूंगा, तो पाँच से। तो यहाँ पर क्या पता चल जाएगा, दूसरी संख्या का, यानी कितना हो जाएगा 115। अब इन दोनों का डिफरेंस जरा देखेंगे तो बोलेंगे सर डिफरेंस यहाँ पर देखिए, कई सारे लोग यहाँ पर क्या करते हैं, इसको मल्टीप्लाई करके ये निकालते हैं, इसको मल्टीप्लाई करके ये निकालते हैं। हम यहाँ पर देखो एक तरीका तो ये है कि तुम 115 में से इसको माइनस कर दो तो 31 और 15 कितना हो जाएगा, तो 46 हो जाएगा। Correct answer option number B दे दोगे। बट हम बोलेंगे ऐसा क्यों करते हो, क्यों करते हो समय की बर्बादी, ये बताओ ना। तुम्हें मेरे भाई यहाँ पर ये बात पता है ना, और क्या पता है कि सर ये सब फर्स्ट और सेकंड क्यों निकाल रहे हो, बिना फर्स्ट और सेकंड निकाले भी तो डिफरेंस हो सकता है, और कैसे हो सकता है वो समझो। आप यहाँ पर समझो मेरे भाई, ये जो संख्या है एचसीएफ आपका कितना निकल कर आया, तेईस निकल कर आ चुका है। ठीक है, x का मान कितना है, तीन है, y का मान कितना है, पाँच है, और ये कितना है हमारा सात है। तो पहली संख्या तेईस का तीन गुना और दूसरी संख्या तेईस के पांच गुना, तो तेईस के पांच गुना में से तेईस का तीन गुना घटा देंगे तो कितना बचेगा मिश्रा जी, तेईस का दो गुना, यानी कितना आ जाएगा छियालीस। बस मेरे भाई बात खत्म। यहाँ पे क्यों हम यहाँ पर उतना ज्यादा टेंशन लेने जाए, यहाँ पर ये बताइए तेईस के पांच गुना में से तेईस के तीन गुना को घटाना है तो यानी तेईस का क्या हो जाएगा दो गुना, वो कितना हो जाएगा छियालीस के बराबर। क्लियर है यहाँ पे, ठीक है। अब आ जाइए मेरे भाई सटीक सवालों पर चलते हैं, दो नंबर वाला केस समझते हैं और उसके बाद में जो है सभी सवालों को एक एक करके हम यहाँ पर जानेंगे, समझेंगे और सीखेंगे। ठीक है, और उसके बाद में आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से HCF LCM का और कंसेप्ट क्लियर होते जाएगा। ठीक है, आइए यहाँ पर सवाल कहा गया है find the product of the number whose HCF and LCM are इतना। दो संख्याओं का मेरे भाई गुणनफल प्राप्त करिए जिनका यहाँ पर महत्तम समावर्तक और लघुत्तम समावर्तक इतना है। और एक चीज आप भूल चुके हैं वो है वीडियो को लाइक करना। ठीक है, एक बच्चा कह रहा है भोजपुरी में बोलिए, तो बाबू लोगिन बात ऐसन बटे कि तहनी के खाली पढ़त रह लोगिन, ठीक बा, आप वीडियो के लाइक नहीं करत लोगिन। तो बात ऐसन बा कि तनी वीडियो के लाइक वाइक कर दो, बड़ा मेहनत लागेला पढ़ाओ में, बहुत मेहनत लागेला, ठीक बा ना, जान एकदम निकल के आ जाला लगातार तीन घंटा बोलला पर। हर दूसरा दिन हम डॉक्टर से देखा के दवाई खाते नहीं। तब ये बात पता नहीं वीडियो लाइक कर लो, तनी शेयर कर लो, कहाँ लेके दस हजार भेज के है ना जो मोटिवेशन बढ़ाओ चाहिए हमार।
तो वीडियो लाइक ही नहीं होकर शेयर करिए एक बार थोड़ा सा आप लोग, बाकी लोगों को नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, सवाल पे फोकस करें, समझने की चेष्टा करें, कोशिश करें। कल के दिन एक बात बताइए, अब आपका मान लीजिए यूपी के हैं आप, हरियाणा के हैं और बिहार में आपका ड्यूटी लग जाए, नहीं करिएगा। अब वहाँ का जो लोकल आदमी बिहार में ना जी बतियाएगा आपसे, भोजपुरी में ना बतियाएगा, क्या करेंगे बताइए। अब बाहर में जो लोग आते हैं बिहार से, यूपी से, कहाँ से, दिल्ली में जब आते हैं और यहाँ के जो बच्चे हैं या कोई लोग हैं हरियाणवी बोलते तो नहीं कोशिश करता है समझने का, ऐसे बोलता है थोड़ी यार भैया नहीं समझ में आया बताओ। अब डट जा बोलता है सीधा, बताओ ऑटो वाला हमको। एक दिन हम बचपन में जब शुरू शुरू में तैयारी करने दिल्ली में आए, ठीक है, तो यहाँ पे ऑटो वाला बोला सीधा डट जा। आप बोले डट जा का मतलब क्या होता है, डांट रहा है क्या भैया? तो बाद में पता चला कि हट जाओ। ऐसे ऐसे तो लोग हैं बताओ, तो हम सीखे ना भाई, तुम लोग भी सीख लो, थोड़ा एडजस्ट करो। <laughs> अनेकता में एकता भारत की विशेषता, तो यही वाली लाइन है। आ जाओ चलो, तो यहाँ पढ़ो इस सवाल को, जल्दी से बताओ। तो दो संख्याओं का गुणनफल ज्ञात करो जिनका LCM एचसीएफ इतना है, तो पहला इंटू दूसरा बराबर होगा यहाँ पर कितने के, तो यहाँ पर बोलेंगे सर ये एचसीएफ इंटू कितना हो जाएगा, LCM के हो जाएगा। तो अगर हम एचसीएफ की बात करते हैं ना भाई, तो एचसीएफ हमारा कितना है, तो गुरुजी आठ, और LCM कितना है चालीस। तो ये तो बहुआ वाला सवाल दे दिए हैं, क्या पूछ लिए आप हमसे बताइए। हम बोले चलो यही पूछ लिए, तुम इसी का उत्तर दो ना खाली पहले, फिर आगे बढ़ाएंगे लेवल, बता देना बाकी का भी, ठीक है। आ जाइए अब नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर बारह की बात कर लो भाई, क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर क्या है, क्या कहा गया है जरा पढ़िए, ठीक है। आइए अब क्वेश्चन नंबर बारह की बात करते हैं, क्या कहा गया। देखिए ऐसे तो हम हैं बिहार से, लेकिन आज मेरे पास जो है बिहार से ज़्यादा जो मेरे दोस्त हैं वो हरियाणा वाले हैं। अब बोलोगे सर ऐसा कब हुआ, तो हमारे कॉलेज टाइम पर हुआ, जब हम कॉलेज में पढ़ाई करते थे तो आ, मेरा रूममेट है अभिषेक राठी करके है, तो नजफगढ़ का है वो, और बाकी और भी काफ़ी सारे दोस्त हैं मेरे, कोई महेंद्रगढ़ के हैं, झज्जर के हैं, जिंद के हैं, और अलग अलग स्टेट के हैं। यूपी वेस्ट के काफ़ी सारे लोग हैं। आप अगर देखोगे जो इधर वेस्ट यूपी आपका पड़ जाता है, शामली हो गया आपका, बुलंदशहर हो गया, मुजफ्फरनगर हो गया, ठीक है, काफ़ी सारे दोस्त हैं हमारे। तो जो कॉलेज में हमारे जो दोस्त बन गए ना, वो सारे के सारे बन गए हरियाणा वाले, क्योंकि मेरे कॉलेज में हरियाणा के स्टूडेंट ज़्यादा थे और बिहार के जो है वो थे, लेकिन वो अदर स्ट्रीम में थे, केमिस्ट्री ऑनर्स में नहीं थे। हमने केमिस्ट्री ऑनर्स किया हुआ है, दिल्ली यूनिवर्सिटी से ही किया हुआ है, ठीक है। तो इसीलिए मतलब ऐसे समझ लो कि हमने जो तीन साल बिताए हैं अपने हरियाणा वाले दोस्तों के साथ में बिताया, खाना पीना सब वही खाया है, ठीक है। उनके साथ हम खाना खाने नहीं जाते थे, उनके साथ रोटी खाने जाते थे। मुझे अभी भी याद रहता है <laughs> जब भी समय होता था खाने का, नौ बजता था, तो हमेशा मेरा भाई पूछेगा, रूममेट पूछेगा, अभिषेक पूछेगा, अभिषेक भाई की आ, रोटी खावेगा, ठीक है। तो उनकी अपनी टोन होती है, अपनी थोड़ी सी जो है जाटो वाली रहती है, थोड़ी आ, कड़क टोन होती है यहाँ पे।
पहली बार उसके घर भी गया तो आ, मतलब <clears throat> पूछा लोगों ने कि आ, उसके घर वाले थे, रिलेटिव थे कि बेटा रोटी खावेगा? तो मैंने कहा कि माँ एक बात बताओ, खाली रोटी मिलेगा खाने को क्या, सब्जी वब्जी नहीं मिलेगा क्या, ये बताओ। कहते नहीं, खाना खाने को ही रोटी खाना बोलते हैं। हमने कहा चलो बहुत बढ़िया बात है यार। तो मैंने देखा अलग अलग कल्चर देखा यार, अलग अलग जगह का, मुझे बड़ा अच्छा लगा है, ठीक है। और बहुत अच्छा लगता है हर बच्चे के अंदर में। आज हम ऑफलाइन भी पढ़ाते हैं तो हरियाणा के ही बच्चे हो, यूपी के भी हो, बिहार के अदर स्टेट के भी हो, बड़ा एक आदर सम्मान से पैर भी छूते हैं डेली सुबह शाम, ठीक है। और एक अलग ही रेस्पेक्ट रहता है, बड़ा अच्छा लगता है। कई बार तो जब मैं गुस्सा हो जाता हूँ तो फिर मैं बोलता हूँ ठीक है अभी बताएंगे तुम्हें। <laughs> तो आप लोग कभी ऑफलाइन क्लास में पढ़ते तो माहौल वहाँ का पता चलता। खैर छोड़िए, आज बच्चों ने जैसे परेशान किया, हमने सीधे बाउंसर्स बुलाए क्लास में, हमने कहा खड़े हो जाओ, जहाँ जो बोले सीधा उठा के बाहर फेंको इसको, ठीक है। अगर शोर आई तो जहाँ का भी हो सीधा कम से कम दो तीन का तो मुँह हाथ फोड़ दो वहाँ पे। उसके बाद फिर एकदम क्लास में पेन ड्रॉप साइलेंट और तब पढ़ना शुरू किया। अब टॉपिक है भैया मेंसुरेशन, जबरदस्ती का हल्ला कर रहे हैं बताओ। तो कई बार प्यार से भी संभालना पड़ता है, कई बार डांटना भी पड़ता है। खैर आप लोगों से तो बहुत अच्छा लगता है, चलो <clears throat> मज़ा आता है जीवन में, ऐसे आनंद लेते रहना चाहिए। आप लोग भी हंसते रहा करो, खेलते रहा करो, पढ़ते रहा करो, जीवन में सब जरूरी है, ठीक है। चलो आ जाओ भाई, तो यहाँ पर जल्दी से इस सवाल का उत्तर बताओ और सेशन को लाइक करो। कहा गया है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक डेढ़ सौ और पच्चीस है, यदि उन संख्याओं में से एक पचास है तो दोनों संख्याओं का योग कितना होगा बताइए। किसी और का योग नहीं बन रहा, संख्याओं का योग बन रहा है। तो LCM and HCF of two number are 150 and 25, one of those number is 50, what will be the sum of both number. हमने कहा यार क्या सवाल है ये बताओ। LCM इंटू यहाँ पर याद रखना भाई, यहाँ पर क्या हो जाएगा तो पहली संख्या और गुणे यहाँ पर दूसरी संख्या बराबर हो जाएगा हमारे किसके, तो LCM और इंटू कितने के हो जाएगा तो एचसीएफ के हो जाएगा। यहाँ पर कहा गया है कि सर उनमें से एक संख्या 50 है, पहली मेरे भाई 50 है और दूसरी यहाँ पर एक्स है, और LCM एचसीएफ की बात करेंगे तो एक डेढ़ सौ हो जाएगा और यहाँ कितना हो जाएगा तो 25 हो जाएगा। 25 से अगर हम काटेंगे तो दो बार में और दो से हम काटेंगे तो यहाँ 75 बार में, तो x का मान कितना हो जाएगा तो 75 हो जाएगा यहाँ पे। तो क्वेश्चन में कहा गया दोनों संख्याओं का भाई सम बता दो, तो यहाँ पर पहली वाली संख्या कितनी है तो 50 है और दूसरी वाली कितनी है तो 75 है। अगर हम यहाँ जोड़ेंगे तो बोलेंगे सर 125 आएगा, जो कि हमारा क्या होगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन नंबर जो डी होगा वो हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा यहाँ पे, ठीक है। अब थोड़ा थोड़ा मेरे भाई फास्ट करते हैं सेशन को और आगे बढ़ते हैं क्योंकि बहुत सवाल हमारे बाकी हैं और सीखना हमें बहुत कुछ है, ठीक है। आइए चलिए, मुझे लगता है कि HCF LCM का बेसिक स्ट्रक्चर आप सीख चुके हैं, तो यदि मैं थोड़ी गति बढ़ाऊं तो उसमें आपको परेशानी नहीं होगी, ठीक है। आइए चलिए, अब ये सवाल क्या कहा गया पढ़िए। दो संख्याओं का LCM एचसीएफ का गुणनफल इतना है और इनके बीच का जो अंतर है वो हमारा इतना है, संख्या ज्ञात करिए। Product of LCM and HCF of two number are इतना, difference between is thirteen, find the number. यानी दो संख्या है तुम्हारे पास में, उन दो संख्याओं के आपस का अंतर कितना है तो तेरह है, और यदि उन संख्याओं के एचसीएफ को और LCM को मल्टीप्लाई करते हो तो कितना आता है अड़तालीस। ऐसे सवालों में अपने समय को बचाने के लिए अपने ऑप्शन का इस्तेमाल किया करिए।
अब यहाँ पर देखिए किन किन दो संख्याओं में तेरह का अंतर है, इसमें भी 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 तेरह का अंतर है। तो मेरे भाई तेरह का तो अंतर सब में है। लेकिन यहाँ पर सबसे मज़े की बात कि जब मैं उस सवाल के LCM को और जब मैं उस सवाल के एचसीएफ को या उन संख्याओं के इनको गुना करूंगा तो क्या आना चाहिए, तो अड़तालीस आना चाहिए। अब यहाँ पर मैं एक एक करके सारे ऑप्शंस आपको काटते हुए दिखाऊंगा। यहाँ पे देखो, जैसे मैं आपको सबसे पहले बात कह रहा हूँ कि अगर ऑप्शन नंबर सी होता तो ऑप्शन नंबर सी में मेरे भाई दस मौजूद है, तो LCM निकालते वक्त दस भी आता, दस आने का मतलब जीरो आता, और यहाँ मल्टीप्लाई करने पे प्रोडक्ट में भी जीरो होता, तो ये कभी उत्तर नहीं हो सकता है। समझ रहे हैं बात को लेके। आप एक काम करिए, दस का तेईस का LCM लीजिए, तीन सौ, दो सौ तीस आएगा, क्योंकि ये प्राइम नंबर है भाई, और ये प्राइम है और ये दस है तो दो सौ तीस आएगा। दो सौ तीस को गुना करने पर अड़तालीस हो सकता है, तो नहीं हो सकता है। आप यहाँ पर आइए, नौ और बाईस, ये आपका ग्यारह का मल्टीपल है, ग्यारह का मल्टीपल है तो इनमें से कोई भी ग्यारह का मल्टीपल होता है, LCM स्पेशली होता, लेकिन ये तो ग्यारह का मल्टीपल है ही नहीं, तो ये भी नहीं होगा। ये आप देखिए तो उन्नीस, ये आपका उन्नीस का मल्टीपल होता है, क्योंकि मैंने आपसे क्या कहा है, LCM नाम की जो संख्या होती है वो LCM नाम की संख्या में मेरे भाई वो एचसीएफ भी सम्मिलित होता है और बाकी बेचारों के दोनों को प्राइम नंबर भी होते हैं। तो अगर हम यहाँ गुना करें, जैसे इसको गुना करने पे पहली संख्या का प्राप्त होता है, इन्हें गुना करने पे दूसरी होता है, यानी LCM के अंदर दोनों संख्याओं के गुण मौजूद होते हैं। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर कि अगर ये संख्या बाईस है यानी ये ग्यारह से कट रही है, तो ये भी ये ग्यारह से कटती, और ग्यारह से कटती तो ये ग्यारह का मल्टीपल होता जो कि नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। वैसे उन्नीस है तो इसके अंदर भी उन्नीस होता, ये होता तो इसके अंदर भी होता जो कि नहीं है। तो कौन सा बच गया, तीन और सोलह। और नहीं यकीन है तो एक काम करिए, तीन और सोलह का मेरे भाई आप यहाँ पर LCM देखिए तो बोलेंगे सर LCM तीन और सोलह का अड़तालीस आएगा। और एचसीएफ देखिए मेरे भाई तो एचसीएफ हमारा कितना होगा, वन होगा, और दोनों को गुना करेंगे तो कितना आएगा, अड़तालीस। इस तरीके से यहाँ पर जो है आपको संख्याओं के साथ खेलना है, समझना है और जानना है। बिना लॉजिक के बात नहीं करना, हम एक पर्टिकुलर लॉजिक सीखेंगे उसका तब उत्तर देंगे, ठीक है। आइए चलिए यूपी कांस्टेबल का एक और प्यारा सा सवाल मेरे भाई क्या कहा गया है जरा पढ़िए। क्वेश्चन में कहा गया है दो संख्याओं का यानी HCF and LCM of two number are two and sixty, one of the number is fourteen more than the other, find the smaller number. बड़ा प्यारा सवाल है। क्वेश्चन में कहा गया है यहाँ पे कि दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक लघुत्तम समावर्तक इतना है, उनमें एक दूसरे की तुलना में इतने अधिक हैं। तो यहाँ पर यह बात ध्यान रखना कि जब भी आप यहाँ पर याद रखना कि LCM के बारे में सीखते हो तो LCM बराबर क्या हो जाएगा, तो LCM बराबर एचसीएफ इंटू हो जाएगा मेरे भाई को प्राइम नंबर यानी एक्स इंटू वाई, ठीक है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर LCM हमारा साठ है, एचसीएफ हमारा दो है और बाकी को प्राइम नंबर के बारे में यहाँ पर कहीं पर भी कोई बोध नहीं है, यानी ये हमारा कितना हो जाएगा तीस। इन दोनों को प्राइम को मल्टीप्लाई करने पे आएगा तीस, लेकिन यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा आपको फर्क पड़ेगा नहीं।
क्यों नहीं फर्क पड़ेगा हम आपको अभी और समझाएंगे। क्वेश्चन में कहा गया यहाँ पर कि one number is 14 more than other. इन दोनों संख्याओं में मेरे भाई जो डिफरेंस है वो कितने का है, 14 का है। अब ये पता करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो इसीलिए ऐसे सवालों को बेहतर है कि किससे जाना, ऑप्शन से जाना, वो ज़्यादा बहादुरी का काम होगा। आप यहाँ पर समझो, बोला गया मेरे भाई कि एक संख्या 14 ज़्यादा है दूसरी वाली से, एक संख्या क्या है 14 ज़्यादा है दूसरी वाली से, तो छोटी संख्या बताइए। मान लीजिए कि मैं यहाँ पर इसको छोटी संख्या मान रहा हूँ 4 को, तो दूसरी वाली से 14 ज़्यादा होगी, यानी वो कितनी हो जाएगी, तो 20 हो जाएगी, हो जाएगी कि नहीं। अगर ये छोटी संख्या है तो दूसरी से 14 ज़्यादा होगी, तो 14 नहीं सॉरी इसमें माफ़ करना है यहाँ पे, ये अगर छोटी संख्या है तो इससे 14 ज़्यादा यानी 18, इसमें 14 जोड़ दीजिए तो 20 हो जाएगा, इसमें 14 जोड़ दीजिए तो 19 हो जाएगा, और इसमें 14 जोड़ दीजिए तो 21 हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर समझिए हम एक एक करके बात करते हैं। बोला गया उन दोनों संख्याओं का एचसीएफ हमारा 2 है। यहाँ पर देखिए क्या ये दोनों का एचसीएफ आपका 2 है, तो बोलोगे हाँ सर ये भी हमारा 2 से कट रहा है, ये भी 2 से कट रहा है, हो सकता है। क्या ये दोनों संख्याओं का एचसीएफ 2 है? हाँ सर हो सकता है। क्या ये 2 से कट रहा है? नहीं हो सकता है। क्या ये 2 से कट रहा है? नहीं हो सकता है। अब उसके बाद कहा गया दोनों संख्याओं का महत्तम समावर्तक 60 है। ठीक है, क्या है मेरे भाई 60 है, LCM हमारा 60 है। तो अगर आप यहाँ देखोगे तो 4 और 18 का LCM हमारा 36 हो जाएगा, ये 4 का 9 गुना और ये 18 का 2 गुना, तो ये तो होगा नहीं, यानी ऑप्शन नंबर ए नहीं होगा। तो क्या होगा 20 और 60। ठीक है, बीस, बीस और 6 मतलब कि इन दोनों का जो LCM होगा वो हमारा कितना होगा, 60 होगा, यानी कौन सा ऑप्शन है तो ये है। तो भाई ऑप्शन जाया करो ऐसे सवालों को, मतलब ना कि ज़बरदस्ती इससे बनाने को लेकर, इसमें तुम्हें कष्ट होगा और कुछ नहीं होगा यहाँ पे। ठीक है, आ जाओ यूपी कांस्टेबल का 15 नंबर सवाल यहाँ पर क्या कहा गया, क्वेश्चन में कहा गया है HCF and LCM of two number is two and seventy two, bigger number दो ज़्यादा है twice of a smaller number, find the smaller number. Same तरीके से पीछे वाला क्वेश्चन हमारा कि यहाँ पर हमारे पास में एचसीएफ के नाम पर हमें कितना मिलेगा तो 2 मिलेगा, LCM के नाम पर मेरे भाई कितना मिलेगा तो बोला गया LCM के नाम पर जो है वो 72 मिलेगा। और यहाँ पर क्या कहा गया है तो बड़ी वाली संख्या, बड़ी वाली संख्या यहाँ पर जो है वो क्या है तो बड़ी वाली संख्या छोटी वाली के दोगुने से दो अधिक है, यानी कहने का मतलब छोटी वाली के दोगुने से कितना है तो मेरे भाई 2 अधिक है। छोटी वाली का दोगुना करके 2 जोड़ना होगा तो यहाँ पर जो है वो तुम्हें जो है बड़ी वाली संख्या मिलेगी। फाइंड द स्मॉलर नंबर, अगर यहाँ पर ये तुम्हारी छोटी वाली संख्या 4 है तो 4 के दोगुने में 2 जोड़ दो, 4 का दोगुना 8, 8 प्लस 2 जोड़ दो तो बड़ी वाली कितनी निकल के आ जाएगी, 10 निकल के आ जाएगी। यदि ये छोटी वाली है, 8 का दोगुना 16 जमा 2 कितना हो जाएगा 18, ये क्या हो जाएगा बड़ी वाला। यदि छोटी वाली है तो बोलोगे 6 का दोगुना 12 जमा 2 कितना हो जाएगा 14, ये बड़ी वाली। यदि ये छोटी वाली है तो 10 का दोगुना 20 जमा 2 कितना हो जाएगा 22, ये हमारा बड़ी वाली हो जाएगा।
ठीक है, यानी मैंने ऑप्शंस यहाँ पर लिख दिए हैं। अब कौन सी ऐसी संख्या, मतलब किनका यहाँ पर LCM जो है वो तुम्हारा एचसीएफ दो है, ठीक है। तो क्या यहाँ पर देखो तो ये इनका भी दो हो जाएगा, यहाँ पर इनका भी दो हो जाएगा, छः चौदह भी दो हो जाएगा, ये भी दो हो जाएगा। इसके आधार पर तो करना मुश्किल है, लेकिन LCM देखो बहत्तर, अब बहत्तर की बात करेंगे तो यहाँ पर ये अठारह और आठ इसी का बहत्तर आ रहा है। क्यों मेरे भाई, आप यहाँ पर समझिए ना, आप यहाँ पर बोलेंगे सर चार और दस का LCM मेरे भाई चालीस हो जाएगा, आप चालीस ले लीजिए, ये भी काट रहा है, ये भी काट रहा है। आप छः और चौदह की बात करते हैं, ये दो इंटू तीन है और ये दो इंटू सात है, तो दो इंटू तीन और दो इंटू सात में यहाँ पर दो और दो उठा लो मेरे भाई, और तीन उठा लो और सात उठा लो, तो सात इंटू तीन इक्कीस इंटू दो बयालीस ले लो, बयालीस लोगे इससे भी कटेगा, इससे भी कटेगा, बाईस और दस में तो ग्यारह का मल्टीपल है, तो ये तो आप दूर दूर तक चेक मत ही करो। यानी क्या फ़ायदा है आपके लिए आठ और अठारह, आठ और अठारह में अगर आप बहत्तर लेते हैं ना भाई, तो बहत्तर में ये आठ का नौ गुना और ये अठारह का चार गुना। तो सवाल में कहा गया था दोनों का LCM कितना है बहत्तर, और यही दो संख्या है जिनका LCM कितना है बहत्तर है। तो ऐसे सवालों को हम बाई ऑप्शन जाना पसंद करते हैं, वो हमारे लिए ज़्यादा अच्छा होता है। ठीक है, आज ये जीडी का एक छोटू मोटू सवाल जो आपके पेपर के लिए जो है वो इम्पोर्टेंट है, वो ध्यान रखना है। क्या है सवाल में ज़रा पढ़िए। क्वेश्चन में आपसे यहाँ पर क्या कहा गया पढ़िए। कहा गया है यहाँ पर कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक उनके महत्तम समावर्तक का 45 गुना है तथा लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक का योग 1518 है। यदि इन दो संख्याओं में एक को 16 से विभाजित किया जाता है तो भागफल 18 और शेषफल 9 प्राप्त होता है। दूसरी संख्या प्राप्त करो। ये एक बहुत ही अच्छे लेवल का बढ़िया सवाल है और ये नाइस क्वेश्चन है, लेकिन अभी आप लोगों का लेवल अभी इतना नहीं हुआ कि आप इसे बना पाए। यदि हम सात आठ दस सवाल और बना लेते हैं, उसके बाद में जब हम इसे बनाएंगे ना तो हमें समझ में भी आएगा। तो अभी उसको होल्ड पे रखते हैं, पहले हम दो चार सवालों के माध्यम से अपने लेवल को और बढ़ा लेते हैं तो हम उस सवाल को बनाएंगे। तो आइए चलिए सत्रह नंबर सवाल देखिए। यहाँ पर सत्रह नंबर सवाल क्या कहा गया पढ़िए। <clears throat> अब थोड़ा सा हम लोग नेक्स्ट टाइप पे मूव ऑन करते हैं और अगले सवालों को यहाँ पर देखते हैं क्या कहा गया है। क्वेश्चन में बोला गया what is the largest number that exactly divide 48, 92 and 140। यानी अब यहाँ पर जो है वो एचसीएफ और LCM का जो है मेरे भाई यहाँ पे, ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पर तो जो एचसीएफ हो गया, LCM हो गया, ठीक है, तो HCF LCM के वो सवाल जो डिविजिबिलिटी पर आधारित होते हैं या रिमाइंडर पर आधारित होते हैं, अब आपको यहाँ से वो सारे सवाल देखने हैं। यानी नंबर सिस्टम में जो डिविजिबिलिटी और रिमाइंडर वाला टॉपिक रहता है उसके कुछ टाइप ऐसे हैं जो HCF LCM के कंसेप्ट पे बनते हैं, हम उन्हें कैसे बनाएंगे ज़रा वो देखो। यानी वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जिसको अड़तालीस, बानवे और 140 को पूर्णतः विभाजित कर सकती है, वो सबसे बड़ी संख्या। यानी क्या करना है तो largest number that can exactly divide, एक ऐसी संख्या जो हर किसी को भाग करे। तो मेरे भाई एक बात बताना, मैंने क्या कहा था, जब भी सवाल में लार्जेस्ट, हाईएस्ट, ग्रेटेस्ट, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल होता है। क्या निकालते हैं? HCF निकालते हैं। यानी उस संख्या के बारे में अगर मुझसे पूछ लिया जाए कि वो संख्या जो सबको काट दे, तो यहाँ पर वो क्या कहलाती है? तो HCF कहलाती है। यहाँ पर देखिए ग्यारह कभी काट सकती है तो नहीं, चौदह कभी काट सकती है नहीं, ठीक है, बारह कभी नाइन्टी टू को काट सकती है नहीं, तो ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, तो क्या है? चार। चार से आप हर किसी को काट के देख लीजिए, सारी की सारी संख्याएं हमारी कट जाएंगी। आइए चलिए यहाँ पे, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जस्ट इसका उल्टा। यहाँ पे जब भी यहाँ स्मॉलेस्ट, लीस्ट या फिर छोटी से छोटी संख्या के बारे में बात हो तो इसका मतलब वो किसके बारे में बात होता है? तो LCM के बारे में। तो यहाँ सवाल कहा गया वह न्यूनतम संख्या ज्ञात करिए जो आठ, चौबीस और तीस से विभाज्य हो, जो आठ से भी कट जाए, चौबीस से भी कट जाए और तीस से भी कट जाए, तो क्या बोलोगे? LCM. कैसे लेते हैं सर? तो पहली बात यहाँ पर आठ है। अब देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन उठाना है, सर आठ कभी जीवन में डेढ़ सौ को काट पाएगा? नहीं काट पाएगा। आठ यहाँ पर कभी जो है साठ को काट पाएगा? नहीं काट पाएगा। तो आठ इसको भी काट पाएगा? नहीं काट पाएगा। यानी आठ इसको काटेगा, चौबीस भी इसको काटेगा, तीस भी इसको काटेगा, यानी कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर डी है। एक तो होता है कि यार अपना बेसिक मेथड से कैलकुलेट करना, तो वो हम बेसिक लगा के कैलकुलेट करेंगे। और दूसरा ये होता है कि भैया ऑप्शन देखना, भाई सब्जेक्टिव पेपर थोड़ी हो रहा है तुम्हारा, ऑब्जेक्टिव ही तो हो रहा है, तो क्या ऑप्शन को चेक नहीं कर सकते हो? ये बताओ, कर सकते हो बस, तो ऑप्शन को चेक किया करो पेपर में, क्यों समय वेस्ट करना है यहाँ पे। अब आ जाओ यहाँ पे, ये सवाल मेरे भाई जो मैंने कहा था कि डिविजिबिलिटी और रिमाइंडर वाला टाइप अब आपका शुरू हो जाएगा, ठीक है, वो यहाँ से आपका शुरू होता है। पढ़िए अच्छे से क्या कहा गया है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे साठ, एक सौ पैंतीस और दो सौ पैंतीस को विभाजित करने पे प्रत्येक स्थिति में समान शेषफल बचे। देखिए दो तरह के सवाल होते हैं, Find the largest number which divide, ठीक है, यहाँ पर sixty, one thirty five and two thirty five leave the same remainder in each case. अब यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, देखिए टाइप यहाँ पर वन क्या है और मेरे भाई टाइप नंबर यहाँ पे टू क्या है, ठीक है। ये आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझाना जरूरी है, नहीं तो पेपर में आप लोग लीपापोती कर देंगे और गड़बड़ करके चले आएंगे। दो तरह के सवाल बनते हैं और बच्चे यहाँ पर क्या समझते हैं कि सर दोनों जो सवाल है वो सेम है, ऐसा नहीं है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि जैसे मानो यहाँ पर एक संख्या है पैंसठ नाम की, ठीक है, दूसरी संख्या है पचपन नाम की और तीसरी संख्या है पैंतालीस नाम की। मैंने जब इसको भी एक बड़ी से बड़ी संख्या से डिवाइड किया, मैंने जब इसको भी एक बड़ी से बड़ी संख्या से डिवाइड किया, और मैंने जब मेरे भाई यहाँ पर जो है पैंतालीस को भी वो बड़ी से बड़ी संख्या से डिवाइड किया, तो हर एक स्थिति में मेरा जो रिमाइंडर आया है ना, वो हर एक स्थिति में रिमाइंडर मेरा सेम आया है। यहाँ भी रिमाइंडर आर है, यहाँ भी आर है और यहाँ भी आर है। एग्जामिनर बताता नहीं है, कई बार वो रिमाइंडर की वैल्यू दे भी देता है और कई बार वो रिमाइंडर का मान नहीं भी देता है।
कई बार वैल्यू दे देगा और कई बार नहीं भी देगा। वो ये बोल देगा रिमाइंडर पाँच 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 है, सात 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 है, आठ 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 है, नौ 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 है, वो रिमाइंडर का मान दे देता है। चलो इस क्वेश्चन को आसान बनाने के लिए मैं आप लोगों के लिए रिमाइंडर का भी मान दे देता हूँ। पाँच हो गया, यहाँ पर पाँच हो गया और यहाँ पर पाँच हो गया, तो बोलेगा यहाँ पर डी की वैल्यू क्या है। ये क्वेश्चन नंबर वन है तुम्हारा। अब क्वेश्चन नंबर जो टू बनता है, जो कि हम टाइप नंबर टू की बात कर रहे हैं, वो यहाँ पर क्या है, वो यहाँ पर थोड़ा उल्टा है। वो यहाँ पर ये है मेरे भाई कि वो बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो, वो बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जिसको अगर हम बारह से भी डिवाइड करें, जिसको उस संख्या को अगर हम पंद्रह से भी डिवाइड करें, या जिसको उस संख्या को अगर हम बीस से भी डिवाइड करें, तो उस केस में यहाँ पर जो रिमाइंडर है वो हर जगह सेम बचे। अब इस केस में मेरे भाई यहाँ पर क्या है, तो यहाँ पर चलिए इसको थोड़ा हम मिटा देते हैं और रिमाइंडर के जगह पे हम आर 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 लिख देते हैं ताकि आपको बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। दोनों में आपको डिफरेंस क्या दिख रहा है, क्या दिख रहा है मिश्रा जी बताइए। यहाँ पर मुझे जो है वो डिवाइजर पता करना है, यानी जो भाग कर रही है मुझे वो पता करना है, और यहाँ पर मुझे क्या पता करना है, जो भाग हो रही है। अब थोड़ा सा हम एचसीएफ और LCM की परिभाषा को याद दिलाते हैं। LCM क्या होता है, वो संख्या जो हर किसी से कट जाए, यानी ऐसी संख्या जो बारह से भी कट जाए, पंद्रह से भी कट जाए, बीस से भी कट जाए, यानी इस वाले केस में हम क्या पता करेंगे, LCM पता करेंगे। जो हर किसी से कट जाती है, जो हर किसी से भिक्षा ले लेकर बनी हुई है ना, तो उसी को तो हम LCM बोलते हैं। यानी अगर इस वाले सवाल को अगर आपको सॉल्व करना है, इस वाले कैटेगरी को आपको सॉल्व करना है, तो इस वाले कैटेगरी के लिए जो उत्तर आता है आपका, जो मेरे भाई आंसर आता है, वो यहाँ पर क्या होता है कि आप यहाँ पर क्या लीजिए, LCM लीजिए, किसका, बारह का, पंद्रह का और बीस का। और यहाँ पर बारह का, पंद्रह का और बीस का मेरे भाई आप यहाँ पर LCM लीजिए, और जो भी LCM आएगा उसके अंदर में क्या जोड़ दीजिएगा, तो रिमाइंडर जोड़ दीजिएगा। क्या जोड़ दीजिएगा, तो रिमाइंडर जोड़ दीजिएगा, शेषफल अपना जोड़ दीजिएगा। यदि मान लीजिए कि प्रत्येक स्थिति में आपका रिमाइंडर कितना है, प्रत्येक स्थिति में मान लीजिए कि रिमाइंडर आपका पाँच है, कितना है रिमाइंडर आपका पाँच है, तो आप यहाँ पर जो है बोलेंगे कि सर देखिए हमारा जो उत्तर आएगा बारह पंद्रह बीस, सब का LCM कितना होगा, तो साठ, और साठ में हम रिमाइंडर कितना जोड़ेंगे पाँच, तो ये हमारा हो जाएगा पैंसठ। और आप देख लीजिए पैंसठ को यदि आप इससे बारह से भाग करेंगे तब भी कितना बचेगा, बारह पच्चीस साठ, बचेगा कितना पांच। आप इस पैंसठ को पंद्रह से भाग कर लीजिए, पंद्रह चौके साठ, बचेगा कितना पांच। आप इस पैंसठ को साठ से भाग कर लीजिए, बीस का तीन गुना साठ, बटेगा कितना पांच। तो यानी जब उस संख्या के बारे में पूछा गया हो जो अलग अलग लोगों से कटती है, तो जो संख्या जो सबसे कट रही हो वही तो हमारी क्या कहलाती है, तो वही हमारी LCM कहलाती है। यानी ये जब टाइप टू की बात होती है, संख्या के बारे में पूछा जाता है, तो क्या निकालते हैं, LCM. अब आ जाइए मेरे भाई यहाँ पर टाइप नंबर वन में। यहाँ पर क्या बोला जाता है कि वो बड़ी से बड़ी संख्या पता करो जो डिवाइड कर रही हो, तो जो किसी को काट रही होती है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम यहाँ पर बोलते हैं HCF, highest common factor, महत्तम समावर्तक।
यदि मान लीजिए यहाँ पर रिमाइंडर के जगह पर क्या दिया गया हो, तो रिमाइंडर के जगह पर पाँच दिया गया हो, क्या दिया गया हो मेरे भाई, पाँच। तो दो तरीके से आप पता कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर बोलोगे कि गुरुजी बात ऐसा है कि सब में से आप यहाँ पर क्या करिए, तो सभी संख्याओं में से इसको घटा दीजिए। देखिए पैंसठ में से आप पहले जो है पाँच घटा दीजिए तो साठ आ जाएगा, पचपन में से पाँच घटा दीजिए तो पचास आ जाएगा, और यहाँ पैंतालीस में से पाँच घटा दीजिए तो चालीस आ जाएगा। और अब जो आ गया उसका क्या ले लेना है, तो एचसीएफ ले लेना है। जो आ गया है वो क्या ले लेना है सर यहाँ पे, तो उनका एचसीएफ ले लेना है। क्या लेना है, तो बोलेंगे सर एचसीएफ ले लेना है। यानी वो बड़ी से बड़ी संख्या जो हर किसी को काट दे वो कितना है, दस। और नहीं यकीन हो तो देख लो, दस से तुम भाग करोगे छह बार में साठ बचेगा कितना, पाँच। दस से भाग करके देख लो पचास बचेगा पाँच, दस से भाग करके देख लो चालीस बचेगा कितना, पाँच। ठीक है, तो ये हमारा तरीका हो जाता है। अगर भाग करने वाली संख्या का पता करना हो एचसीएफ निकालते हैं, जो भाग हो रही है वो पता करना हो LCM निकालते हैं। अब बोलोगे सर यहाँ तो रिमाइंडर दिया गया है सेम, यहाँ पे अगर मान लीजिए कि सेम रिमाइंडर ना दिया गया हो या रिमाइंडर की वैल्यू ना दी गई हो तो कैसे निकालेंगे। हमने कहा मेरे पास सबका इलाज है, ठीक है। जो आप एचसीएफ निकालते हो ना, तो जैसे मानो यहाँ पर एचसीएफ निकालने के मेरे भाई क्या क्या विधि है, मैं आपको यहाँ पर बड़ी बड़ी संख्या देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग पाए। यहाँ पर समझिएगा इस बात को लेकर। ये जैसे मान लीजिए कि मैंने आपको 135 लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पर मैंने कितना लिखा है, 360 लिखा है, और मैंने कहा ये दो संख्याओं का एचसीएफ पता करो। अब एचसीएफ निकालने के दो विधि हैं। विधि नंबर एक जो मैंने आपको शुरू में बताया था और विधि नंबर दो जो मैं आपको अब बताऊंगा, ठीक है। तो दोनों मेथड पहले बता देता हूँ। मेथड नंबर एक यहाँ पर क्या होता है, मेथड नंबर एक ये होता है कि हम 135 को प्रॉपर वे में लिखें, तो अगर हम इसको पाँच से काटेंगे तो पाँच से हम इसे कितनी बार में लिखेंगे, 27 बार में, ठीक है। और 27 हमारा क्या है, तो तीन का क्यूब है, यानी हम यहाँ पर लिख सकते हैं तीन का क्यूब इंटू कितना है, पाँच है। अब उसके बाद में अगर हम 360 की बात करें, 360 का मतलब यहाँ पर क्या हो गया, मैं थोड़ा डायरेक्ट आप लोगों के लिए लिख देता हूँ। देखो छः का स्क्वायर है मतलब दो का स्क्वायर इंटू तीन का स्क्वायर और यहाँ पर दो इंटू पाँच हो गया। तो हम यहाँ डायरेक्ट लिख देते हैं फैक्टराइजेशन, दो का पावर तीन इंटू यहाँ तीन का स्क्वायर और इंटू यहाँ पाँच का पावर एक। तो मेथड नंबर वन जो हम बचपन में करते थे वो हम यहाँ पर क्या करते थे दोस्तों, हम इसका फैक्टर बनाते थे, हम इसका फैक्टर बनाते थे और उसके बाद में यहाँ पर क्या करते थे, तो यहाँ पर एचसीएफ निकालने के लिए कॉमन देखते थे, ज़्यादा से ज़्यादा कॉमन कितना है। दो का यहाँ पर पावर ही नहीं है तो दो नहीं लेंगे, तीन के तीन पावर, तीन के दो पावर, कॉमन कितना ले सकते हैं, तीन के दो पावर, पाँच का एक, पाँच का एक, तो कॉमन कितना ले सकते हो, एक। यानी क्या बोलोगे, पैंतालीस इंटू नौ, देखो नौ इंटू पाँच कितना हो जाएगा, तो पैंतालीस हो जाएगा।
हो जाएगा मेरे भाई यहाँ पर, तो बोलोगे हाँ गुरुजी हो जाएगा। अब ये था मेथड नंबर वन, लेकिन फिर से वही बात, सिलेक्शन के लिए सिर्फ मेथड नंबर वन जरूरी नहीं है, मेथड नंबर टू भी होना चाहिए। अब मेथड नंबर टू क्या है, तो मेथड नंबर टू मेरे भाई यहाँ पर ये है कि जैसे आपने 45 या 135 लिखा और आपने क्या लिखा तो 360 लिखा, तो आप यहाँ डिफरेंस मेथड से जाइए। किससे जाइए मेरे भाई, तो डिफरेंस मेथड से जाइए, ठीक है। बोलोगे सर ये डिफरेंस मेथड क्या होता है, तो मैंने कहा अभी आपको समझ में आ जाएगा डिफरेंस मेथड क्या होता है। जब आप प्रॉपर वे में बना लोगे ना तब यहाँ पर समझ में आ जाएगा कि डिफरेंस मेथड क्या है और क्या नहीं है। तो यदि अगर हम बात करें यहाँ पर तो डिफरेंस मेथड में जो है यहाँ पे वो हमारा क्या हो जाएगा, तो हम बोलेंगे इन दोनों का अंतर लीजिए, तो 135 और 360 अंतर कितने का हो जाएगा, 225 का। अब यहाँ पर एचसीएफ जो होता है वो या तो ये खुद होगा, क्या ये इसको डिवाइड कर रहा है, तो बोलोगे नहीं ये संख्या सर इससे बड़ा है, कैसे डिवाइड करेगा। तो एचसीएफ जो होता है वो यहाँ पर या तो ये खुद संख्या होती है या इसको तोड़ दो। तो जब आप इसको तोड़ोगे, जैसे पाँच से भाग हो रहा है तो पाँच इंटू कितना हो जाएगा, तो पैंतालीस। तो एचसीएफ हमारा क्या होगा, तो एचसीएफ या तो ये खुद होता है और नहीं तो जब ये टूट रहा होगा तो उसमें बड़ी वाली संख्या होती है। अब 45 से भाग करके देखो तीन बार में और 45 से भाग करके देखो आठ बार में, इसका मतलब हमारा आंसर कितना होगा, तो 45 होगा। यानी डिफरेंस मेथड से भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। दो संख्याओं का अंतर ले लीजिए और इसके बाद में जो उनका अंतर आएगा मेरे भाई उनका आप क्या करिए, एचसीएफ ले लीजिए, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए क्या क्वेश्चन कहा गया, यहाँ पर वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करिए जिससे से 60, 135 और 235 को विभाजित करने पे प्रत्येक स्थिति में शेषफल सेम बचे। यानी 60 नाम की एक संख्या है, उसके बाद में 135 नाम की एक संख्या है और उसके बाद में यहाँ पर 235 नाम की संख्या है। एक मेरे पास बड़ी से बड़ी संख्या है जो सबको डिवाइड करती है, हर किसी को डिवाइड वो कर रही है और रिमाइंडर हर जगह मान लीजिए सेम दे रही है। अब यहाँ पर मेरे भाई जो रिमाइंडर है वो तो दिया नहीं है। तो पहली बात मैं आपसे ये सवाल मैं पूरे कमेंट बॉक्स में पूछना चाहूँगा, इसमें मुझे क्या निकालना है, एचसीएफ निकालना है कि LCM निकालना है, आप मुझे बताइए। आप बोलेंगे सर उस संख्या के बारे में बात हो रही है जो हर किसी को डिवाइड करे, इसका मतलब HCF, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। एक और तरीका आपको बताते हैं, जो भी संख्या दी गई है देखो ऑप्शन सारे के सारे उससे छोटे हैं, तो अगर सारे ऑप्शन उससे छोटे हैं तो इसका मतलब क्या निकालना है, एचसीएफ। समझना पड़ेगा आपको ये बात, सारे ऑप्शन जब छोटे हैं तो क्या निकालना होगा, एचसीएफ। अब यहाँ तो मैं डायरेक्टली बोल ही सकता हूँ यार काट के देख लो, बट मैं ऐसा काम कभी नहीं करूंगा। मैं बोलूंगा देखो यहाँ पर जैसे तुम्हारी पहली संख्या 60 है, उसके बाद में तुम्हारा 135 है, उसके बाद में अगली संख्या कितनी है 235।
पैंतीस है। आप इनका डिफरेंस लो, इन दोनों का डिफरेंस जैसे लोगे कितना आएगा पचहत्तर, इन दोनों का डिफरेंस लोगे कितना आएगा सौ, ठीक है। और आप इस डिफरेंस का भी डिफरेंस ले लो कितना आ गया पच्चीस। अब ज़रा मेरे भाई जब तुम्हारा ये पच्चीस आया ना, तुम पच्चीस से काट करके देख लो, क्या पच्चीस तुम्हारा यहाँ पर पचहत्तर को काट रही है? बिल्कुल। क्या पच्चीस तुम्हारे यहाँ सौ को काट रही है? बिल्कुल। यानी यहाँ आंसर कितना हो जाएगा twenty five is the correct answer. और अगर और क्रॉस वेरीफाई करना है तो पच्चीस से इसको काट करके देखो कितना तुम्हारा रिमाइंडर आएगा दस। पच्चीस से काट करके देखो पच्चीस का पाँच गुना एक सौ पच्चीस, रिमाइंडर कितना आएगा दस। पच्चीस से काट के देखो पच्चीस नवा दो सौ पच्चीस, रिमाइंडर कितना आएगा दस। क्या पच्चीस से काटने पे सबके रिमाइंडर सेम आ रहे हैं? तो बोलोगे हाँ गुरुजी आ रहे हैं, मतलब सही उत्तर कौन सा है? तो पच्चीस है। तो ये जो डिफरेंस मेथड होता है ना, जो तुम रीजनिंग में सीरीज के सवालों में लगाते हो ट्रिक को पता करने के लिए कि कौन सा ट्रिक अप्लाई हो रहा है, तो वो यहाँ लगाया जाता है एचसीएफ को पता करने के लिए। अंतर ले लिया, अंतर ले लिया, अंतर का भी अंतर ले लो, यदि ये अंतर दोनों को विभाजित कर रहा है इसका मतलब यही क्या कहलाता है, एचसीएफ कहलाता है। बुझे कि नहीं बुझे? आओ जल्दी से एक और सवाल यहाँ दिखाते हैं तुम्हें, तब तुम्हें समझ में आएगा। कई सारे तरीके होते हैं सवाल में पता करने के कि इसमें एचसीएफ पता करना है कि LCM. जैसे आप ये देखो, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे सैंतालीस पंचानवे इतना को विभाजित करने पे शेषफल समान बचे। सबसे पहला कोड वर्ड अगर ग्रेटेस्ट दिया है तो क्या निकालना होगा, एचसीएफ। दूसरा कोड वर्ड, जो संख्या हर किसी को डिवाइड करे तो वो सिंबलाइज करता है कि क्या निकालना है, एचसीएफ। तीसरा कोड वर्ड, यदि दिए गए ऑप्शन सारे के सारे छोटे हों दिए गए संख्याओं से तो क्या निकालना है, एचसीएफ। और कितने तरीके बताऊं बताओ। यानी यहाँ पर जो उत्तर होगा वो क्या होगा, सैंतालीस का, पंचानवे का और मेरे भाई एक सौ सत्तासी का, सबका हो जाएगा एचसीएफ। इन दोनों का डिफरेंस जरा लेना तो क्या बोलोगे, तो बोलोगे सर यहाँ पर अड़तालीस इनका डिफरेंस, इन दोनों का मेरे भाई डिफरेंस लेना तो क्या बोलोगे यहाँ पर 92 हमारा हो जाएगा। और इन दोनों का डिफरेंस कितना होगा तो बोलोगे सर चार हो जाएगा। अब यहाँ बताओ, यानी ये संख्या इसको भी काट रही है जी गुरुजी, क्या ये इसको भी काट रही है जी गुरुजी, तो आंसर कितना होगा, चार होगा। यही हमारा सही उत्तर होगा, बस बात खत्म। ठीक है, डिफरेंस का भी डिफरेंस जो दोनों को काट दे तो आंसर कितना होगा, चार होगा। समझ गए? कोई दिक्कत की बात यहाँ पे, कोई परेशानी की बात है तो बता दीजिए। ठीक है, चलिए आ जाइए। कई सारे बच्चे छह उत्तर दे रहे हैं, भाई मेरे छह तो हो ही नहीं सकता, इस बात को समझो। छह से अगर तुम तीनों को डिवाइड करोगे तुम्हारे रिमाइंडर कभी सेम ही नहीं आएंगे, करके देख लो। ठीक है, आ जाओ यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस नंबर सवाल, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023 का पूछा गया क्वेश्चन। क्या कहा गया है जनाब, जरा पढ़िए। कहा गया यहाँ पर the least number which when divided by इतना एंड इतना leave a remainder of 18 each case, वो संख्या क्या है। सबसे पहली बात लीस्ट नंबर का इस्तेमाल है, क्या निकालना है, LCM. दूसरी सबसे बड़ी बात, जो हर किसी से डिवाइड हो जाती है, यानी जो कट जाती है, यानी जो लोगों के भिक्षाओं से बनी हुई है, जिसको आके कोई भी काट के चला जाएगा, तो क्या कहलाएगी वो LCM. तीसरी सबसे बड़ी बात, दिए गए संख्याओं से ऑप्शन हमारे बड़े हैं तो क्या निकालेंगे LCM. तीन तीन तरीके हो गए यहाँ पे पता करने के।
तो यानी एक ऐसी संख्या जिसको अगर हम पंद्रह से भी डिवाइड करें तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, तो बोलेंगे गुरुजी आठ आ रहा है। एक ऐसी संख्या मेरे भाई यहाँ पर जिसको अगर हम मान लो तीस से भी डिवाइड करें तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, आठ आ रहा है। एक ऐसी संख्या मेरे भाई जिसको अगर हम पैंतालीस से भी डिवाइड करें तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, आठ। अब दो तरीके हैं जनाब, एक तो हमने आपको बेसिक से बताया और दूसरा हम आपको जो है मेथड से बताएंगे। तो जैसे मान लीजिए यदि आप इसका उत्तर चाहते हैं तो आप यहाँ बेसिक से समझिए क्या करना होगा, LCM लेना होगा, किसका, पंद्रह तीस पैंतालीस का। तो यहाँ पर हो जाएगा पंद्रह का, तीस का और यहाँ पैंतालीस का, और उसमें क्या जोड़ना होगा तो मेरे भाई रिमाइंडर को, और क्या जोड़ना होगा रिमाइंडर को। इनका LCM कितना होगा तो नब्बे। आप यहाँ देख लो नब्बे, पंद्रह से छः बार में, तीस से तीन बार में, पैंतालीस से दो बार में, और रिमाइंडर मेरे भाई कितना है तो आठ है। फटाफट यहाँ तो निकाल ही सकते हो ना, तो आंसर कितना आ जाएगा नाइन्टी एट। कौन सा ऑप्शन है तो ऑप्शन नंबर ए फॉर आओ कभी हवेली पे। कौन सा ऑप्शन है मेरे भाई तो ऑप्शन नंबर ए आओ कभी हवेली पे। अब बोलोगे सर ये तो आपने कहा कि बेसिक है, इसका मतलब आपके पास ज़रूर कोई ना कोई मेथड तो पता है, तो कौन सा मेथड पता है और वो कैसे बनेगा वो ज़रा बताइए। हमने कहा बिल्कुल मेरे भाई हम बताते हैं, आप निश्चिंत रहिए, आप वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए, ठीक है, लाइक कर देंगे तो हम बता देंगे। और अब दूसरा तरीका मेरे भाई क्या है, दूसरा तरीका अपना भाई ऑप्शन है। भाई ऑप्शन मेरे भाई दोस्त यहाँ पर क्या, लाइक करते रहिए आप लोग, लाइक मत भूला करिए, ठीक है। पता चलता है पढ़ने के बहाव में इतना बह जाते हैं कि लाइक करना भूल जाते हैं। महाराज बीस हज़ार लाइक पहुंचा देना था अब तक, कहाँ पंद्रह हज़ार पे अटकाए पड़े हुए हैं, ठीक है। तो आ जाइए अब दूसरा तरीका मेरे भाई हमारे पास है ऑप्शन। ऑप्शन में क्या है कि वो बोला गया है कि इन लोगों से भाग करने पर हमारा जो रिमाइंडर है वो हमारा कितना है, आठ है। अब इसमें भी दो तरीके हैं, पहला तरीका हम आपको बताते हैं, ठीक है। कई सारे यार तरीके पे तरीके हैं, तरीके पे तरीके, तरीके पे तरीके। यानी अगर मान लीजिए कि हम संख्याओं में से आठ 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 निकाल दें तो वो कट जाना चाहिए, कटना चाहिए मिश्रा जी। यहाँ पे मान लीजिए रिमाइंडर ही निकाल दिए तो संख्या कट जाएगा ना। इसमें से अगर मैं आठ निकाल देता हूँ तो ये हो जाता है नब्बे, इसमें से आठ निकाल देता हूँ तो हो जाता है एटी सिक्स, इसमें से मेरे भाई आठ निकाल देता हूँ पिछहत्तर, और इसमें से मेरे भाई अगर आठ निकाल देता हूँ तो एक सौ पाँच। अब यहाँ पर देख लीजिए ये मेरे पास चार ऑप्शन है। इन चारों ऑप्शन में ये हमारा पंद्रह से कट रहा है बिल्कुल, क्या ये पंद्रह से कट रहा है तो नहीं, क्या ये पंद्रह से कट रहा है बिल्कुल, क्या ये पंद्रह से कट रहा है बिल्कुल। उसके बाद तीस में, तीस का मतलब यहाँ ज़ीरो है, क्या इसके में ज़ीरो है तो हाँ जी, क्या इसके में ज़ीरो है नहीं, क्या इसके में ज़ीरो है नहीं, तो ये नहीं कटेगा। तो कौन सा ऑप्शन होगा, ए आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन होगा तो बोलोगे सर यहाँ पर ए आंसर होगा। यानी यदि सभी संख्याओं में से उनके शेषफल को निकाल दिया जाए, सभी संख्याओं में से मैंने उनके शेषफल को निकाल दिया है, तो जो भी बची हुई संख्या होगी वो पंद्रह से भी, तीस से भी और पैंतालीस से भी हर किसी से कट जाएगी। तो यहाँ पर जो है यही संख्या है जो पंद्रह तीस पैंतालीस से कट रही है, बाकी नहीं कट रही है। इसमें अब एक और तीसरा तरीका है, आप सीखो तो सही मेरे से, तरीके पे तरीका सीखो सवालों को उड़ाने के, लपेटने के।
आप यहाँ पर बोलोगे सर अब देखो जीवन का एक बड़ा महत्वपूर्ण बात हम आपको बता रहे हैं, याद रखना दोस्त, यहाँ पे जीवन में कभी भी कोई भी संख्या, कभी भी जैसे मानो कोई भी संख्या को तुम 9 से डिवाइड करते हो और 9 से डिवाइड करने के बाद जो भी तुम्हारा रिमाइंडर आता है, जैसे मानो कोई भी संख्या है n नाम की, अगर आपने उसको 9 से डिवाइड किया और रिमाइंडर मेरे भाई यहाँ पर कितना आ गया 2, या आपने उसको डिवाइड किया रिमाइंडर 3 आ गया, या आपने उसको डिवाइड किया रिमाइंडर 4 आ गया, तो याद रखना दोस्त यहाँ पर उस संख्या का डिजिटल सम भी कितना होगा, तो उस संख्या का डिजिटल सम भी उतना ही होगा जितना रिमाइंडर है, उतना ही होगा जितना रिमाइंडर है, उतना ही होगा जितना रिमाइंडर है, यानी इसका डीएस कितना होगा तो 2 होगा। यानी जीवन में कभी भी किसी भी संख्या को या तो 9 से या 9 के मल्टीपल से अगर हम भाग करते हैं तो उस संख्या का जो रिमाइंडर होता है वही उसका डिजिटल सम होता है। आप एग्जाम्पल ले लीजिए, हवा में बात हम क्यों करें, एक काम करते हैं, आप यहाँ पर आइए, चलिए मेरे भाई हम यहाँ पर जो है 22 को भाग करते हैं 9 के साथ में, तो 9 का दो गुना अट्ठारह बचेगा कितना 4, और इनको ज़रा जोड़ कर देखना कितना आ रहा है, 2 जमा 2 4। आपको लगेगा अरे हो सकता है तुक्का लग गया हो, तो ऐसे ही है। तो आप अपने मन का कोई भी एग्जाम्पल ले लो। चलो एक काम करते हैं, 65 ले ले भाई, इसमें परेशानी तो नहीं होगी। और एक काम करो, यहाँ पर 65 को तुम 9 के मल्टी 9 से ही भाग कर लो, तो यहाँ पर 9 का 7 गुना तिरसठ बचेगा कितना, तो बोलोगे सर 2 रिमाइंडर बचेगा। और इनको ज़रा जोड़ कर देखो तो 6 और 5 कितना होता है 11, और इसको जोड़ के देखो तो कितना आएगा 2। यानी इतना जान लो कि दुनिया में कभी भी किसी भी संख्या को यदि आप 9 से भाग करते हैं तो सर जो उसका रिमाइंडर होता है ना वही उसका डिजिटल सम भी होता है, जो उसका रिमाइंडर होता है वही उसका डिजिटल सम होता है। आपको यहाँ पर कहा गया कि n नाम की संख्या है, आप उसको 45 से भाग कर रहे हो तो रिमाइंडर आपका कितना आ रहा है, तो रिमाइंडर आपका 8 आ रहा है। यानी अगर रिमाइंडर 8 है ना तो ये दूसरा n का डिजिटल सम भी कितना होगा तो 8 होगा, क्योंकि दुनिया के किसी भी संख्या को तुम 9 या 9 के मल्टीपल से भाग कर लो, जो रिमाइंडर आएगा वही उसका डिजिटल सम आएगा। अब डिजिटल सम का मतलब बस जोड़ना है, तो यहाँ पर देखिए 9 काट दीजिए, डिजिटल सम कितना 8, 9 काट दीजिए, डिजिटल सम कितना 4, ठीक है। आप यहाँ 8 और 3 1 11 को जोड़ लीजिए, 2 आता है, 3 1 4 1 5, डिजिटल सम किसका 8 है, 1 8 है। तो भाई और कितने तरीके बताएं तुम्हें, बताओ, बेसिक मेथड <laughs> ठीक है, और कितने तरीके जानोगे, और बताएं एक आधा बताओ यहाँ पे। आह चलो आ जाओ भाई। अब यहाँ पर देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहा गया है, अगला सवाल यहाँ पे छोटू मोटू सवाल, the least multiple of 7 which leaves a remainder of 4 when divided by 6, 9, 15 and 18। यानी अब ये देखो एक यहाँ पर एक ऐसी संख्या है मेरे भाई जिसको अगर हम छः से भाग करें, एक ऐसी संख्या है यहाँ पर, ठीक है, मतलब हम उसको अगर छः से भाग करते हैं, हम उसको नौ से भाग करते हैं, हम पंद्रह से भाग करते हैं, हम उसको अठारह से भाग करते हैं, हम किसी से भी भाग कर ले, रिमाइंडर कितना आएगा, चार आएगा। और इसके साथ साथ मेरे भाई वो संख्या किसकी मल्टीपल भी होनी चाहिए, सात की। अब भाई देखो बेसिक से हो गया, ठीक है, हम बता देंगे बेसिक से कैसे बनेगा, लेकिन तुम्हें अभी ताज़ा ताज़ा हम क्या सिखाएं कि नौ से भाग करने पर जो भी रिमाइंडर आता है उस संख्या का डिजिटल सम भी कितना होता है, उतना ही होता है। क्यों मिश्रा जी, होता है कि नहीं होता है? आज सिखाएंगे ना उनको फ़ोन पे ये बात, बोल दीजिएगा क्लास में देखे थे सर से सीखे थे यहाँ पे, ठीक है। अपना क्रेडिट नहीं लेना है, समझ रहे हैं ना बात को लेके, <clears throat> कोई बात नहीं, ले लीजिएगा, मामला कहीं बन जाए तो बिन जाता है तो बढ़िया बात होता है। आ जाओ यहाँ पे। तो हमने कहा कि कोई संख्या जैसे मानो नौ से भाग करने पर भी रिमाइंडर हमारा चार बन रहा है, जैसे मानो कोई संख्या है नौ से भाग किए तो रिमाइंडर हमारा कितना बन रहा है, तो चार बन रहा है, तो ये संख्या का डिजिटल सम भी कितना होगा, चार। अब ज़रा देखते हैं कौन सी ऑप्शन का डिजिटल सम चार है, तो बोलेंगे सर छः और तीन नौ खत्म, कितना बच गया, तो चार, सात तीन दस और एक ग्यारह को जोड़ोगे तो दो आएगा, ठीक है, सात और तीन दस, दस और पाँच पंद्रह को जोड़ेंगे तो छः आएगा, पाँच और तीन आठ। कौन सा ऑप्शन है सर? ये वो लाइन में उड़ा दीजिए, ऑप्शन नंबर सी, यहाँ सॉरी ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं, ऑप्शन नंबर ए आंसर है, एक लाइन में उड़ा दीजिए। क्या जरूरत है यार पूरा मेथड लगाने की जब तुम्हारे पास ऐसे ऐसे खतरनाक अप्रोच हो। अब बोलोगे सर अगर मान लीजिए दो ऑप्शन का डिजिटल सम चार होता तो, अरे ठीक है तुम्हारी बात मान लिए दो ऑप्शन का डिजिटल सम चार होता, इतनी भी किस्मत तुम्हारी खराब नहीं ना होती कि तुम्हारा दोनों ऑप्शन जो है वो सात से कट जाता। ज़रा सवाल में ये भी पढ़ लो ना यार कि ये बोला है लीस्ट मल्टीपल ऑफ सेवन, इसका मतलब जो भी ऑप्शन होगा तुम्हारा जो है वो सात से कटेगा, यानी सात से भी कटना है उसको, उसका डिजिटल सम भी होना है चार। मेरे भाई कई सारी मजबूरियाँ है ना बेचारे के पास में, तो इसीलिए कौन सा होगा, तो ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर। अब बोलो क्या इसका बेसिक जानना है, कमेंट में बता दो, अगर बेसिक जानना है तो बता देंगे। बताओ भाई, बताओ भाई, बेसिक जानना है? <laughs> मैं बोलोगे गुरुजी शुरू तो किए थे बउआ लेवल पे, उड़ा रहे हैं आप, उड़ा कुछ भी नहीं रहे हैं, असल में अब उस लेवल पे आ गए हैं जो आपको सिखाना था। हमारा तरीका ही यहाँ पर यही होता है, शून्य से उठाएंगे शिखर तक ले जाके छोड़ेंगे, ठीक है। कुछ कहते हैं नहीं, कुछ कहते हैं हाँ। भैया काहे ला कंट्रोवर्सी करोगे आपस में, बता देते हैं, पता चले एक दूसरे का सर पूछना शुरू कर दो। चलो भाई देख लो यहाँ बेसिक कैसे होगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात, जब भी हम यहाँ पर ऐसे सवालों की बात करते हैं जहाँ पर कहा जाए कि लीस्ट मल्टीपल ऑफ सेवन, तो यहाँ जब मल्टीपल जैसे शब्दों का इस्तेमाल हो या लीस्ट जैसे शब्दों का इस्तेमाल हो तो समझ जाइएगा कि LCM लेना है। हालांकि बेसिक जानना इसका ज़रूरी है आप लोगों के लिए, बहुत फ़ायदेमंद है। तो आप यहाँ पर बोलेंगे सर देखिए हमें यहाँ पर LCM लेना है और LCM किस किस का लेना है, तो हमें छः का लेना है, नौ का लेना है, पंद्रह का लेना है और अठारह का लेना है। और इसके LCM के मल्टीपल से अभी बताएंगे मल्टीपल क्यों मैं कह रहा हूँ, इसके LCM के मल्टीपल में क्या जोड़ना है, तो इसके LCM के मल्टीपल में रिमाइंडर जोड़ना है। बोलोगे पहले तो जो आप बताए थे वो खाली इतना बोले थे LCM में रिमाइंडर जोड़ देना, अब इसमें इतना आप काहे कर दिए कि LCM के मल्टीपल में रिमाइंडर। हम बोले सब्र करो, सब बताएंगे, पेशेंस रखो यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पर मेरे भाई क्या है, तो इन सब का LCM जब लोगे ना तो तुम्हें नब्बे मिलेगा। ये सब का LCM कितना आ जाएगा, तो नब्बे आ जाएगा। नब्बे के मल्टीपल से कितना ज़्यादा, तो नब्बे के मल्टीपल से तुम्हारा जो रिमाइंडर है वो चार ज़्यादा। बोलोगे काहे सर आप नब्बे का मल्टीपल लगा रहे हैं, इसीलिए लगा रहे हैं मेरे भाई क्योंकि तुम्हें जो है यहाँ पर n की वैल्यू हर बार अलग अलग बदलनी है और बदल करके देखना है कि किस मान पर यह संख्या सात से कट रही है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मान लीजिए कि तुमने n का मान वन लिया, अगर n का मान मेरे भाई वन लिया तो ये संख्या कितनी बनेगी, 90 इंटू वन प्लस फोर कितना हो जाएगा, 94। और ज़रा तुम 94 को सात से काट करके देखो, सात एकम सात और ये 24 कटेगा नहीं, इसका मतलब 94 भी वो उत्तर नहीं है। अब और उसी तरीके से मेरे भाई n का मान जैसे मानो दो लोगे नहीं कटेगा, देखो दो भी लेको तुम कट लो, यहाँ पे लो दो लो, तो नब्बे का दो गुना एक सौ अस्सी और चार एक सौ चौरासी। मिश्रा जी उनकी कसम बताइए यहाँ पर ये सात से कटेगा, जल्दी से बताइए। बोलेंगे नहीं कटेगा सर, सात का दो गुना चौदह और चौवालीस नहीं कटेगा। ऐसे ही हम यहाँ पर जो है n का मान जब फोर लेते हैं तो नौ इंटू चार छत्तीस, तीन सौ साठ, तीन सौ साठ और चार चौंसठ, तीन सौ चौंसठ, इसको काट करके देखो कटेगा। बोलोगे सात का पाँच गुना पैंतीस और एक और चार चौदह, जी हाँ सर कट जाएगा, यानी n बराबर चार सेटिस्फाई कर गया। और n बराबर चार सेटिस्फाई कर गया तो वो संख्या कौन सी थी सर, तो तीन सौ चौंसठ थी, तो ये कट गया। यानी आपको दोनों चीज़ें जाननी ज़रूरी है। आपको यहाँ डिजिटल सम वाला भी कंसेप्ट ज़रूरी है और आपको ये भी ज़रूरी है कि सर जब भी ऐसा ये वाला लाइन आ जाए ना मल्टीपल ऑफ सेवन और ये सब ड्रामेबाजी चले, उस केस में LCM के मल्टीपल में रिमाइंडर को जोड़ना होता है, ठीक है। आ जाओ भाई, चलो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, तेईस नंबर सवाल दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का। वह सबसे बड़ी संख्या जिससे 275 और 146 को विभाजित करने पे क्रमशः पाँच और शेष जो है हमारा बच जाता है। ऐसे सवालों में तो यार ऑप्शन उठा लिया करो। बड़ी से बड़ी संख्या देखो, greatest number by which this number are divided. अब यार पंद्रह इसको जब भाग करेगा, देखो वो बड़ी संख्या जब तुम दो को यहाँ जो है डी, रिमाइंडर कितना, मैं इसको बेसिक और ये सारा बता देता हूँ। तो आप बोलोगे सर देखिए दो सौ पिचहत्तर से भाग, यहाँ देखो वो संख्या जो इसको भाग करे तो रिमाइंडर कितना आए तो पाँच आ जाए, और यहाँ पर जब 146 को भाग करें तो रिमाइंडर कितना आ जाए तो छः। एक तो मेरे भाई आपके पास में ये है, आपके पास में ऑप्शन कि आप ऑप्शन का इस्तेमाल करो। जैसे आप इसको 15 से डिवाइड करके देखो, 15 का एक गुना 15, उसके बाद में आपके पास में 125 आएगा, 15 अठे 120, रिमाइंडर बचेगा 5। और अगर आप 15 से इसको डिवाइड करते हो तो 15 का 9 गुना 135 होता है, और 135 मेरे भाई यहाँ पर जो है 11 बचेगा, तो यहाँ दे रहा है 6, मतलब ये ऑप्शन नंबर नहीं होगा। अगर हम 10 से भाग करें तो यहाँ रिमाइंडर हमारा 5 आएगा, और 10 से भाग करें तो 6 आएगा, तो 10 हो सकता है। तो एक तो हम बाई ऑप्शन यहाँ पर जा सकते हैं, और दूसरा क्या जा सकते हैं, अपने तरीके जो मैंने आपको सिखाए थे कि जब भी ऐसे ग्रेटेस्ट जैसे शब्द इस्तेमाल हो, हाईएस्ट जैसे शब्द इस्तेमाल हो, इसका मतलब होता है एचसीएफ निकालना है। तो क्या करोगे, पहले इसमें से तुम घटाओ, दो सौ पिचहत्तर में से यहाँ पर पाँच घटाओ तो दो सौ सत्तर आ जाएगा, और इसमें से तुम इसे घटाओ तो एक सौ चालीस आ जाएगा। अब इन लोगों का क्या निकालना है, एचसीएफ। एचसीएफ निकालने का मतलब इनका डिफरेंस लो मेरे भाई, यहाँ पर इनका डिफरेंस कितने का होगा, तो बोलोगे सर एक सौ तीस का होगा। अब एक सौ तीस को तोड़ोगे तो तेरह इंटू दस, या तुम यहीं से देख लो ना मेरे भाई कि यहाँ पर इन इसमें से कौन सी ऐसी संख्या है जो दोनों को काट देगी, कौन सी ऐसी संख्या है, तो दस ऐसी संख्या है, दस इसको भी काट रही है और दस इसको भी काट रही है। तो सिंपल ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। सेम तरीके से एक और सवाल है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात करो जो इतना और इतना से विभाजित होने पर इतना इतना दे। तो ये सवाल हम उम्मीद करते हैं कि ये आप लोग बना लेंगे और इसका आंसर जो है आप लोग कमेंट बॉक्स में दे देंगे। ठीक है, सीधा सीधा ऑप्शन का इस्तेमाल करेंगे, उस ऑप्शन से डिवाइड करके दोनों को देखेंगे यहाँ पे, और उसके बाद में क्या करेंगे, नहीं तो एक तरीका डिवाइड करके चेक कर लो, और दूसरा तरीका इसमें से घटा दो और इसमें से इसको घटा दो, और दोनों संख्याओं का डिफरेंस मेथड से क्या ले लो, तो एचसीएफ ले लो। बहुत शानदार भाई, उम्मीद करते हैं आप लोग इसका उत्तर देंगे। ठीक है, आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात यहाँ पर करते हैं। अगला सवाल सेम तरीके से देखते हैं। अब देखो यहाँ पर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का छोटू सा सवाल। एक कहती हैं सर बहुत मजा आ रहा है, चलिए बहुत बढ़िया बात है, मजा आ रहा है, तो ऐसे ही मन लगाकर आप लोग पढ़िए और अपने सपनों के मुकाम को हासिल करिए। इस बार जो आपने यूपी में दरोगा बनने का सपना देखा है, कांस्टेबल बनने का सपना देखा है, जीडी का पेपर निकालने का सपना देखा है, ये सपना आपका इस इक्कीस दिन इक्कीस मैराथन से पूरा हो। हम भगवान से सुबह शाम यही कामना करेंगे कि आज जितने बच्चे हमारे, जितने भाई बहन हमारे, जितने दोस्त हमारे जो है ये सीरीज देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, भगवान उनका भला करे, ठीक है, और उनका सिलेक्शन दिलाए, उनको उनके मुकाम तक पहुंचाए। ये हमारे दिल से दुआ होती है, हर वक्त होती है, हर वक्त रहेगी। बस आप मेहनत करो, प्रयत्न करो, यकीन मानो सफलता आपको मिलेगी। यकीन मानिए कि आप बहुत ऊंचाइयों पर जाएंगे। बस ऐसे ही लगन के साथ मेहनत करते रहिए। जितने एनर्जी के साथ में हम यहाँ पर आप लोगों को पढ़ाते हैं, उतने ही एनर्जी के साथ में आपने जो है अपने आप के लिए ईमानदार रहिए और मेहनत करते रहिए, बहुत आगे जाएंगे आप लोग।
ठीक है, वह सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 15, 17 और 19 से विभाजित करने पर 4, 6 और 8 का रिमाइंडर हमारा बचता है। अब ये सवाल, ठीक है भाई, <clears throat> बढ़िया तरीके से हम इसे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सभी ऑप्शंस को एक बार 15 से डिवाइड करके देख लो कि इसमें 4 बच रहा है, एक बार 17 से डिवाइड करके देख लो कि इसमें 6 बच रहा है, और एक बार यहाँ 19 से डिवाइड करके देख लो कि इसमें 8 बच रहा है, वो तुम्हारा आंसर हो जाएगा। तो एक तो बाई ऑप्शन जाके तुम चेक कर सकते हो और दूसरा मेथड वो भी हम बता देते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर क्या हो गया, आपसे यहाँ पर यह कहा गया एक ऐसी संख्या का पता किया जाए जो मेरे भाई 15 से डिवाइड होगा तो रिमाइंडर हमारा कितना देगा, तो रिमाइंडर हमारा 4 देगा। एक ऐसी संख्या मेरे भाई यहाँ पर जो किससे डिवाइड होगा, 17 से, तो रिमाइंडर हमारा कितना देगा, तो 6 देगा। एक ऐसी संख्या यहाँ पे जो हमारा क्या होगा, तो बोलोगे सर 19 से डिवाइड होगा तो रिमाइंडर कितना देगा, 8। अब आप बोलोगे सर सेम रिमाइंडर वाले में तो आप बड़ा खुश हो रहे थे और बता रहे थे, इसका क्या पोजीशन है। तो एक तरीका तो मैंने बता ही दिया कि ऑप्शंस को यूज करके देख लो। दूसरा, इसमें रिमाइंडर सेम नहीं होता है लेकिन डिफरेंस जरूर सेम होता है। मिश्रा जी आप यहाँ पर देखिए 15 से 14 को माइनस करिए, 15 में से 4 माइनस करिए, डिफरेंस कितना आया 11। 17 में से 6 को माइनस करके देखिए डिफरेंस कितना आया 11। 19 में से 8 को माइनस करके देखिए रिमाइंडर कितना आया 11। तो यहाँ 11 का डिफरेंस आ रहा है जो कि हर जगह पर क्या है, सेम है। तो यदि अगर हम बाई मेथड जाएंगे तो आंसर निकालने के लिए क्या करेंगे, आंसर निकालने के लिए हम इनका LCM लेंगे। कौन कौन सी संख्या का, तो 15 का, 17 का और 19 का। ठीक है, सारे मेरे भाई एक दूसरे से को प्राइम है। और LCM लेने के बाद अगला कदम यहाँ पर क्या करेंगे, तो इनका LCM लेने के बाद में इनके डिफरेंस को घटा देंगे। रिमाइंडर को जोड़ते हैं और डिफरेंस को मेरे भाई घटाते हैं। तो यदि अगर हम इनके LCM की बात कर रहे हैं मुन्ना, LCM मल्टीप्लाई करके देख लो। हालांकि एक बात बताऊं, सारे यहाँ पर ऑप्शंस के तुम्हारे यूनिट डिजिट अलग हैं, तुम यूनिट डिजिट से जा सकते हो। ये सारे को प्राइम हैं, तो 5 को किसी भी और संख्या से मल्टीप्लाई करोगे तो यूनिट डिजिट कितना आएगा 5, और उसमें से मेरे भाई घटाना होगा एक, पाँच माइनस एक चार, ऑप्शन नंबर सी जो है आंसर है। महामूर्ख लोग वो होते हैं जो पूरा का पूरा मल्टीप्लाई करते हैं। तुम्हें पता है कि इसका LCM निकालने के लिए तुम्हें यहाँ पर तीनों को मल्टीप्लाई करना होगा। तीनों को मल्टीप्लाई करोगे पाँच इंटू इतना इंटू इतना यूनिट डिजिट आएगा पाँच, और इसका यूनिट डिजिट है एक, पाँच में से एक घटाओगे तो मेरे भाई क्या होगा, तो यहाँ जो भी आंसर आएगा उसका यूनिट डिजिट चार होगा। यही ऑप्शन है जिसका इकाई का अंक कितना है, चार है। कहाँ पर शॉर्ट ट्रिक नहीं लग सकता, आपकी नजरें देखे तो सही, नजरें देखेंगे नहीं तो क्या होगा फिर, नहीं हो पाएगा ना, समझना पड़ेगा यहाँ पे। आओ चलो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 देखो। क्वेश्चन नंबर 26 में क्या कहा है, क्वेश्चन नंबर 26 में यहाँ पर यह बोला गया, पढ़िए, क्वेश्चन नंबर 26 में बोला गया HCF of two number is 33, their sum is 594, find the total number of such possible pair. ये भी बढ़िया सवाल है और ऐसा भी क्वेश्चन आपके पेपर में पूछता है। कैसे बनाओगे दोस्त यहाँ पे, बहुत ही आसान सवाल। बोलोगे सर देखिए दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक 33 है और उनका जो योग है ना वो पाँच सौ चौरानवे है। यदि यहाँ पर संख्याओं को ऐसे यहाँ पर कितने युग्म शामिल हैं तो हम आपको बताते हैं। देखिए जैसे मैंने आपको यहाँ पर लिखा था LCM, और LCM बराबर क्या मैंने लिखा था एचसीएफ, ठीक है, इंटू यहाँ पर क्या लिखा था एक्स और इंटू यहाँ पर क्या लिखा था वाई। तो पहली संख्या को निकालने के लिए एचसीएफ इंटू एक्स होता है और दूसरी संख्या निकालने के लिए एचसीएफ इंटू मेरे भाई वाई होता है। तो वही बात यहाँ पर हम करेंगे। हम यहाँ बोलेंगे एचसीएफ हमारा कितना है 33 है, तो यदि यहाँ पर इस एचसीएफ शब्द को मिटा के अगर हम यहाँ पर 33 लिख दें तो ये बताओ जो मेरी पहली संख्या होगी वो मेरी पहली संख्या कितनी होगी, तो पहली संख्या 33 इंटू एक्स होगी यानी तैंतीस एक्स होगी यहाँ पे, ठीक है। जो मेरी दूसरी संख्या होगी वो 33 इंटू कितना होगी तो वाई होगी यानी तैंतीस वाई होगी। तो पहली संख्या एच सी एफ इंटू पहला को प्राइम, दूसरी संख्या एच सी एफ इंटू दूसरा को प्राइम, ये आपने यहाँ पर लिख दिया। बहुत बढ़िया काम किया। अब जरा देखिए सवालों में क्या बोला गया है। कहा गया है दोनों संख्याओं का एचसीएफ इतना और जोड़ने पर पाँच सौ चौरानवे आता है। इनको जोड़ने पर यानी यहाँ पर तैंतीस एक्स में तैंतीस वाई को जोड़ने पर, तैंतीस एक्स में तैंतीस वाई को जोड़ने पर पाँच सौ चौरानवे आता है। यदि हम यहाँ तैंतीस को कॉमन ले लें तो हो जाएगा हमारा एक्स प्लस वाई और ये बराबर हो जाएगा किसके, तो पाँच सौ चौरानवे के। अगर हम तैंतीस से मेरे भाई काटते हैं तो एक बार में हमारा तैंतीस कट जाएगा और हमारा कितना आ जाएगा, तो बोलोगे सर यहाँ पर 264 आ जाएगा, ठीक है। और ये हमारा आठ बार में, यानी जोड़ने पर कितना मिलेगा मुन्ना, तो बोलोगे अट्ठारह मिलेगा गुरुजी। तो क्या ऐसे कैसा हूँ जोड़ लोगे बताओ, हैं? तो बोलोगे सर यहाँ देखिए x प्लस वाई को जोड़ने पर अठारह आ रहा है। अब अठारह कैसे कैसे आता है ये बताओ। तो अठारह तुम्हारा यहाँ एक में सत्रह जोड़ोगे तो आएगा, दो में सोलह जोड़ोगे तो आएगा, तीन में पंद्रह जोड़ोगे तो आएगा, चार में चौदह को जोड़ोगे तो आएगा, पाँच में यहाँ तेरह को जोड़ोगे तो आएगा, छः में बारह को जोड़ोगे तो आएगा, सात में ग्यारह जोड़ोगे तो आएगा, आठ में दस जोड़ोगे तो आएगा और नौ में नौ जोड़ोगे तो आएगा। यही तो मान संभव है ना। दो क्वेश्चन बनता है, एक सम के ऊपर में और एक प्रोडक्ट के ऊपर में। सम वाले में x प्लस वाई की वैल्यू निकल कर आती है और प्रोडक्ट वाले में x इंटू वाई की निकल कर आती है, ठीक है। सम वाले में भी पेयर बताना होता है, प्रोडक्ट वाले में भी पेयर बनाना होता है। बस बच्चे कंसेप्ट मेरे भाई इतना होता है कि यहाँ जो इतने पेयर बन रहे हैं इसमें सिर्फ तुम्हें उन पेयर्स को सेलेक्ट करना है जो को प्राइम है, सह अभाज्य है। नंबर सिस्टम पढ़ाते वक्त को प्राइम का ज्ञान दिया था। को प्राइम का मतलब यहाँ पर कि जिनमें आपस में कोई कॉमन फैक्टर ना हो। अब जैसे ये देखो, ये दोनों के दोनों देखो, दो और सोलह ये कभी हो सकते हैं? नहीं, ये दोनों दो से कट रहे हैं। तीन पंद्रह दोनों तीन से कट रहे हैं, चार चौदह दोनों दो से कट रहे हैं, तीन से, सॉरी दो से, पाँच और तेरह ये हो सकते हैं, इसकी संभावना मेरे भाई हो सकती है यहाँ पे, समझ गए। ये हमारा हो सकता है, कोई भी कॉमन नहीं है। छः और बारह नहीं हो सकता, आठ ग्यारह हो सकता है, ठीक है, आठ और ग्यारह होगा क्या, सॉरी आठ और सात है ना, यहाँ देखो ग्यारह और सात है, ये हो सकता है यहाँ पे, ये कभी भी होगा तो नहीं होगा, ये कभी भी होगा तो नहीं होगा, ठीक है। तो दो पेयर यहाँ हो गया और एक कहाँ हो गया, तो शुरू में हो गया, यानी कुल मिला के एक दो और तीन कितने हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर जो सी होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो कभी भी सवाल अगर आ जाए कि दो संख्याओं का एचसीएफ इतना है, तो पहली संख्या एचसीएफ इंटू एक्स, दूसरी संख्या एचसीएफ इंटू वाई, ठीक है, दोनों का सम इतना बोला गया था तो वो मैंने कर दिया, यानी एक्स प्लस वाई का मान आ गया, ये सारे पेयर हो गए और इसमें सिर्फ हम उन पेयर को लेंगे जो यहाँ पर क्या होंगे, तो बोलोगे सर को प्राइम होंगे, <clears throat> ठीक है। आज ये चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखिए क्या कहा गया। मैंने कहा ना दो तरह के सवाल बनते हैं, एक दोस्त सम के ऊपर में बनता है और एक प्रोडक्ट के ऊपर में, और मैंने दोनों सवाल रखा है। सम के ऊपर में क्वेश्चन डाल दिया और अब मैं यहाँ पर प्रोडक्ट के ऊपर में क्वेश्चन डाल रहा हूँ, ज़रा बताइए, ठीक है। रोज रात साढ़े आठ बजे आप लोग हमारे साथ जुड़ा करिए और रोज रात साढ़े आठ बजे आप लोगों को इस क्लास में मौजूद रहना है, सैटरडे और संडे को छोड़ के। सैटरडे संडे क्लास नहीं चलती है, मंडे टू फ्राइडे रोज रात साढ़े आठ बजे ये क्लास चल रही है, तो लाइव रहा करें और वीडियो को शेयर किया करें, लाइक किया करें। कहा गया दो संख्याओं का महत्तम समावर्तक छः है, उनका गुणनफल एक हज़ार अस्सी है, ऐसी कितने जोड़े संभव हैं। तो मैंने कहा यार ये देखो पहली वाली संख्या क्या हो जाएगी, तो पहली वाली संख्या एचसीएफ कितनी है तो छः, तो पहली वाली संख्या सिक्स एक्स हो जाएगी, दूसरी वाली कितनी हो जाएगी तो सिक्स वाई हो जाएगी। यहाँ दोनों का प्रोडक्ट दिया गया एक हज़ार अस्सी, तो सिक्स इंटू एक्स और इंटू सिक्स इंटू वाई ये बराबर है एक हज़ार अस्सी के। अगर तुम काटोगे ना भाई तो काटो यहाँ पर छः से काटो, जैसे एक बार में हो जाएगा और उसके बाद आठ बार में अड़तालीस और ये फिर छः से काटो तुम्हारा तीस बार में। It means यहाँ पर एक्स वाई का मान कितना आएगा, तीस आएगा। दो संख्याओं को गुना करने पर तीस आएगा। कैसे आएगा तीस भाई, एक दिन में? नहीं सर, तीस कैसे आ सकता है? या तो हम एक को तीस से गुना करें तो आएगा, या हम दो को पंद्रह से गुना करें तो आएगा, या हम यहाँ तीन को दस से गुना करें तो आएगा, या हम पाँच को छः से गुना करें तो आएगा। सर दुनिया में इसके अलावा कोई और जोड़ा संभव नहीं है। अब इसमें को प्राइम कौन कौन से हैं ज़रा वो देख लो। तो यहाँ पर ये को प्राइम है, हाँ जी सर है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है। क्या ये को प्राइम है? हाँ जी सर है, कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है। यहाँ देख लीजिए, क्या ये को प्राइम है? हाँ जी को प्राइम है। क्या ये को प्राइम है? हाँ जी को प्राइम है। सारे के सारे को प्राइम है। कितने पेयर होंगे? तो बोलोगे गुरुजी चार। कितने पेयर होगा? तो गुरुजी बोलोगे चार। समझ में आ गया। तो एक क्वेश्चन सम पर बनता है और एक क्वेश्चन किस पे बनता है? तो एक क्वेश्चन आपका प्रोडक्ट पर बनता है। अब ये सवाल देखिए, ये सवाल क्वेश्चन नंबर 28 आपका। क्वेश्चन नंबर 28 के पहले हम आपको मेरे भाई जो है बैच के बारे में काफ़ी सारे बच्चे पूछ रहे हैं, तो बैच के बारे में हम आपको बता दें। देखिए हमारे दो बड़े प्यारे प्यारे बैच हैं, ठीक है, मैथ्स के, जिसमें सबसे बैच जो है वो हमारा देखिए दो अलग अलग बैच होता है, एक हमारा लाइव होता है और एक हमारा रिकॉर्डेड होता है। हम दोनों के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो ये जो आप यहाँ पर बैच देख रहे हैं ये हमारा मैथ्स का मेरे भाई रिकॉर्डेड बैच है, ठीक है। हमारा एक एप्लीकेशन है जिसके ऊपर में हमारे सभी बैचेस चलते हैं।
और उस एप्लीकेशन का नाम है आरजी विक्रमजीत करके, ठीक है। इस आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन पे मेरी मैथ्स की दो बैचेस चलती हैं, एक हमारा मैथ्स का रिकॉर्डेड बैच और एक हमारा मैथ्स का लाइव बैच। रिकॉर्डेड बैच में हमने कंप्लीट मैथ पढ़ा रखा है, उसमें आपको जो है लाइव का इंतज़ार नहीं करना होता। सारी वीडियोस पहले से यहाँ पर अपलोड कर दी हैं और ये सारी रिकॉर्डिंग जो की हैं वो हमने हाल फिलहाल अभी रिसेंट में की है। तो जो कंटेंट है वो अपडेटेड है और पूरा का पूरा नया है, ठीक है। इसमें आपको 300 से ऊपर सभी वीडियोस मिलते हैं, हर एक चैप्टर का क्लासरूम शीट मिलता है, हर एक चैप्टर का आपको प्रैक्टिस शीट मिलता है। तो आपको 10 जगह भटकने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके यदि आप कंटेंट को देखना चाहेंगे तो हम आपको रिकॉर्डेड बैच अपने एप्लीकेशन पे खोल के दिखा देते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये सामने रहा आपके। यदि आप भविष्य में कभी भी तैयारी करना चाहें, अपने दोस्तों को रिकमेंड करना चाहें या उस लेवल की पढ़ाई करना चाहें मैथ स्पेशल की, तो आप यहाँ पर इससे पढ़ पाएंगे। हम आपके लिए कांस्टेबल के लिए बात नहीं कर रहे, भविष्य में किसी भी एग्जाम के लिए बात कर रहे हैं। अगर किसी को पढ़ना हो, रिकमेंड करना हो तो आप उन्हें बता सकते हैं। तो मैथ्स में अगर आप देखेंगे यहाँ पर, तो मैथ्स में जाएंगे तो हमारे दो बैचेस आपको मिलेंगे, एक हमारा रिकॉर्डेड, दूसरा हमारा लाइव। यदि आप रिकॉर्डेड में जाएंगे तो रिकॉर्डेड में देख लीजिए, यहाँ सारा रिकॉर्डिंग आपको मैंने पढ़ा रखा है। हर एक चैप्टर तरीके से पूरा का पूरा दोस्त यहाँ पर क्या है, तो ये पूरा कंप्लीट है, जो भी चैप्टर आप पढ़ना चाहोगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि आप नंबर सिस्टम ही पढ़ना चाहेंगे, नंबर सिस्टम में ही वीडियो देखना चाहेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं सारी क्लासेस बहुत प्रॉपर वे में हो रखी है और कुल मिलाकर 15-20 वीडियो इसके अंदर में ऑलरेडी है। और उसके बाद इसकी पीडीएफ भी आप देखना चाहोगे तो हर तरह की पीडीएफ मौजूद है। हर एक चैप्टर जो मैं यहाँ पढ़ा देता हूँ ना बच्चों को, उसके लिए मैं उनको टेस्ट भी देता हूँ। यहाँ पे हर एक चैप्टर का उनका पर्टिकुलर एक टेस्ट होता है जिसको वो यहाँ पर टाइमर लगा के दे सकते हैं टेस्ट के फॉर्मेट में। उसके अलावा यहाँ पर प्री के मैंने अपने पचास टेस्ट अपलोड कर रखे हैं और मेंस के मैंने जो है बीस टेस्ट अपलोड कर रखे हैं। तो बच्चों को इससे क्या होगा, शुरू से ही टाइमर के साथ जो है वो आदत लग जाएगी पेपर को देने की। तो ये जो हमारा बैच है, इसकी वैलिडिटी जो है वो ज़िंदगी भर की है। सोचिए इसके अंदर में इतने सारे फीचर हैं और शुरू से मैंने, जब से मैंने पढ़ाना शुरू किया है 2021 से, तब से मैंने आज तक इसकी फ़ीस छः सौ निन्यानवे रखी है। हर साल में दो बार हमारा रिकॉर्डेड बैच आता है। ये 2024 के लिए नया रिकॉर्डेड बैच है और इसकी फ़ीस हमारी छः सौ निन्यानवे है। रिकॉर्डेड बैच की फ़ीस हमने जीवन में कभी नहीं बदला, हर बार कंटेंट बदला, सब कुछ बदला, चीज़ें और ऐड करते चले गए, टेस्ट हो गए और भी काफ़ी सारे नए नए फीचर्स, लेकिन बच्चों के लिए फ़ीस जो है वो समान रखा। उद्देश्य मेरा बड़ा सिंपल सा था कि ये बैच भारत के हर बच्चे के पास में होना चाहिए, चाहे वो किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी क्यों ना कर रहा हो। मतलब आपका मोबाइल का रिचार्ज एक महीना में ख़त्म हो जाएगा, लेकिन ये बैच आपका जीवन में कभी नहीं खत्म होगा और सभी परीक्षाओं के लिए है, फॉर ऑल एग्जाम्स है यहाँ पे। तो आप इसे ले सकते हैं आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से। किसी प्रकार की इंक्वायरी है तो इस पर संपर्क कर सकते हैं। जैसे हमारा रिकॉर्डेड बैच है तो वैसे ही हमारा लाइव होता है। जितने फीचर हमारे रिकॉर्डेड में हैं वैसे ही हमारे लाइव में होते हैं। और यहाँ पर बस लाइव वाले की बेनिफिट ये होती है कि इसमें डेली आपकी क्लास चलती है। और जो नया आया था यहाँ पे, ठीक है, डेली इसमें क्लास चलती है। इसकी जो फीस है यहाँ पर वो ट्रिपल नाइन है और इसकी जो वैलिडिटी है वो दो साल है। इसमें मैं डेली लाइफ पढ़ा रहा होता हूँ आप लोगों को, बस यहाँ पर ये बेनिफिट है, ठीक है। आज ये चलिए अब इस सवाल का उत्तर दीजिए, क्या कहा गया क्वेश्चन नंबर 28 का क्या बोला गया। बहुत ही प्यारा सवाल है भाई। क्वेश्चन नंबर 28 में कहा गया, देखिए पांच बेल हैं, ठीक है, सुबह नौ बजे पांच घंटियां एक साथ शुरू हो जाती हैं और वे 12 सेकंड, 18 सेकंड, 24 सेकंड, 36 सेकंड, 45 सेकंड के अंतराल पर बजती हैं। किस समय घंटियां पुनः एक साथ बजेंगी? मेरा भाई मेरे यहाँ क्या ये कहना है कि जब भी आपका सवाल ऐसा आए, ठीक है, कि एक मंदिर के घंटे हैं, यहाँ पर पहली घंटी 10 सेकंड में बज रही है, दूसरी 12, तीसरी 14, तीस ऐसे करके, और जब सबको साथ लाने की बात हो, यानी यहाँ पर समझ रहे हो, पहला वाला हर 10 सेकंड पे बजेगा तो ये 10 का मल्टीपल हो गया, ये 20 सेकंड पे बजेगा तो 20 का मल्टीपल, 30 पे बजेगा तो 30 का मल्टीपल, तो एक साथ बजने का मतलब क्या हो गया, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। या एक क्वेश्चन आपने वो भी देखा होगा, एक चौराहे पर तीन लाल बत्ती है, पहली वाली बत्ती हर 10 सेकंड पे लाल होती है, दूसरी वाली हर 20 सेकंड पे होती है, तीसरी वाली हर 30 सेकंड पे होती है, सारे के सारे एक साथ लाल कब होंगे, यानी उनका LCM हमें लेना है। क्या लेना है, तो LCM लेना है, लघुत्तम समावर्तक लेना है। तो जब भी ऐसी संख्या है, जब भी ऐसे सवाल आए ना यहाँ पे कि सारे एक साथ कब दोबारा से जो बजेंगे, लाल होंगे या यहाँ मिलेंगे, तो वहाँ पर LCM लेना होता है। लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चन है ये सारे के सारे, ठीक है। तो शुरू हुए थे हमारे नौ बजे, इसको साइड में रखो, बारह सेकंड, अठारह सेकंड, चौबीस सेकंड, छत्तीस सेकंड, पैंतालीस सेकंड। तो अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो हम क्या लेंगे मेरे भाई, LCM लेंगे। किस किस का LCM लेंगे, तो बारह का हो जाएगा, और हमारा कितना होगा तो मेरे भाई अठारह का होगा, और हमारा कितना होगा तो चौबीस का होगा, और हमारा कितना होगा तो छत्तीस का होगा, और हमारा कितना होगा तो पैंतालीस का होगा। अगर आप यहाँ पर देख पाओगे तो देखो अठारह, बारह और छत्तीस, तीनों के तीनों हमारे छत्तीस को काट देंगे, ठीक है। तो ये हम छत्तीस ले लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारे पास में LCM लेने के लायक बचा वो चौबीस, छत्तीस और पैंतालीस है। छत्तीस भी देखोगे तो मेरे भाई यहाँ पर नौ का चार गुना है और ये तुम्हारा नौ का पाँच गुना है, तो नौ इंटू चार इंटू पाँच हो जाएगा। चौबीस में से इसमें से क्या निकाल सकते हो, तो चौबीस में चार और तीन यहाँ से निकाल सकते हो, तो चार और तीन बारह, यानी दो और बच जाएगा। ये हो गया LCM. छत्तीस इंटू दस कितना हो जाएगा, सबका LCM तीन सौ साठ। मैंने मेरे भाई थोड़ा फास्ट टेक्निक अपनाया है, आप अपना प्रोसेसर का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने तरीके से निकाल सकते हैं। तो हमने LCM कितना निकाला, 360 सेकेंड यहाँ पे, तो याद रखिएगा। अब ये 360 सेकेंड को मिनट में कैसे बदलना है, तो 60 से भाग करके, यानी कितना मिनट हो जाएगा, तो 6 मिनट हो जाएगा। तो पहली बार ये सारे के सारे कितने बजे थे, तो 9 बजे एक साथ बजे थे। अब कितने मिनट के बाद बजेंगे मेरे भाई यहाँ पर, तो बोलोगे सर 6 मिनट के बाद में, यानी नौ बज के छः एम पर वापस सारे के सारे टान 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 करेंगे। समझ गए यहाँ पे कि नहीं समझ गए, बताइए जल्दी से। <clears throat> ठीक है, कोई दिक्कत की बात है यहाँ, परेशानी की बात है तो बता दीजिए। अब उसी तरीके से यहाँ पर देखिए, आपको लगेगा कि ये रेस का क्वेश्चन है, नहीं है ये रेस का सवाल, ये हम कह रहे हैं, ठीक है, नहीं है मेरे भाई। यहाँ पर आप इस बात को समझिए, इस सवाल को लेकर नहीं है ये सवाल हमारा। क्या कहा गया है जरा सवाल में पढ़िए। कहा गया है यहाँ पर तीन धावक एक गोलाकार ट्रैक पर दौड़ना शुरू करते हैं, सुबह छह बजे एक ही बिंदु से मेरे भाई शुरू भी करते हैं। क्या कहा गया, एक चक्कर पूरा करने में 12 सेकंड, 15 सेकंड और 24 लेता है। आरंभिक बिंदु पर पुनः वापस आने के लिए कितना समय लेगा? यानी फिर वही बात है, एक व्यक्ति जैसे मानो यहाँ पर है, एक चक्कर लगा के कितने में पहुंचा 12, दूसरा 15 सेकंड पे पहुंचा, तीसरा 24 सेकंड पे। वो कौन सा ऐसा समय होगा जब सारे के सारे यहाँ पर आके चाय पी रहे होंगे? समझ में आ रहा है बात मिश्रा जी? तो यानी क्या होगा, एक भागेगा तो किसके मल्टीपल पे, तो 12 के मल्टीपल पे यहाँ, दूसरा 15 के मल्टीपल पे, तीसरा 24 के मल्टीपल पे। तो यानी मुझे एक कॉमन मल्टीपल चाहिए और वो लीस्ट कॉमन मल्टीपल चाहिए। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, LCM हो जाता है। तो क्या करेंगे, इन सब का LCM निकालेंगे। ठीक है मिश्रा जी, अगर जो कांस्टेबल का पेपर नहीं निकलाना, जान लीजिए उसका रिश्ता सबसे पहले हम ढूंढेंगे किसी और से, जो हम इतना शिद्दत से पढ़ा रहे हैं और आप पढ़ रहे हैं ना, समझ लीजिए। उसको फोन करके सबसे पहले एक ही बोलेंगे, आपकी ना भइलो ना हो तो कहियो ना भइलो, ढूंढ ले रहे कोनो और ही के। आ जाइए यहाँ पे। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे LCM के बारे में। तो LCM यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो LCM हमारा हो जाएगा 12, फिर उसके बाद यहाँ 15 और फिर उसके बाद यहाँ 24। सब का LCM तो 12 15 का 60 हो गया, और 60 का और 24 का मेरे भाई कितना होगा, तो बोलोगे 120 होगा। यानी ये 120 क्या है मेरे भाई, तो सेकंड है। क्या मिनट में बदला जाए तो बोलोगे जी गुरुजी 120 को 60 से भाग करिए, आ जाएगा आपके पास में 2 मिनट। कितना आ जाएगा, 2 मिनट। तो पहली बार यहाँ पर जो है वो शुरू कब किए थे, 6 बजे, और उसके बाद में यहाँ पर कितना होगा, तो बोलोगे गुरुजी 2 मिनट। तो यहाँ पर छः बज के दो मिनट पे, छः बज के कितना हो जाएगा, 2 मिनट पे। बुझे कि नहीं बुझे, बोलेंगे हाँ सर बुझ गए। ठीक है, आज ये यहाँ पे 30 नंबर सवाल, एक बार इसको कवर कर लीजिए, उसके बाद में एक सवाल पीछे छोड़े हैं बढ़िया लेवल वाला, उसको भी करना जरूरी है। ठीक है, तो आज ये यहाँ पे पढ़िए 30 नंबर सवाल यहाँ पर क्या कहा गया है। तो 30 नंबर सवाल में मेरे भाई बोला गया है 15 मीटर और 12 मीटर भुजाओं वाले कमरे के फर्श को पक्का करने के लिए आवश्यक वर्गाकार टाइलों की न्यूनतम संख्या ज्ञात करें। लोग इसमें चकरा जाते हैं। नंबर ऑफ टाइल का क्वेश्चन है बाबू, और नंबर ऑफ टाइल का क्वेश्चन है तो तुम कैसे सॉल्व करोगे। तो देखो एक सवाल बनता है, क्या बनता है, बनता है यहाँ पर कि ये है वो मिश्रा जी का प्यारा सा सपनों का घर जो वो सोचे हैं, और उसके लिए ये अभी से प्लॉट बुक कर चुके हैं कि कांस्टेबल बने नहीं कि काम शुरू कर देंगे, बायना वायना भी दे दिए हैं। तो ये जो घर है इसकी लंबाई हमारी कितनी है, तो इसकी लंबाई हमारी 20 सेंटीमीटर है, और इसकी चौड़ाई हमारी कितनी है, तो चौड़ाई हमारी 12 सेंटीमीटर है।
हमने मिश्रा जी से दो बातें पूछी। हमने कहा मिश्रा जी रहने का विचार है। बोलते अरे महाराज रहेंगे एकदम, सर जो है यहाँ रहेंगे नहीं तो क्या करेंगे। हमने कहा बहुत बढ़िया बात है, तो रहिएगा, थोड़ा अच्छे से रहिए, टाइल वाइल लगवा लीजिए। बोले जी सर बिल्कुल टाइल लगवाएंगे। तो इन्होंने कहा कि यहाँ पर सर ठीक है, यहाँ पर जो है हम टाइल वाइल लगाएं, कौन सा टाइल लगाएं? हम बोलते इटालियन फेमस है वही लगा लीजिए। फिर उन्होंने मिश्रा जी से एक सवाल पूछ लिया। हमने कहा मिश्रा जी अगर आप दो बात का जवाब मेरे दे देंगे ना तो उसके बाद आप घर का काम शुरू कर लीजिएगा। बोले क्या? हम कहे कि सुनिए बात ऐसा है कि आपको बड़े से बड़े साइज़ का टाइल लेकर आना है, आपको उसको काटना नहीं है। क्या करना है? काटना नहीं है, आपको उसको तोड़ना नहीं है, आपको उसको फोड़ना नहीं है, लेकिन टाइल का साइज़ भी क्या होना चाहिए? बड़े से बड़ा। तो ऐसे यहाँ पर पहली बात उस साइज़ जो, जो टाइल आप लेकर आएंगे तो यहाँ पर उस टाइल का साइज़ कितना होगा और दूसरा सवाल कि टाइलों की संख्या कितनी होगी। यानी सोचिए कि जो ये टाइल लेकर आएंगे तो उसको जब ये फिट करेंगे यहाँ पर तो पूरा प्रॉपर वे में इसको फिट होना चाहिए, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ कोई भी टुकड़ा लगेगा। और जब आप इधर भी उसकी फिटिंग करोगे मिश्रा जी तो यूँ समझ लो आप यहाँ पर कि जब आप इधर भी फिटिंग करोगे तो इधर भी टुकड़ा नहीं लगेगा। यानी मेरे भाई पूरा का पूरा प्रॉपर जो है यहाँ पर क्या आएगा तो पूरा प्रॉपर वे में टाइल आएगा, एक भी टुकड़ा नहीं चलेगा यहाँ पे। बोले भाई साहब लपेट दिए, मास्टर है मैथ्स के तो क्या करें आप। ठीक है, लपेटने की बात क्या है, एकदम आराम से आप यहाँ कह सकते हैं। मान लीजिए जो ये टाइल लेकर आएंगे भाई, वो टाइल की साइज़ कितनी होगी? स्क्वायर साइज होगी, यानी वो टाइल हमारा एक्स बाई एक्स का होगा। तो क्या हम ऐसा कह सकते हैं एक टाइल का एरिया कितना होगा? तो एक टाइल का एरिया हमारा इतना होगा। अगर हम इसको नंबर ऑफ टाइल के साथ में गुना कर दें, अगर हम इसको नंबर ऑफ टाइल के साथ में गुना कर दें तो क्या ये कमरे के क्षेत्रफल के बराबर नहीं हो जाएगा? बताइए हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बोलेंगे हाँ सर हो जाएगा। तो यहाँ पर एक टाइल का area into number of tile अगर आप कर देते हैं तो आप यहाँ बोलेंगे कि सर ये हमारा कमरे के क्षेत्रफल के बराबर हो जाएगा। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये फॉर्मूला तो आप जानते हैं, लेकिन ना इसमें आप x का मान जानते हैं ना आप इसमें n का मान जानते हैं। तो पहली बात हम आपको थोड़ा सा समझाते हैं, दो चीज़ें यहाँ पर। पहला सवाल जो पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है साइज ऑफ टाइल। तो यहाँ पर साइज ऑफ टाइल, वो टाइल का मेरे भाई साइज यहाँ पर क्या होगा? तो आप यहाँ पर बोलेंगे गुरुदेव बात ऐसा है जो x होगा ना वो एक ऐसी संख्या होगी, देखिए जो x होगा यहाँ पर ये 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 x एक ऐसी संख्या होगी जो पूरे के पूरे बारह को क्या कर रही है, एग्जैक्ट पार्ट में डिवाइड करेगी और रिमाइंडर नहीं छोड़ेगी। समझ रहे हैं बात को लेकर। अगर मान लीजिए ये बारह है तो यहाँ पर आप जितना सेंटीमीटर का भी टाइल लोगे ना वो इस बारह को क्या करेगा, डिवाइड करेगा, रिमाइंडर नहीं देगा। जब टुकड़ा छूट ही नहीं रहा है तो रिमाइंडर कहाँ से आएगा, यानी x किसको डिवाइड करेगा, बारह को। उसी तरीके से ये जो x है ये किसको डिवाइड करेगा, बीस को। यानी x एक ऐसी संख्या है जो बारह को भी डिवाइड कर रहा है और बीस को। इसका मतलब जीवन में याद रख लेना, कभी भी साइज ऑफ टाइल अगर आपने निकालना हो तो साइज ऑफ टाइल निकालने के लिए उस कमरे के भुजाओं का क्या करोगे, एचसीएफ ले लेना। तो यहाँ पर इन दोनों का एचसीएफ कितना होगा, तो बारह, चार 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 एक ऐसी संख्या है जो इसको भी डिवाइड कर रही है इसको भी डिवाइड कर रही है, तो कितना हो जाएगा चार। अब उसके बाद में दूसरा यहाँ पर।
ठीक है, कितने टाइलों की आवश्यकता पड़ेगी, तो उसे हम कहते हैं नंबर ऑफ टाइल। और इसके लिए हमें यहाँ पर क्या करना होता है, कमरे के एरिया को, कमरे का एरिया कितना है तो बीस इंटू बारह, टाइल के एरिया से भाग कर दीजिए, टाइल का एरिया कितना हो जाएगा चार इंटू चार। तो यहाँ पर पहली बात, अगर टाइल की साइज निकालनी है तो इन दोनों का क्या ले लीजिए, एचसीएफ। और दूसरी बात, अगर मान लीजिए कि यहाँ नंबर ऑफ टाइल निकालना है तो नंबर ऑफ टाइल निकालने के लिए कमरे के क्षेत्रफल को टाइल के क्षेत्रफल से भाग कर दीजिए। चार से काटेंगे पाँच बार में, चार से काटेंगे तीन बार में, कितने टाइलें चाहिए मिश्रा जी, पंद्रह। अब सोचिए कैसे लगाएंगे, पंद्रह का मतलब तीन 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 तीन, ऐसे करके लग जाएगा टाइल आपका। समझ गए? चलिए भैया, तो आ जाइए यहाँ पर। अभी ये सवाल जरा हम देखते हैं तो क्या बोला गया है। तो सवाल में ये बोला गया है भैया, जीडी का ये सवाल है, सेम तरीके से थोड़ा लाइक वाइक करते रहिएगा जनाब आप लोग, समझे ना। तो कहा गया पंद्रह मीटर बारह मीटर के भुजाओं वाले कमरे के फर्श को पक्का करने के लिए वर्गाकार टाइलों की न्यूनतम संख्या ज्ञात करनी है। हमने यहाँ पर कहा कि सर बात ऐसी है ना, पहली बात समझिए, वो जो साइज होगा यहाँ पे तो उसकी साइज हमारी किसके बराबर में होगी, तो उसकी साइज हमारी इन दोनों की एचसीएफ होगी। यानी क्या होगा, तो एचसीएफ होगा किसका, तो पंद्रह का और बारह का, यानी वो संख्या जो दोनों को काट दे, तो कौन से कहलाएगा, तीन कहलाएगा। और दूसरा, अगर मान लीजिए कि हमें अगर संख्या का पता करना हो, नंबर का पता करना हो, तो यहाँ पर कमरे के एरिया को यहाँ जो है हम टाइल के एरिया से भाग कर देंगे, तो ये हमारा ऐसे हो जाएगा। तीन से काटेंगे पाँच बार में, तीन से काटेंगे चार बार में, कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन होगा, सी होगा, सी फॉर <clears throat> कहो ना प्यार है। ठीक है भाई, बताइए आगे बढ़े, बोलिए। अब हमारे पास एक वो बड़ा धांसू सा सवाल बाकी है, सोचिए किस सवाल की बात हम कर रहे हैं। So beautiful, so elegant, just looking like a wow. उस सवाल को हम इसीलिए रखे हैं लास्ट में। देखते हैं कितने बच्चे जो हैं यहाँ पर हिम्मत करते हैं उस सवाल को बनाने को लेके। ठीक है, कितने बच्चों के अंदर में दम है, हिम्मत है उस सवाल को बनाने को। चलो आ जाओ भाई, बनाओ भाई। लास्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर सोलह, क्या कहा है पढ़िए। दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक उनके महत्तम समावर्तक का पैंतालीस है। LCM of two number is forty five time their HCF, यानी अगर हम बात करेंगे तो LCM हमारा हो जाएगा फोर्टी फाइव टाइम एचसीएफ के। ठीक है, अब उसके बाद में यहाँ पर क्या कहा है, sum of LCM and HCF is यहाँ पर पंद्रह सौ अट्ठारह। यहाँ पर जो है अगर हम उस एचसीएफ को यहाँ पर नीचे लेके आ जाएं, देखो थोड़ा शॉर्ट में मैं लिखता हूँ, यहाँ पर मेरे से कहा गया LCM जो है यहाँ पर वो कितना है, तो पैंतालीस गुना है किसके, तो एचसीएफ के। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर एक लाइन लिखता हूँ तो मैं बोलूँगा LCM अपॉन एचसीएफ बराबर कितना हो जाएगा, पैंतालीस बट्टे में एक के यहाँ पे।
ठीक है, ये हमारा हो जाएगा पॉइंट नंबर वन। ठीक है, अब उसके बाद में कहा गया है कि यहाँ पर उनका जो सम है, sum of LCM and HCF is 1518, यानी अगर हम बात करते हैं तो LCM और प्लस हमारा एचसीएफ का जो सम है वो यहाँ 1518 है। कितना है मेरे भाई? 1518। इस लाइन को आप हटा दो, आप इस लाइन को हटा दो, इसकी कोई आवश्यकता भी नहीं है। सीधा सीधा यहीं से लिखो कि LCM हमारा 45 गुना है किसके? एचसीएफ के, और यदि दोनों को जोड़ेंगे तो 1518 आएगा। बस मेरे भाई एल की वैल्यू तुम यहाँ रखो, एल बराबर पैंतालीस एच है, तो आप यहाँ बोलेंगे एल बराबर कितना हो जाएगा, तो पैंतालीस एच हो जाएगा और प्लस यहाँ पर एच हो जाएगा, जोड़ेंगे तो 1518 आएगा। तो पैंतालीस एच और एच हमारा कितना हो जाएगा, तो बोलेंगे गुरुजी फोर्टी सिक्स एच हो जाएगा, और फोर्टी सिक्स एच का मान हमारा 1518 हो जाएगा। अगर हम यहाँ देखेंगे तो 46 से हम इसे काटते हैं तो 46 से हमारा तीन बार में अठारह, क्षेत्र के अठारह चार, तीन बार में क्षेत्र के अठारह चार तीन बारह एक तेरह, एक सौ अड़तीस और ग्यारह से आठ तीन और यहाँ पर फिर से एक सौ अड़तीस। तो छियालीस अगर हम काटेंगे तो तीन बार में और फिर वापस से तीन बार में, यानी एच सी एफ का मान कितना आ जाएगा, तो एच सी एफ का मान हमारा तैंतीस आ जाएगा। एच सी एफ का मान कितना आ जाएगा, तो तैंतीस आ जाएगा। तो यानी एच सी एफ का मान हमारा कितना आ जाएगा, तो तैंतीस आ जाएगा मेरे भाई। और यही एच सी एफ को जब हम यहाँ रखेंगे तो LCM बराबर हो जाएगा पैंतालीस इंटू यहाँ पर तैंतीस, ये अभी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। ठीक है, अब आगे सवाल को ज़रा हम पढ़ते हैं और ये देखते हैं कि आगे सवाल में क्या कहा है। बोला गया if one of those number is divided by sixteen, ठीक है, उनमें से कोई एक नंबर को 16 से भाग किया जाता है, quotient is 18 and remainder is 9, find the second number. ठीक है, यहाँ पर मेरे भाई कहा गया कि देखो उनमें से हो सकता है ये पहली संख्या होगी और ये दूसरी संख्या होगी, तो बोला गया उनमें से वन ऑफ दोज नंबर, एक संख्या को मेरे भाई हम डिवाइड करते हैं और ये डिवाइड करते हैं किससे, तो 16 से। तो जो हमारा भागफल होता है वो हमारा कितना होता है 18, और जो हमारा रिमाइंडर होता है वो हमारा कितना होता है, तो 9। मेरे भाई क्या ये संख्या का मान आप पता नहीं कर सकते हो? तो बोलोगे हाँ सर, बहुत ही सिंपल यहाँ पर जो है वो बात है। और यहाँ पर वो सिंपल बात क्या है, तो हमने आपको बता रखा है, और क्या बता रखा है, तो हमने यहाँ पर आपको ये बता रखा है कि जो भी यहाँ पर देखो नंबर सिस्टम है कि डिविडेंड बराबर divisor into quotient plus remainder, यानी अगर ये संख्या बतानी है तो यहाँ पर 16 इंटू अठारह जमा कितना हो जाएगा, तो 9 हो जाएगा। 16 इंटू अठारह जमा कितना हो जाएगा, तो 9 हो जाएगा। मल्टीप्लाई करो, 18 का छः गुना एक सौ आठ और यहाँ पर दस, दो सौ अट्ठासी, दो सौ अट्ठासी में 9 जोड़ोगे कितना हो जाएगा, तो बोलोगे 297, यानी ये संख्या कितनी है, तो 297। क्या हमने मेरे भाई सही कैलकुलेशन किया है, ये बताइए। बोलेंगे हाँ सर।
ठीक है, अब यहाँ समझो, आपको अच्छे तरीके से बताया है H C F into L C M, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं सर पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या बराबर है LCM इंटू किसके, तो एच सी एफ के। अब यहाँ देख लो भाई, पहली संख्या तुम्हारी कितनी है तो 297 है, दूसरी संख्या पता नहीं, ठीक है, LCM तुम्हारा कितना दिया गया है तो 45 इंटू तैंतीस दिया गया है, ठीक है, और एचसीएफ मेरे भाई कितना दिया गया है तो यहाँ पर 33 दिया गया है। बस इन संख्याओं को काट लीजिए और जब आप इनको काटेंगे और जब आप हल करेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। आप यहाँ देखिए तो बोलेंगे सर ग्यारह से दो बार में और सात बार में, और ग्यारह से कितनी बार में सर तीन बार में। अगर आप यहाँ देखेंगे सर तो वापस से सर जो है आ, तीन से आप काटेंगे तो तीन से आपका नौ बार में, और नौ से अगर आप काटेंगे तो पाँच बार में। कुल पाँच इंटू तैंतीस यहाँ पर हो जाएगा सर, यानी कितना हो जाएगा एक सौ पैंसठ हमारा करेक्ट आंसर है। कौन सा उत्तर है तो option number B for Baahubali है। तो थोड़ा सा बस टाइम टेकिंग क्वेश्चन था और कोई बात इसके अंदर में नहीं था। जैसे पहला शब्द यहाँ बोला गया LCM एचसीएफ का इतना गुना है, ठीक है। दूसरा शब्द यहाँ पर जो है अमृतेंदु पाल तब से कह रहे हैं बीस नंबर बता दीजिए। चलो भाई बीस नंबर बता देंगे, तुम इतना बार कमेंट किए हो ना, बीस नंबर बता देंगे। तो पहला यहाँ बोला गया LCM यहाँ एचसीएफ का पैंतालीस गुना है। दूसरा बोला गया कि LCM और एचसीएफ को जोड़ने पे इतना आएगा। यहाँ पर LCM के जगह इतना मान रख दिए तो इतना एच प्लस इतना एच बराबर हमारा इतना, तो एच का मान निकल गया। एच का मान आ गया तो यहाँ पर एल का भी मान आ गया। फिर पहली संख्या के बारे में बोला गया कि यदि उसको इससे भाग करेंगे तो ये हमारा इतना, ये हमारा इतना, तो ये पहली संख्या का मान आ गया। फिर जो प्रॉपर्टी होती है वो प्रॉपर्टी हमने इसके अंदर में लगाई है और तब हमने उत्तर अपना दे दिया है। अब क्या है ऐसा 20 नंबर सवाल में जो मेरे भाई एक भाई तब से यहाँ पर कह रहा है गुरुजी 20 नंबर बता दीजिए, क्या है 20 नंबर सवाल में यार, कि वो सबसे बड़ी संख्या जिससे सैंतालीस, पंचानवे और एक सौ सतासी को डिवाइड करोगे तो सेम रिमाइंडर आएगा। अरे भैया देखिए यहाँ पर जब भी हम ये बात बोलते हैं कि देखिए ग्रेटेस्ट आपको पता करना हो, ठीक है, या मेरे भाई आपको एक तरीके से वो बड़ी से बड़ी संख्या पता करना हो, ठीक है, या वो संख्या पता करना हो जो हर किसी को डिवाइड करती है, मतलब मेरे भाई आपको यहाँ पर क्या पता करना है तो सैंतालीस एक संख्या से डिवाइड हो रही है और रिमाइंडर कितना दे रही है तो आर, ठीक है, 95 एक संख्या से डिवाइड हो रही है और रिमाइंडर कितना दे रही है तो आर। उसके बाद में यहाँ 187 नाम की एक संख्या है जो डिवाइड हो रही है और रिमाइंडर कितना दे रही है आर। यदि मुझे इस डी का मान पता करना है तो इस डी का मान पता करने के लिए क्या करूँगा, एचसीएफ लूँगा। तो इन लोगों का मैंने क्या लिया, एचसीएफ लिया है। किससे लिया है, डिफरेंस मेथड से। इन दो लोगों का डिफरेंस 48 और इन दो लोगों का डिफरेंस हमारा 92 है, ठीक है। तो यहाँ पर 48 और डिफरेंस मतलब 92 है यहाँ पर। तो आप यहाँ पर जब इनका डिफरेंस लोगे तो यहाँ 48 और 92 का डिफरेंस कितना आएगा, 12 से 8 4, और यहाँ पर आपका हो जाएगा 44। यानी मेरे भाई यहाँ पर जो है वही संख्या आपका इसमें से उत्तर होगा, वहाँ पर वही मान होगा। देखो या तो मेरे भाई खुद आंसर 44 होगा और नहीं तो 44 का कोई फैक्टर होगा। तो 44 का फैक्टर यानी यहाँ पर 44 मतलब 4 से या 11 से।
ग्यारह का इसको काटता है नहीं, ग्यारह के इसको काटता है नहीं, कौन काटता है? चार काटता है। चार इसको भी काट रहा है, चार इसको भी काट रहा है, इसलिए उत्तर कितना होगा? तो चार होगा। यहाँ पे चार कैसे आया मैंने बता दिया, यहाँ पर ऐसे आया मेरे भाई, ठीक है। तो इसीलिए इन दोनों का अंतर हमारा चौवालीस है, चौवालीस को तोड़ेंगे तो चार और ग्यारह में टूटेगा। जो ये चार है वो ये हमारे दोनों संख्याओं को विभाजित कर रहा है, मतलब उत्तर कितना होगा? चार, ठीक है। चलिए, तो बहुत ही बढ़िया तरीके से आज का सेशन रहा और सभी सवालों को हम लोगों ने HCF LCM को किया है, एक ही शॉट में, वन शॉट में हमने रिवाइज कर लिया है। आज का जो सेशन का पीडीएफ है वो आपको हमारा मिल जाएगा हमारे इस वाले टेलीग्राम से, ठीक है। और ये हमारा rankers gurukul ऑफिशियल टेलीग्राम है, ये हमारा Maths By Aditya Ranjan है, दोनों टेलीग्राम से आपको हमारी पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें हमारे सभी टीचर्स का, तो देखिए हमारा rankers gurukul आपका अपना प्लेटफॉर्म है, इसमें हमारे सभी टीचर्स पढ़ाते हैं। मैथ्स में मैं पढ़ाता हूँ, रीजनिंग में विक्रमजीत सर, इंग्लिश में प्रशांत सर, जीएस में पूरी हमारी जीएस की टीम हो गई। और ये सभी लोग जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से आप लोगों के लिए पूरे दिलो जान से यहाँ पर क्लास लेते हैं, ठीक है। इसी तरीके सभी टीचर्स के हमारे बैच भी हैं। अगर आप देखेंगे तो रीजनिंग में सर का रिकॉर्डेड और लाइव बैच भी है, इंग्लिश में प्रशांत सर का रिकॉर्डेड और लाइव बैच भी है। बच्चे को जैसे इंग्लिश कंप्लीट करना है वैसे वो कर सकता है। जीएस टीम की हमारी रिकॉर्डेड और लाइव बैच भी है, ठीक है। लेकिन अगर कोई बच्चा संपूर्ण सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है या कोई दो भी सब्जेक्ट लेना चाहता है तो उसके लिए हम लोगों ने काफ़ी कम फीस कर दिया है कॉम्बो में। अगर इंडिविजुअली देखोगे तो चारों सब्जेक्ट का एक एक हज़ार यानी चार हज़ार, कंप्यूटर का फीस पाँच सौ यानी पैंतालीस सौ। लेकिन अगर आप कॉम्बो बैच हमारा लेते हैं तो सत्ताईस सौ में आपको सारे बैचेज मिल जाते हैं, ठीक है, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा लाभ होता है, काफ़ी पैसे भी आपके बचते हैं और सारे सब्जेक्ट एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाते हैं, तो भटकना आपका बंद हो जाता है। तो वो आप हमारे आरजी विक्रमजीत एप्लीकेशन से पढ़ सकते हैं और ये उसकी फ़ीस है, ठीक है। किसी प्रकार की इंक्वायरी हो जनाब तो ये नंबर है eight five zero six double zero double three double nine, इस पर संपर्क भी कर सकते हैं। तो चलिए सेशन कैसा लगा ज़रूर बताएं वीडियो के कमेंट बॉक्स में, ठीक है। और बाकी जितने भाई हमारे इंटरेस्टेड है बैच में वो ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अगला नेक्स्ट टॉपिक जो है वो क्या रहेगा वो तो आपको अभी जस्ट दिख जाएगा, इवेंट उसकी पब्लिक हो जाएगी। सर एक बार इवेंट पब्लिक कर दीजिए, बच्चों को बता दीजिए, ठीक है। <clears throat> यहाँ पे आ, अगला इवेंट हालांकि जो है, ठीक है, तो अगली इवेंट आप लोगों को मैं अभी दिखा देता हूं। और जस्ट आप लोग एक प्यारा सा छोटा सा काम करेंगे, जाने के पहले तुरंत तुरंत यहाँ पर जो है हमारे इस सेशन में फटाफट मेरे भाई अभी तुरंत आपको यहाँ छू मंतर करके एक अभी दिखने वाला है यहाँ पे आ, आपको कल का इवेंट, और अभी आपको टॉपिक दिख जाएगा, तो फटाफट जो है कल वाली टॉपिक को यहीं से अभी लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। जस्ट यहाँ पर मेरे भाई जो है आ, तो ये लीजिए मेरे भाई छूमंतर हो गया और यहाँ पर जो है आप लोगों की टॉपिक दिख गई जो कि अभी तक नहीं दिख रही थी। तो यहाँ पर जब आप देखोगे, कहाँ गया भैया, UP home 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 home, एक सेकेंड।
थोड़ा सा रिफ्रेश करेंगे तो आपको कल का भी जो टॉपिक है वो यहाँ पर आपको दिख जाएगा औसत करके। आ, सर एक बार आप ही लाइक कर दो उस पर, ठीक है, ताकि पता चल जाएगा बच्चों को ना। ठीक है, ये आपको यहाँ पर दिख गया। एक बार मैं दोबारा से खोलता हूँ, आ जाओ यहाँ पे। ठीक है, तो यहीं पर आपका आ जाएगा, अभी पता नहीं शो क्यों नहीं कर रहा है। हाँ आ गया आपका, देखो एवरेज यहाँ पर टॉपिक है, ये आपका है। नोटिफाई में पे क्लिक कर दीजिए आप लोग यहाँ पे, कल नोटिफिकेशन ऑन हो जाएगा। और कल बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक आप लोगों की हम करवाएंगे यहाँ पे औसत करके। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चों ने अभी लाइक भी कर दिया, दस लाइक आ चुके हैं, क्लिक कर दीजिएगा आप लोग, आपको बाकी जो है कल की क्लास मिल जाएगी। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं अगले सेशन में। आज के लिए दोस्तों इतना ही, ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, ध्यान रखें अपना, उनका भी, और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Love you all, take care, bye.